वेरी वेरी गुड मॉनिंग, वोईस क्लियर है, चेक कर लीजियो फटा फट से मिहूल जैन, आज नियू चेप्टर है कमेंट में बताईए फटा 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 चलिए येस मिहूल, क्या है, मावली वोईस क्लियर है, चलें स्टार्ट करते है चलिए, चेप्टर का नाम क्या है, सर हमारा ब्रांच अकाउंट अब ब्रांच अकाउंट क्या होता है, पहले देख लेते हैं हमारे स्लेवर्स का क्या पाठ है अब ब्रांच ना दो तरीके के होते हैं, सर सर, दो तरीके के कौन-कौन से ब्रांच होते है सबसे पहले तो ब्रांच क्या होता है, ये देखिए और इसमें न मैं ज़्यादा चीजे टाइम थोड़ी लोगा आपका, आपको सबको पता है ब्रांच क्या है अब मैं सिरी सी बात करूँ तो जहां पे मैं रह रहा हूँ जहां पे हम रह रहे हैं, यहां पे बहुत सारे सॉप्स ऐसे हैं, जो कि फेमस है, है न? अगर मैं बड़ी बेसिक सी बात करूँ तो यहां पर soft famous की बात करें एक बिट्टू टिक्के वाला है वो भी famous है तो अब बिट्टू टिक्के वाले का जो main जगह है simple से word में जो main जगह जहां से अपना start किया था वो आप सबको पता होना चाहिए कहां का है वो रानी बाग का सबको पता कि में जो है रानी बाग और रानी बाग से फिर यह एक एनसपी में भी है और एक रोहिनी में भी है तो हम जानते कि में है वो main है और बाकी सारा क्या है उसके branches है तो एक main जगह पर होता है जहां से business को origin start किया जाता है और बाकी के जो चोटे चोटे और हम outlet खोल लेते हैं दुकान खोल लेते हैं वो क्या होता है हमारा branch होता है तो बड़ी सीरी सी बात है branch का मतलब इसमें ज़्यादा और कुछ भी है नहीं और ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाना हमें अब branch हम हिंदुस्तान में भी खोल सकते हैं हिंदुस्तान के बाहर भी खोल सकते हैं दोनों चीज़े possible है ना अब बिट्टु टिक्की वाला सोचे मैं लंडन में टिक्की बेचूँआ जाके तो वो भी branch ही कहलाएगी लेकिन वो कौन सी branch कहलाएगी आपकी foreign branch वो कौन सी branch कहलाएगी foreign branch तो मैंने बड़ा basic सा example लिया कि एक BTW है सबने सुना होगा या गुलाब ले लो बैसे मेरे को गुलाब और हल्दी राम वगएरा का तो मेरे को पता नहीं भी या main office का है इनका तो पता है कि भी या starting से जब जाते थे तो बस ये रानी वाग में नजर आते थे और कहीं था नहीं इनका और especially ये लिख देते थे हमारी कोई branch नहीं है तो रानी वाग से बाद थोड़े दिनों बाद मैंने क्या उफजर्व किया कि अरे ये तो नेता जी सुबास पहलेस में भी खुल गया एनस्प में भी खुल गया ये दुकान तो तो थोड़े दिन बाद नोटिस किया तो ये रोहिनी में भी खुल गया फिर नोटिस किया तो फिर ये मान लेते हैं CP में भी open हो गया वैसे पता नहीं है मेरे को CP का ठीक है ना, CP में भी open हो गया, थोड़ी दिनों बाद ऐसे notice किया, तो जहां से इसने अपना business start किया था, that is, इसका क्या होगा, head office, थोड़ा accounts में नाम देंगे, इज़द देंगे इनको, उसे क्या बोलेंगे, head office, ठीक है, और जहां जहां पर उसने छोटे-छोटे अपने दु टेस्ट हर जगा क्या होता है, सेम होता है, आप राहिवाग वाले पर खालो, NSP पर खालो, तो आपको टेस्ट क्या लगेगा, सेम लगेगा, ऐसा क्यों होता है, हर किसी क्या है, सेम क्योंकि कारीगार अलग है, सब कुछ अलग है, ऐसा तो नहीं है, कि वो अलग, तो वो क्य और उसी के एकॉर्डिंग जो उसका इंस्ट्रक्शन है उसी के इकॉर्डिंग बनाना है सेम मैं बात करूँ क्योंकि मुझे इसका ब्रांज पता था इसलिए अब मैंक डॉनल्ड में चले जाओ के एक जासे एक जैसा है ठीक है ना तो वही कहानी है अब बिट्टू टिक की आले ने बोला कि मैं लंडन में खोलूँगा यूके में यूके में खोलूँगा तो क्या इसे हम ब्रांच बोलेंगे हां जी सर ये भी ब्रांच है इसे भी क्या बोलेंगे हम ब्रांच बोलेंगे ठीक है ना इसे भी हम ब्रांच बोलने आ ले अब मु अब इनलेंड ब्रांच का मतलब क्या है सार देखो यह न वर्ड एक तो मैं सबसे बड़ा इंडिया के अंदर न जो एजूकेशन सिस्टम है न बहुत सिंपल चीजों को बताने के बजाए न एक नया वर्ड दे देते हैं जिसमें से जो बच्चा समझ नहीं पाए जो बच्च अब इस वर्ड को नहीं समझता तो उसके लिए मुसीबद बना रहता है इंडलेंड ब्रांच का मतलब होता है कि जहां पर उसने अपना स्टाट किया वहीं कि अगर ब्रांच खोला जाए उससे इनलेंड ब्रांच बोलते हैं तो बेटूटी के अले ने कहां स्टाट किया र न, एक इंडियन ब्राँच होगा, दूसरा, अब ये इंडियन ब्राँच अगर फोरैंच में खोल ले तो उसे क्या बोलेंगे, फोरैंच भराँच, simple सी बात है क्या बोलेंगे, फोरैंच, फोरैंच ब्राँच तो सर, अब ब्राँच अकाउंटिंग शी रہे हैं, branch accounting का मतलब अब ये branch है, NSP branch है, वहाँ से समान आया, ये लिखेगा, ये समान बेचेगा, तो ये लिखेगा है, यानि kind of ना हमें इसका P&L तयार करना है, एक परकार का हमें इसका क्या तयार करना है sir, P&L, और P&L कैसे तयार होता है, इधर खर्चे, इधर income और उस हिसाब से, अब कुछ बातें यहां पर भी होगी, ट्विस्ट होगी, जो कि हम अभी देखेंगे, धीरे-धीरे करके, अब यहां पर क्या-क्या possible हो सकता है, सूचना, पहले तो आपको ये बास समझना चाहिए, कि हम accounting इसकी नहीं करते वाले, हम accounting किसकी करने वाले, जो उसकी छोटी-छ ब्रांच बोल सकते हो, तो पहले clear होना चाहिए, कि हम सीख क्या रहे हैं, अब आप पूरे chapter के अंदर एक example याद रखना है, विट्टुटिक की वाला दिमाग को, मैं इसी को example को लेके आगे तक लेके चलूँगा, तो फिर आपको connection होता रहेगा, अब मुझे किसका बनाना ह अब यहाँ पे दो तरीके के ये ब्रांच हो सकते हैं, या तो ये पूरे तरीके से इस पर dependent हो, या ये independent हो, तो दो हो सकते हैं ना, dependent का मतलब सारा काम यही कर रहा है, accounting इसकी यही कर रहा है, समान यही भेज रहा है, सब कुछ यह कर रहा है, तो ये ब्रांच किसके उपर dependent है और एक होता है independent branch independent branch में सब कुछ क्या कर रहा है यही कर रहा है अपना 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 सब कुछ क्या कर रहा है अपना तो अपना P&L भी भाई तू भी बना ले मैं क्यों बनाऊँगा हमारे में है dependent branch independent branch भी हमारे slaves का partner समझे यानि सारी जिम्मेदारी कौन उठाने वाला है head office accounting इसकी करेंगे लेकिन करने वाला ये होगा समझे रहे बात करेंगे इसके लिए लेकिन करेगा कौन head office करेगा ठीक है अब head office कैसे कैसे treat करेगा जो भी उसको समान भेजेगा वो खर्चे में लिख लेगा यानि मान लेते हैं एक P&L बनाया है बड़ी simple से बात है यहां से क्या भेजेगा material ले भाई तेरे को टिक्की बनाना है आलू ले जा और उसके साथ दही ले जा जो भी बनाना है सारा एकदम same proper देगा यह यहां से भेज दिया तो यह head office क्या करेगा मैंने क्या करा सर मैंने क्या करा goods को क्या कर दिया send कर दिया पर चीज तो नहीं लिख सकते क्या कहेगा goods मैंने क्या कर दिया send कर दिया इसके बाद यह branch के उपर समान आएगा आ इस ब्रांश के उपर समान क्या होगा बनने लगेगा टिक्की बनने लगा मान लेते हम अगर टिक्की इसने बना दिया उसके बाद क्या होगा यह बेचेगा अब यहां में दो option है सर यह तो यह नगध बेचेगा यह तो उधार बिचेगा है surface हमता है मैं मैं मान लेता हूँ आप यहां पर यह थो हमारे कौन से साइड है हमारे खर्षे के साइड यह साइड कौन से हमारे और यह साइड कौन से हैं इंकम क्या आप imagine करो इसको दिमाग में लो कि सर इसके खर्चे क्या-क्या हो सकते हैं इसके खर्चे क्या-क्या होंगे सर जो समान भेजा वो भी खर्चा जो लेबर को सेलरी दिया वो भी खर्चा जो वेजिस दिया वो भी खर्चा जो दुकान का किराय दिया, वो भी खर्चा, वो सारे खर्चे होंगे, तो यहां पर सारे खर्चे आ जाएंगे, कोई दिक्कत, ठीक है, नहीं ना? अब दूसरा income का सोचते हैं, income तो कभी है, जो यहां से यह पैसे दे देगा, वो ही तो income होगा, ठीक है, ना? तो जो यहां से पैसा देगा, अब यह पैसे दो जगा से ला सकता है, सरीए, या तो यह क्या कर सकता है, एक तो cash पैसा आएगा इसके पास, है ना, एक तो पैसा कौन सा आएगा, cash आएगा, दूसरा अगर इसने उधारी दे रखा है, उधार दे रखा है, तो उससे पैसा दिखा बाई कितना पैसा और लेकर आ जाएगा अपना और वह यहां एंट्री कर देगा कैश रिसीव ठीक है ना या फिर यह क्या करेगा सारा पैसा इखटा करके बुलेगा मैं मालिक हूं तुम वहीं से बताओ मिर पास इतना टाइम नहीं है कि मैं हर ब्रांच में डेली हूं जो उनका अंका रौर होता है जहां रखतने हो यह तो फिर यह क्या करेंगे वहाँ से पैसे खेंगे ईर जड्री को कोईचीज़ भेजने को एक शब्द बोलते हैं रेमेटेंस क्या शब्द बोलेंगे क्या आशड़ में डामेटेंस कोई शीग का सब्द की बहीज़ना है और दूसरा क्या सकता है collection from डेटर का पैसा आ सकता है तो यानी total मिलाकर देखा जाए तो हमें क्या prepare करना है sir पीछीन prepare करना है पीपेर कोन करेगा sir head office prepare करेगा किसके लिए prepare करेगा branch के लिए ब्रांच के लिए prepare करेगा और ब्रांच के लिए इधर सारे क्या आएंगे खर्चे और इधर सारे क्या आएंगे इसके अलावा भी कुछ हमारा हो सकता है पॉइंट अब एक चीज और ध्यान देना वह मैं अकाउंट बना हुआ तो कंसिडर कर लूँगा हम कौन सा ब्रांच सीख रहे हैं अब इंड्लेंड ब्रांच में भी दो होते हैं dependent और हम कौन सा सीख रहे in independent हमारे slaves का part क्या foreign franchise हम सीखेंगे नई सीखेंगे तो उसी तरीके से देखा जाए तो आएपको समझ में आ जाना चाहिए यह समान भेज रहा है तो दिमाग में यही लेके चलना चांड होridisht घंच बहुत आसान है बहुत simple सा chapter है हमें P&L बनाना है और P&L, trading P&L वाला ने थोड़ा सा अलग तरीके से बनेंगे P&L उसको और अगर ये हमें चीजे समझ में आ जाता है हमें data given होगा, data fill करना है और हमारा branch इस तरीके से चलेगा तो चलिए मैं कुछ एक format बता दूँ आपको फिर क्या format follow करने वाले हम तो ये है हमारा यानि सार आपने अभी बताया वो भी लिख दूँ एक dependent branch है dependent का मतलब करता धरता कौन है head office सब काम कौन करेगा head office एक है हमारा independent branch independent branch अब इसके example भी हो जाना चाहिए के कौन से branch हमारे dependent है और कौन से branch independent है एक दो example real life के देख लेते हैं तो हमें थोड़ा सा समझ में आ जाएगा जैसे मैं बात करूँ टाटा ठीक है ना तो टाटा जो होता है ना काम करता है हमेसा independent business पर काम करता है उसके जितने भी unit है वो क्या कहता है यूनिट का मतलब टाटा टी भी है और टाटा मोटर भी है और टाटा पावर भी है सब चीज है तो जो टाटा टी वाला है ना तो रतन टाटा जी क्या कहते है बहुत टाटा टी तुम समझो कैसे चलाओगे हमें नहीं पता हम तो बस idea दे दिया है वो तुमवारी जिम्हेधारी हो वहाँ का अलग एक CEO आपोंट करते है वहाँ सब कुछ अलग-अलग आपोंट करते है ताटा मोटर भई तुमवारे जिम्हेधारी है कैसे चलाना है मैं तो बस देखूंगा तुम सही काम कर रहे हैं कि नहीं कर sol जुम्मेदारी तुम्हारी है, कहां से पैसे लाना है, कहां से सब कुछ responsibility तुम्हारी है, तो यह हो जाता है independently काम करना, एक होता है dependent, जैसे के reliance है, reliance dependent, आप देखो कहीं भी होगा, आप देखना कई बार, कुछ भी आएगा, जी ओ आएगा, मुके सम्मानी खड़ा हो जाएग मतलब वो हर किसी को चला रहा है वो, उसके जितने भी unit है न, वो dependent एक तरीके से, किसके उपर मुके सम्मानी, टाटा में कभी भी ऐसा नहीं होता, टाटा मोटर में कुछ भी आएगा, तो कभी भी रहतन टाटा नहीं बोलेगा, जो टाटा मोटर वाला person है, जिसको बनाया है CFO, main person, वो आके बोलेगा है कि ऐसी ऐसी तिकत चल लिए, समझ में आ रही बात आपको, तो इसी तरीके से बड़े सारे examples हैं, जो कि हमारे dependent और independent बोलते हैं, जैसे कि हमारे banking के, यतने भी banking के branch होते हैं, सभी independent होते हैं, सर, क्योंकि मानलो अगर यहाँ पर NSP में branch खोल दिया गया, तो head office बोलता है NSP में हम branch खोल के दे रहे हैं, इनका काम पता है कैसे चलता है, independent वालो का, अब हमारे पास एक बंदा manager है, काम कर रहा है, और बहुत टाइम से काम कर रहा है, बैंक का, और banking का का काम क्या होता है, लून दिना में ली, अब manager को बोला के भी हम तिर को एक बेजेंगे, तेरी salary अभी कितनी है, पांच लाक है, तेरी salary दस लाक महीने की कर देंगे, तिर को एक नया branch खोल के दे रहे हैं, और उस branch का तिर को बना देते हैं, एक तो जर्नल manager, तेरे बिना वहाँ पर कुछ नहीं होगा, करेगा काम, उसने बोला हाँ करूँगा, लेकिन लिए कई बार जाओगे ना, तो कई branchों के अंदर free account, zero balance account खोल रहा होता है, और करीग branch में नहीं खोल रहा होता है, ठीक है ना, तो वो क्यों होता है, वहाँ के manager की responsibility है, पहले क्या करेगा zero balance खोल भाई, क्योंकि, जो head office है, उसने बोल दिया, तो जो मर्दी कर, मेरे को तो 500 क account खोल, इतने account खोल, जैसे भी खोल, मेरे को 500 करोट रुट का business देना है, तो वो क्या करता है, इसी हिसाफ से उसको customize करता है, तो जितने भी हमारे banking के branch है, सारे independent branch होते है, हर branch का एक fix होता है, कि भाईया, तेरे को branch दिया गया है, और यहाँ से तिरे को इतना revenue generate करना है, और ज independent के अंदर क्या होता है, कि हम ही सब कुछ involvement लेते हैं उसके अंदर, तो हम करेंगे सार, dependent branch, dependent branch, सार, dependent branch के अंदर भी कितने type के account बनाएंगे, कुछ यह तो बता दे हो, यानि सार, मैं यहाँ पे independent के आगे क्या करूँ, cross, foreign branch के आगे क्या करूँ, cross, समझ भाई बता आपको, इ अब dependent branch जो है, इसके अंदर questions हमें finally क्या निकालना है, examiner पूछेगा dependent branch है, यह branch है, वो branch है, ऐसा ऐसा हो रहा है, वैसा वैसा हो रहा है, आप इसका profit and loss बताइए, बस examiner यह पूछेगा, तो भाई आप profit and loss निकालने के दो method हैं, दो methods हैं इसके निकालने के, वो दोनों method में स कोई से भी आ जाता है, एक है हमारा सर, debtor system, debtor system, ठीक है न, एक है debtor system, और एक है सर, stock debtor system, एक है सर, stock debtor system, एक है सर, debtor system, और एक है stock debtor system, दो सिस्टम हो गए न हमारे, एक है stock debtor system, और एक है debtor system, पहले हम debtor system करेंगे, और फिर उसके बाद करेंगे हम stock debtor system, जब यह दोनों पार्ट हम complete कर लेंगी, दोनों को समझ लेंगे और 4, 4, 5, 5 सवाल इस पे कर लेंगे, चप्टर हो जाता है खत्म. समझे बात तो हम पहले कौन सा करने जा रहे हैं सर पहले करने जा रहे हैं हम debtor system पहले हम करने जा रहे है debtor system तो चलिए debtor system होता क्या है और कैसे काम करता है यह देखेंगे लेकिन मजे की बात पता कि methods है कभी भी किसी चीज़ के method change होते तो answer पर फरक नहीं पड़ता generally 99% अब आप 2 plus 2 4 कर लो 2 into 2 कर लो 4 method change कर दिया ना तो उसमें answer हमारा फरक नहीं तो जो इस से profit निकलेगा वो ही profit किस से निकलेगा इस से निकलेगा बस करने का way बदल जाता जैसे provision for depreciation या normal depreciation दोनों अलग अलग तरीका है करने का लेकिन answer क्या निकलेगा दोनों में same निकलेगा समझ माई बात आपको तो ये हमारा method debtor system debtor system में हम बनाते हैं एक branch account एक बना रहे हैं हम इसका नाम है branch account ठीक है ना इसका नाम है branch account और मैं थोड़ा सा समझाने के लिए एक तरीके से पी एंडल है क्योंकि branch chapter है इसलिए हम पी एंडल को नया नाम दे रहे हैं branch account के नाम से इस account का main purpose क्या होगा profit या loss निकालना finally अगर इधर निकलता है तो क्या निकलेगा profit और इधर निकलता है तो क्या निकलेगा loss लेकिन यहां पर को ट्रेडिंग व्रेडिंग वाला कोई चक्कर नहीं है ठीक है सबसे पहले सार यहां पर particular amount और यह भी दो इसके अंदर भी दो मेथट्स हैं एक है हमारा IP price पे एक है बिना IP price पे तो हम अभी simple वाला कर रहे है IP वाले को हम कल देखेंगे कि IP price क्या है यह IP का मतलब यहां पर क्या रहने वाला invoice price पे अब देखो मैं एक बात आप से simple पूछना चाहता हूँ अब इसको ध्यान से समस्ते जाईएगा सुनते जाईएगा अगर मैं यहां पर लिखू builtign पांच लाग का और यहां पर फिर मैं लिख दिए building साथे चार लाग का एक तो यह तरीका है तो यहां building पांच यहां building साथे चार यहां Bennett ये शुरू में इतने का था और लास्ट में इतने का था मैंने लो इसको लिख दिया opening और इसको लिख दिया मैंने close दिया ultimately पचास अजार रुपे इस account के अंदर कितना reflect हुआ पचास अजार अगर मैं यहां भी पांच लिखू ढौने के पांच लाख का समाने अब बच रहा है चार पचास का तो इसका मतलब इसका का डिपरेंज क्या लग गया होगा डेपरेशियेशन डेपरेशियेशन लगाने के दो तरीके होता है या तो मैं भी या आससे को निख कर तो is अच्छा इधर extra कितना तो यहां पे पी अंडल तो बना रहे तो depreciation दिखाने का थोड़ा सा style बदल गया है क्या बतल है सार हम यहां पे assets का opening balance लिखेंगे और assets का क्या लिखेंगे automatic depreciation इसमें reflect समझ रहे हो बात तो यहां पे हम सारे का सारे assets का opening balance लिखने वाले हैं सारे का सारे का मतलब किसका जैसे टू अ ओपनिंग balance अ तू ओपनिंग बैलेंस में क्या रहेगा आपका stock का balance आपका machinery का balance अ अ आपका data का balance आपका cash का balance आपका other assets का balance other assets में कुछ भी हो सकता है prepaid expense हो सकता है आपका और building हो सकता है machinery हो सकता है computer हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो मैंने other assets लिख दिया तो समझ जाओ इसमें सारे assets आ सकते हैं इनके क्या लिखें मैंने इधर सर, opening balance लिखें, क्या लिखें इदर और इसे internally total करिए या बाहर लिखें, वो आपकी इच्छ है totally depend on you और इसको total करके यहां दिखा देंगे कोई दिक्कत सर, इसका impact इस account में तब तक नहीं दिखेगा, जब तक कि आप इसका closing balance भी ना ले लो तो मैं क्या करूँगा, यहां पर closing balance भी लिखूँगा by closing balance सर, closing balance किस-किस का होगा जो यहां दिख रहा है, सब का closing होना चाहिए भीया अगर आपने यहां stock लिखा है, तो stock का भी closing होना चाहिए बसरते condition वो है कि आपका stock है ही नहीं तो closing कहां से लिखोगे आपने machinery लिखा तो machinery का closing होना चाहिए तभी depreciation reflect होगा अगर machinery आपने बेच दिया तो यहां दिखी गई नहीं यानि सभी का एक-एक करके आपका पहला target होगा closing लिखना ढूंड-ढूंड के तो मैंने stock का भी लिख दिया मान लेते हैं मेर पास सबका बचा हुआ है मैंने machinery का भी लिख दिया है ना machinery के बाद मैंने debtor का भी लिख दिया debtor के बाद मैंने किसका लिख दिया cash का भी लिख दिया और मैंने other assets का भी लिख दिया पहले बताओ, इतनी बाध समझ में आ रही है आपको, Satish that, अगर आपको इतनी सी बात समझ में आ रही है तो मतलब आपको ठीक-ठीक समझ में आ रहा है, कि हम कर क्या रहे हैं अगर इसको समझ ही नहीं आ रहा है, सब इसक्राइक इदर ये branch अकाउंट, और उसका closing balance किदर जाएगा कितना आसान chapter है नहीं तो by side में क्या लिखेंगे by आपका opening opening liability और मैंने opening liability का नाम नहीं लिखना चाहता क्योंकि सवाल में बहुत rare पूछा जाता है और to closing closing liability अब sir opening liability में क्या हो सकता है outstanding rent हो सकता है outstanding salary हो सकता है आपका और creditor हो सकता है आपका तो यही सारी चीजे हमारे होते हैं क्या liability जितने भी देखें तो इधर आएगा मैंने एक simple सा word लिख दिया opening liability और इधर आपके question में 99% chances मानके चलो liability वाला portion नहीं होता है सिर्फ किस का portion होता है हमारा assets का portion होता है ठीक है ना अब हमें क्या है कि भाईया इनके जो है ना आपके type अब stock का closing stock बनाने के लिए या debtor का closing ढूंडने के लिए या cash का ढूंडने के लिए या machinery का ढूंडने के लिए इन सब का मुझे एक calculation बिठाना पड़ेगा मैंने बोला कि भाईया machinery शुरू में था पांच लाग का और मैंने नीचे closing ना बता के मैंने बोला debt लगेगा 10% तो closing बताओ कैसे बताएंगे बताओ closing क्या आएगा depreciation को minus कर देंगे यानि कितना 4,55,000 तो ये चीज़ आपको करके फिर calculate करके दिखाना होगा कभी भी आपको closing balance अभी का नहीं मिलने वाला तो closing balance आपको बनाना होगा ठीक है ना तो assets का तो इसका आपने directly कर लिया या तो इसका आप क्या करिए account बना लेजिए अगर आपने account बना के करना है तो account बना के कैसे करेंगे ये बनगे हमारा machinery account two balance कितने का है पांच लाक और by depreciation पचास हजार by balance CD चार पचास और आप क्या करेंगे ये वाला CD उठाके यहाँ पर दिखा देंगे समझ रहे हो एक तो ये तरीका है अगर बोल रहे हैं सार अकाउंट पर क्यों जमेले में पाल रहे हैं अगर सवाल में कहता है कि आप बनाई है तब तो mandatory हो जाता है लेकिन कुछ ऐसे points ऐसे हैं जिसके लिए आपको बनाना ही पड़ेगा नहीं तो आपका मतलब के नहीं निकलेगा जैसे कि आपका debtor जैसे कि debtor का closing balance निकालने आपको आना ही चाहिए तो इसके help करने के लिए यानि opening से closing बनाने के लिए कुछ जो complication create कर सकता है वो कर सकता है debtor तो उसके लिए उसका separate account भी सीख लेंगे और बना भी लेंगे कौन सा method चल रहा है सरी है दो method बताये तो याद है भूल गये डिपेंडिंग method कौन सा होता है हां without IP IP नहीं देखो कितनी जल्दी भूल रहे हूं सर दो method बताये थे देखिए और stock हम कर कुन सा रहे हैं अभी data system चल रहा है ठीक है अभी चल रहे है data system इधार आएगा particular amount particular amount ठीक है अब data account बनाने सीखते है data account मेरे को तो कोई भी account बनाने बोले तो मुझे ज़्यादा समझ में पता है कैसे आता है मैं कैसे सीखता हूं बनाना सोचता हूं सबसे पहले यह पता करो यह assets के liability अब अगर मुझे समझ में आ गया कि यह assets है तो इसका बीडी इधर लिख लूगा अगर यह liability है तो इसका bd इधर लिख लूगा cd इधर लिख लूगा अब जिधर से bd है उधर से बढ़ जाता और जिधर cd उधर से घड़ जाता इसका simple सा logic है तो data account मैं तो मानता हूं assets है आपको भी लगना चाहिए क्या है इस यहां पर क्या लिखेंगे balance bd और इस साइड में क्या आएगा balance cd और maybe possibility है कि यह balancing figure हो maybe possibility है कि यह क्या बने हमारा balancing figure यहां से क्या-क्या निकलेगा मैं underline कर दूँगा सर अब घटने के क्या-क्या reason है मेरा पैसा लेकर कोई भाग गया बैडेट है तो घट जाएगा है ना अगर मेरा पैसा लेकर कोई चला गया तो घट जाएगा थोड़े पैन को ठीक कर लेता है कि अ कि कि बाइब एड़ एड़ कि बाइब एड़ ठीक है ना जी यह लिख लिया एक तो यह तरीका और बताओ डेटर क्यों घट सकता है उससे पैसे मिल जाए अगर वो पैसे देगा तो घटेगा ना तो किदर लिखेंगा अगर डेटर से पैसे मिलेगा तो बताइए बाइए बड़ा सिंपल साय है अकाउंट तो इतना असान है ना बस समझने की चीज़े होती है आप बाइए साइड में आपको कैस मिल जाए या फिर चेक मिलेगा तो क्या लिख देंगे यहां पर बैंक ठीक है ना वो समझ में आ जाएगा और सब कब घट सकता है डेटर को डिस्काउंट दे इसने कई बार किसकाउंट को हम अगे आएगा यह कहानी के अंदर है किकर ना लाउंस भी बोल देते हैं डिस्काउंट को नया सब्द है ठीक है और कब कम हो सकता है डेटर मैंने आपको समान भीजा आपने वापसी कर दिया या तो क्या होगा डेटर क्या हो जाएगा कम यान रिटन खीक है और डेटर कम कभी हो सकता है आपको बियर वाला कॉंसेप्ट थोड़ा सा कभी कभी याद होगा कि अगर जैसे मैंने उधार माल बेचा उधार माल बेचने के बाद आप मेरे डेटर बन जाते हो लेकिन वही मैंने क्या करा आपको बोलाके लिखवा के लिए लिय मैंने आपको धार माल ist котором कम अकबिचा या आपसो मिन लिखवाके लिए थो लाक का तो डिटर पताकि इतने का बैचा तीन लाक या बन गया वियार अगर मैं आपसो कुछ चीजें लिखवा के लूगा अ तब भी तो डिटर कम आं सोचू तो यहन बी आर यह बहुत फृजि हारन ठीक है चलिए बस और तर बढ़ने का रीजन क्या है बढ़ने का रीजन बता एक घटने का तो बता दिया बढ़ने का बता दो हम उधार माल बेचते जाएंगे बेचते जाएंगे बेचते जाएंगे और डेटर बढ़ता जाएगा यानि क्रेड़ेट क्रेड़ेट तब भी बढ़ सकता है लॉजिक लगां आपसे मैंने गिरिंटी लिया तीन लाग के डेटर हो गए और आप गिरिंटी फेल कर जाओगे बुलेगा तू फिर से क्या बन गया डेटर बन गया जोड़ देते हैं यानि बी यार डिस्वानर्ड वैसे इतने ज़्यादा डिटेल में आएगा नहीं लेकिन मैं सब कुछ डालना चाहता हूँ ठीक है बढ़ने की रीजन तो सर इससे examiner क्या चाहता है हमसे चाहता क्या examiner ये तो बताओ ये account बना लिया तो examiner ना इससे आपसे दो ही तीन चीजे चाहेगा और examiner आपसे दो तीन चीजे क्या चाहने वाला है सर examiner आपसे दो तीन चीजे एक तो ये चाहेगा ठीक है? एक तो ये निकलवाना चाहेगा आपसे और सर और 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 भी कुछ निकलवाएगा क्या? एक ये निकलवाना चाहेगा आपसे ठीक है ना? पहले यहां तक देखे कोई doubt पहले यहां तक देखे कोई निकलवाना चाहेगा बच्चे पूचने सर किस चीज की एंट्री है? मैं बताओ ना मेरे को इसमें थोड़ा सा मजासा नहीं आ रहा है क्योंकि बहुत कंजिस्टेड है तो इसको थोड़ा बड़ा कर देता है होगा अरजिंदा मत करो अब थोड़ा ठीक ठीक लग रहा है ना? तो बच्चे पूचे सर यह कैस किसना है? जो डेटर से पैसा मिलेगा वो कैस होगा और हमारे एक चीज़ ना हमें पता कई बार गलती कर देते हैं अब बताओ провisions for doubtful debt से डेटर कम होता है provisions for doubtful debt बताओ provisions for doubtful debt क्या उसे debtor कम होता है कभी नहीं होता मैं specially note लिख रहा हूँ provision देखिए अकरि जितने भी doubt होंगे ना मैं सारा लुई पर लिख देता हूँ अब आपको patience रखना प्रोविजन पूर दाउटफुल डेप्ट नौट रिकॉर्ड इन डेटर अकांट, विल नौट रिकॉर्ड, आप हमेशा याद रखिये, प्रोविजन पूर डाउटफुल डेट को, हमारे डेटर अकांब नहीं होता, अब माल लेते हैं, मुझे आपसे लेने, पीस लेनी है, माल लेते हैं, पांच जार पे मुझे आपसे फीस लेनी है, और मैं सोचना हूँ, यह पैसे लेके भाग सकता है, ऐसा थोड़ी मेरे डेटर कम हो जाएगा, डेटर तो मेरे पांच ही रहेगा, जब यह भाग जाएगा, तो मेरे डेटर कम होगा, समझे, तो प्रोविजन के हैं, अंदाजा है, तो अंदाजा से कभी भी प्रोविजन करने से हमारा फरक नहीं वड़ता, लेकिन अकाउंटिंग के अंदर पहले भी हमने अकसर फाइनल अकाउंट में करते क्या थे, डेटर से माइनस कर देते थे, तो हमारे दिमाग में रहता है कि इस से भी डेटर बाल देता और अंसर गलत हो जाता है इस बात को धियान रखना प्रोविजन पो डाउटफुल डेट्स इसके अंदर नहीं आएगा यह समझ में आए चलिए सर आपने इतना सारा बनाया इसमें से क्या इस्तमाल करेंगे दो ही चीज़े इस्तमाल करना है एक तो हमें लिखना है सर क्या लिखना है यहां बाहर बाई साइड में बामश रैमेटे बाई कि terminology कि रैमरेफे Tom कि अधी यह चैनल के जो ब्रांच के जितने भी एंप्लॉई यह वो दिन बर स्काप से पैसा इंखव यह क्टा करें में और हमारा cash sales है है ना और एक आ सकता है collection from debtor दो ही जगह हो सकता है cash sales और collection from debtor तो cash इसको थोड़ा collection from debtor और कोई भी source होगा नहीं आएगा सर और यह total आगा सर इस account से हमने क्या निकाला यह क्या है सर देट इस collection from debtor collection from debtor तो सर यह account बनाने का एक तो यह purpose है क्योंकि इसमें अगर आपको collection from debtor नहीं दे रखा तो इस account को बनाके निकाल सकते हैं इसका मतब सर यह भी balancing figure हो सकता और इसका इसका इस्तमाल कहां कर लेंगे हम यहां पर करेंगे समझ में रहा है दूसरा purpose है balance CD नहीं दे रखा तो यह निकाल सकते हैं और इसका और यह भी बोले debtor account बनाओ तो बनाना पड़ेगा अगर examiner नहीं बोलता कुछ भी और यह दोनों बाते आपको मिल जाए तो हम इसमें से कोई चीज और इस्तमाल ही नहीं कर सकते सब्सक्राइब अब कुछ बच्चे बोलते हैं सार बेड़ेट्स खर्चा है और फिर आपका यह जो बैड़ेट्स हो गया यह खर्चा है तो आप इसको भी धर दिखाओगे क्या मैं बोलूँगा मैंने दिखा दिया बैड़ेट्स बताओ दिख रहा है आपको इस अकाउंट के अंदर बताओ बैड़ेट्स दिख रहा है इस अकाउंट के अंदर दिख रहा है अब मानलो ध्यान दो मेरे पास सुरू में डेटर थे 500 तो, 100 रुपे बैटेट्स हो गए, मैंने यह दिखा दिया, 400 दिख रहा है बैटेट्स हब, तो दिखी रहा है भाई, मैंने 100 रुपे तो दिखा हैं इसके अंदर, और वो मैंने सर्फ क्या दिखा हैं, बैटेट्स दिखा है, तो जब आप किसी assets का opening और closing balance जब लेते हो, तो उ जितने भी काम हुए, सब कुछ सारी चीज़े हम इसके अंदर दिखा चुके हैं, तो इस account में आने आला, बैटेट्स क्या है, यहां पे आएगा, नहीं आएगा, सर् डिसकाउंट दिखा दिया, आपने बताना, डिसकाउंट दिखाया नहीं दिखाया, मैंने opening balance लिया, और क ध्यान से सोचो ना, तो इसमें reflect हो चुका है, अब सर, यहां पे खर्चे, खर्चे, अब खर्चे दो परकार के होते हैं, ध्यान दीजिएगा, सर, दो परकार के खर्चे कैसे, एक खर्चे, head office बोलता है, मैं payment कर रहा हूं, एक खर्चा, branch बोलता है, मैं payment कर रहा हूं, दो ख रखा हुआ है वह पैसे लेकिया है शाम को मेरे पास 50,000 रुपे सर आज की सील 50,000 रुपे मैंने तेरा कितना देता हूं मैं डेली उसने बोला जाएगा खर्चा किस ने पेमिंट किया ब्रांच इटसल्प कर रहा है पेमिंट यानि वो क्या करता है अब डेली क्या करता है 50,000 की सेल होता है 1000 रुपे पहले रख लेता है और बोलता सर यह आज की सेल बोला तुने अपना रख लिया हां रख लिया दूसरा एक ऐसा हो सकता है जितनी सेल है तू ला हपते में एक दिन पेसे दूँआ मैं तरको हो सकता है यह possible वो सारे पैसे आते जाएंगे आते जाएंगे फिर मैंने उसको दिया तो अब ध्यान देना समझने वाली चीज है समझोगे तो बहुत अच्छी चीज है थोड़ा डिटेल में मैं जा रहा हूँ कुछ बच्चों को boring भी लगेगा क्योंकि जो थोड़ा fast बच्चे होते हैं अब fast बच्चे का मतलब उनको लगता है कि इसलिए भस खतम हो जाए हमारा उनके लिए थोड़ा सा tension है और जिनको लग रहा है कि भाई यह कोई नई चीज़े सीख रहे है तो उनको मजाएगा तो हर तरेकी के बच्चा होता है यहां पर अब मान लो मैंने 50,000 आना था मैंने यहां लिखा कितना 50 और मैंने बोला हफते बाद तरको सेलरी दे दूँगा मान लेते हफते का सेलरी कितना हो गया यहां पर यह मान लेते हैं कि हम मैंतर को बाद में सेलरी दूँगा और एक हजार रुपए तो मैं यहां लिखूँँगा सेलरी एक हजार रुपए अब बता अकाउंट के अंदर कितना दिखाया है मैंने 49 दिखाया अगर मैं बोलू तू काट के रख ले तो फिर मैं यहां पर वो कितना दिखाएगा मुझे और फिर अगर मैं एक हजार दिखा देता हूं तो अकाउंट के अंदर कितना दिखाए 48 तो वो गलत हो जाएगा ना तो इसका मतलब जो हैड ओफिस खर्चे देगा उसको तो यहां दिखाना है । और जो ब्रांच पहले से कट कर लेगा वो नहीं दिखाना है समझ मैं इस सीवार यानि जो हैड-ओफिस बीएर करेगा एक्सपैंस यानि यहां पर खर्चे कौन से होंगे सारे हैड-ओफिस से एक्सपैंस by head office head office को नहीं, थोड़ा मैं simple सब में लिख रहा हूँ, echo ठीक है न, head office सर जो वो payment करेगा सर वो ही आएगा, सर अब वो आपको decide करना है question को decide करना है और उसमें आप कैसे समझदारी दिखाते हो तो यहाँ पे salary rent journal expense और journal expense के बाद other expense लिख देते हैं, ज्यादा लिखने की जौरत है नहीं आपको तो पता ही है सारे खर्चों के न journal expense इदर आ गया बाकी के खर्चे तो आप जानते ही हो सकता है सर यहाँ पे बिजली का बिल हो सकता है, पानी का बिल हो सकता है, आने जाने का खर्चा हो सकता है, any kind of expense, all expense will be put in the debit side of branch. किसी भी तरीके का हमारा आता है, हम इधर put कर देंगे, बसरते condition यह है, यह head office payment कर रहा हो उसका, अगर branch itself पैसे काट पीट के कर रहा है, तो यहाँ नहीं आएगा, क्यूंकि यहाँ पे automatically reflect हो जाएगा, यहाँ पे automatically क्या होगा, reflect हो जाएगा, सर, यहाँ पे एक expense मैंने नहीं लिखा है, मैं जिसकी बाद में चर्चा करने वाला हूँ, petty cash expense, और मैं पहले बताऊँगा, petty cash expense क्या होता है, बैस चलो मैं लिख देता हूँ, अब बस noting ही तो करोगे आप इसका, petty cash expense बता दूँगा, यहाँ पे लिखते है, petty cash expense, petty cash, ठीक है, petty cash, और इधर भी आजएगा, petty cash, correct, यह चीज़े मैंने डाल दिया, इधर का item पूरा हो गया, सब कुछ आ गया, अब रह गया इधर, अब ऐसा हो सकता है, एक debtor मुझे return कर रहा है, ठीक है, दूसरा हो सकता है, हमने खुद head office को वापसी कर दिया, समान, मतलब sales से कोई लेना देना नहीं है, हमने खुद head office को, बोला भया, यह stock खराब आया था, इस पर आपने जो भिजवा आया था, यह सही नहीं है, quality खराब होगी, तो head office हमें समान भेजेगा, उसको भी तो लिखना है, तो समान जब head office भेजेगा, तो accounting को न कर रहा है head office, तो वो लिखेगा goods sent इधर, क्या लिखेगा, क्योंकि head office के लिए क्लिए खर्चा है, तो वो इधर क्या लिखेगा goods sent, और जब हम head office को वापसी करेंगा समान, तो हम इधर लिखेंगे goods return, जो main points होगा इसका, तो sir, यहाँ पे मैं जगह बनाने जा रहा हूँ, चलिए, बन गई जगह है यहाँ पे, ठीक है, अब मैं यहाँ बैटा लूँगा, क्या, goods sent, आपको समझ में आ रहा है, goods sent का मतलब क्या, मैं bit to ticky वाले head office हूँ, जब मैं समान भेज रहा हूँ, तो send ही तो कर रहा हूँ, तो goods sent, और goods जो मैं इसको भेज रहा हूँ, मेरे लिए क्या एक खर्च है, इसलिए इधर, अब उसने क्या करा, उधर से भेज दिया मुझे, customer नहीं भेज रहा हूँ, कौन भेज रहा है, फ्राज भेज रहा है, तो इधर, by return to ho, return to ho, ho मतलब head office, समझ में बाद आपको, यहां तक कोई दिक्कत, बस इतना हमें account के अंदर लिखना है, और इस account की मदद से हम क्या निकाल लेंगे सर, इस account की मदद से हम क्या निकाल लेंगे, इस side में to profit, to profit, और आपको पता इधर निकलेगा तो क्या होगा, loss, मैंने account सिर्फ कौन सा बनाया है, debtor, जो थोड़ा complicated रहने वाला था, वो बना दिया, और इसके अंदर कौन-कौन से बन सकते हैं सर, इसमें से cash account बन सकता है, machine भी ब पेंड करेगा, कौन से account बनाना है, जिससे related, ज्यादा information होगा, उससे related हम बनाएंगे, बताईए, बिल्कुल, collection उसमें है, लेखिन हमें यहाँ पे sales भी तो दिखाना है, तो sales तो हमें अरक से दिखाना ही पड़ेगा, अगर मैं opening debtor लूँ और closing debtor लूँ तो सब हट गया उसमें से, लेकिन इसमें से क्या-क्या हट गया, क्या-क्या आपने यहाँ पे हटा दिया, आपने bed dates उसमें से minus कर दिया, आपने collection from debtor भी minus कर दिया, तो भई यह collection from debtor तो मुझे यहाँ दिखाना ही है, इसलिए हम इसे दि नहीं, नहीं दिखाना, वो कभी provision नाम की कोई चीज है नहीं दुनिया में, वैसे actuality में, वो सरफ company अपने हिसाब से माने लेती है, बाकि law हमें कभी भी allowed नहीं करता, provisioning करने का, अगर provision for doubtful debts अगर ऐसा कुछ allow करने लगे न, तो मैं पता क्या करूं, balance sheet में लिखूं 500 क्रोड रुपए का debtor, और P&L का debit में लिखूं 500 क्रोड का provision, profit हो गया, zero, सरकार देखती रह जाएगी, हो सकता है, logically सोचो, सरकार को क्या चाहिए, टेक्स चाहिए, और मैंने क्या करा, debtor बनाया 500 क्रोड और provision दिखाया 500 क्रोड, profit आगया, अंडा, सरकार को कुछ नहीं मिला, क्या हो गया, तो government तो मनाई करती है, भया, provision नहीं होता, लेकिन कुछ accounts के कुछ, आपके, मान लेते हैं कि हमारे limitations है, जिसको हमें follow करके, और debit credit को match करके चलना परता है, ठीक है न, तो यहां तक समझ में आ है, यह था हमारा debtor, branch account, जिसमें से हमने P&L account और जो भी निकालना थ सामने निकाल गया, clear, correct, कोई दिकत, कोई परिशानी, कोई दिकत नहीं, तो इसको मैं अभी PDF आपको भीज दूँगा, अभी हम इस पर सवाल तो नहीं कर रहे है, question तो नहीं कर रहे है, कल वाली class जो साड़े 6 बजे है, definitely इस पर question करेंगो, और यह वाला system, कल Monday है न, 6 बजे ह हाँ, तो 6 बजे है, तो उसके अंदर यह खतम हो जाएगा, definitely, sir, good sent की entry एक बार और, good sent का मतलब, जो head office समान ब्रांच को भेजेगा, good, material, बेचने के लिए, उसे good sent कहेंगे, शायद जो बच्चे late join हुए न, भी upload भी हो जाएगी वीडियो, तो आपना उसको देख लेना, ठ format के बाद न, हम बड़ी जल्दी इसके practical question भी देखेंगे, तो वो आपको फिर समझ दाने लगेगा, ठीक है, कल की class 6 बजे है, class regular attend करिए आप, जितने बच्चे live में रहते हैं, और ध्यान दीजिए, paper बहुत पास आने वाला है, बाकि subject की भी तयारी करिए, मैं तो पूरा स्लेबस मेरा target है, 15 से 18 फरवरी तक मैं पूरा स्लेबस आपका करवा दूँ, और 10 येर आ गया है market के अंदर, आप क्योंकि उसमें जो अपडेशन था, वो मैंने देख लिया, आप 10 येर ले लिजिए, paper का pattern कैसा आ सकता है, वो देख लेंगे, शिवदास का 10 येर आएगा, वो ले सकते हैं, अंजी, very very good evening, start करते हैं, last class में हमने क्या start कर लिया था, last class के अंदर हमने start कर लिया था, last class में हमने start कर लिया था, branch account, बड़ा छोटा सा chapter और अच्छा chapter, इसमें से सवाल 15 नंबर का देखो, कुछ है एक ऐसे chapter है, जिसमें से 15 नंबर से कम के सवाल नहीं बनते हैं, अब examiner के उपर है, वो 10 का भी दे सकता है, बाकी 15 का हर बार अभी तक आता है, जिसमें से एक है final account एक है branch, ये दोनों ऐसे chapter है, जिसमें से 15 नंबर के आएंगे, तो एक तरीके से मान के चलो, आपका 75 का paper है, तो 30 नंबर का हो गया, यानि आपका approximately 40% के आसपास, इसी में से paper बन जाते हैं, सिर्फ दो chapter के करने के, यानि जो बच्चे सिर्फ ये दो chapter कर लेते हैं, एक final account, एक branch, और दोनों questions आ जाते हैं, तो समझ लो, वो हो के पास, पूरे slayvers की बात करो, आपको pass होने के लिए चाहिए, तीस नंबर, तीस नंबर 75% का आप निकालोगे, तो approximately 40% के आसपास बन जाता है, ठीक है न, तो branch के अंदर हमने क्या देखा था सर, फटा-फट देख लेते हैं branch के अंदर देखा था, branch account कुन सा होता है, अगर देखा जाए, इंडियन branch की बात कर लें, जिसको inland branch भी बोलते हैं, इसके अंदर दो पार्ट था हमारा, एक था dependent branch, एक था independent branch, हम dependent branch सीखेंगे, इंडिपेंडेंड ब्रांच हमारे slaybers में नहीं है, foreign branch भी हमारे slaybers में नहीं ह अगर debtor system और stock debtor system में भी बात करते हैं फटा फट से देखिए हम क्या सीखने है सर profit and loss बनाना profit and loss बनाने का मतलब सर क्या बना रहे हैं हम branch account बना रहे हैं branch account के अंदर क्या होता है सर इधर सारे assets लिखो उसका closing balance लिखो सारे assets का closing balance का मतलब एक assets ऐसा है जिसका account बनाना पड़ेगा जो कि यह debtor account जिसका हम अलग से account बना लेंगा और इधर क्या आएगा सर good sent और यहाँ पे सर खर्चे लिखे जाएंगे कौन से खर्चे लिखे जाएंगे जो कि head office payment कर रहा है वो खर्चे यहाँ पे लिखे जाएंगे और अगर कोई हमने head office को direct return किया है तो वह कहां जाएगा हमारा buy side और इसी तरहीके से यहां से हमारा या तो profit निकल जाएगा या फिर loss निकल जाएगा फटा-फट देखते है debtor account debtor account क्या होता है कि हमारा debtor assets है तो two balance bd by balance cd अगर debtor की बढ़ाने की बात करे तो दो ही reason बढ़ने का है आता है इस बात का आपको ध्यान रखना है इसके बाद जो हमने format देखा था उस बेस पर एक question देख लेते हैं फटा-फट से यह आपकी किताब का ही question है सवाल number one इसको हम अभी करने वाले हैं फटा-फट से देखिए हम बना लेंगे अभी हमने देखा था इसके अंदर भी दो पार्ट थे at cost at ip आज at cost खतम कर लेंगे कल at ip खतम हो जाएगा पर सो दो ही account तो बनने है एक बनना है सर ब्रांच अकाउंट सर यह कौन सा अकाउंट बना रहे हो ब्रांच अकाउंट और एक बनाएंगे कौन सा अकाउंट हालाकि देख लेते हैं कोश्चन में क्या requirement है कहता है प्रिपेर हैदराबाद ब्रांच अकाउंट गुट सेंट टू ब्रांच अकाउंट इंदा बुक्स ऑफ एच्चो एक गुट सेंट टू ब्रांच भी बनाना है तो इस वाले ब्रा अकाउंट हमारा बनेगा या नहीं बनेगा डिपेंड अगर दो बाते मिले जाए ना स कोश्चन में तो डjemर अकाउंट बनाने के जूरत नहीं क्या क्लेक्शन इपर और और यहांपर घूंड मेति कर्दा लयाव सिर्थ को और थोड़ा बढ़ा कर देते आंब अब मेह अब कई यहां पर अगर ध्यान दें तो सर एłeों पर लिख देखिए यहां पर लिखहा है ने सर्किया क्लेक्शन किदर चला गया भाई क्लेक्शन फॉर्म लेज़री देटिस कैश रीसीफ और एक बात को मिल गया दूसरी चीजा और डूडनीक क्लोंड की है है हमारे पास यहां closing balance में देखो debtor का closing balance ऐसा मस समझना कई बार question mark डाल देते हैं यह दोनों मिल गया तो भाई आप हमें debtor account नहीं बनाना तो अब हमारा सारा का सारा जो काम चलने वाला है वो यहीं company चन्नेई send goods to branch हैदराबाद चन्नेई का एक head office है और यह अपना भेशता कहां पे हैदराबाद में समान बेचता है डा ब्रांच सेल गुड़ कैश एंड क्रेडिट भाईया ब्रांच दोनों समान बेचता है उधार भी और नगद भी all the proceeds relies by the branch sent to head office proceeds का मतलब होता है जितना पैसा cash का आता है branch के पास वो किसको भीज़ देता है head office को जब कभी भी branch head office को कुछ भी भीज़ता है तो उसको क्या नाम से मैंने बोला था रेमेटेंस उसको किस नाम से बोला था रेमेटेंस कहा आता है debit में या credit में credit में आएगा आपका ठीक है न इसके बाद कहता है expense meet by head office देखिए specially line mention होगा expense meet by head office इसका मतलब सर यहाँ पे सारे expenses आने वाले हैं क्योंकि expense कौन दे रहा है head office दे रहा है petty expense which meet by the branch कहता है बहिया petty expense तो branch ही देगा head office नहीं देगा cash sent by head office against regard लेकिन head office ने फिर भी कुछ खर्चेत के लिए पैसे भेज दी है the branch की sales journal debtor leisure only कहता है कि बहिया ब्रांच जो sales general है debtor leisure only यानि debtor system follow कर रहा है sales journal और debtor यानि यह system follow कर रहा है the following list transaction between the head office and branch में कुछ हुआ 31 मार्च तक कहता है sir opening balance है goods sent है goods written by the branch और credit sales cash sales सारी चीज़े हैं जो कि हम लिख लेते हैं फटा फट से तो सर सबसे पहले opening balance कहां आएगा बताइए मैंने सिखाया आपको तू साइड में आ जाएगा क्या लिखें टू बैलेंस है तू बैलेंस बीडी क्या क्या आएगा सर सबसे पहले स्टॉक कि स्टॉक के बाद debtor कि सर पैटी कैश भी बताया था अब फटा फट amount लिख लेते हैं पांच पैंतिस पांच पैंतिस तो देखो इतना असान है न और तो कुछ सबस्ट नहीं बाद में टूटल कर लें गुट सेंट कहा है गा है इधर ही आएगा किर गुट सेंट इधर ही आजाएगा गोड़ सेंट कितने आगए फटा-फट देखके बताए यह 13 हमारा goods sent to branch 40,000 इसके बाद आ जाते हैं goods return by branch अगर debtor return करता तो तो debtor में branch ने return किया तो यहां जाएगा return और सर कितने का return पच्चिस सो का याद है ना आपको इसके बाद आगे देखें तो cash sales तो by remittance सर सेल्स कैस में कितने का और कहता है लेजर से collection 33,000 तो सर डेटर से 33,000 आगे कहता है goods return by debtor debtor ने return किया तो कहां जाएगा debtor account के अंदर क्या बना रहे हैं debtor account नहीं बना रहे हैं तो छोड़िए पर इसको यह मेरे किसी काम का नहीं है discount allowed कहां जाता है discount allowed debtor account में क्या हम debtor account बना रहे हैं नहीं बना रहे हैं क्योंकि closing दे रख तो यह भी किसी काम का नहीं although debtor बना भी लोग ने तो कोई marks कटने वाला है नहीं बैट डेट कहां जाता है debtor account पर हम बनाई नहीं रहे debtor account ब्रांच expense meet by echo देखो साफ साफ कह दिया पंदरा सो रुपए तो भाई यह एक्स्पेंस यहां डालेंगे और पंदरा सो रुपए लिख देंगे बात ही खतम पांच छे जारे पंदरा सो है यह है salary एंड एक मिनट यह तो heading है भाई यह तो heading है अब आगे कहता है salary wages कि सर्व सेलरी कितने का पांच हजार और उसके बाद रेंट कितने का तीन हजार इसके बाद telephone एक हजार इसके बाद क्या कहता है other expense पंदरा सो other expense पंदरा सो आगे कहता है closing balance at branch branch के कुछ closing balance है तो लिखते हैं वाइक closing किया कैसर स्टाउक कितने का नो हजार चेक कर यह डेटर भी होना चाहिए डेटर कितना है छे आजार पैटी कैश भी होना चाहिए सो रुपे बाद खतम टोटल कर लेते हैं इसका पांच तिन आठ इसका टोटल कर लेते हैं पांच तिन आठ एक नो हाँ यह रह गया का है अच्छा यह रह गया 1200 कोई बात नहीं 1200 रुपे यहां जाएगा जब कभी भी हमें head office भेजेगा ना पैसा तो हम यहां लिख लेगे पैटी कैश इस साइड में पैटी कैश इसके उपर कहानी समझेंगे ना बाद में कितने रुपे बेजा हमें बोला ले भाई 1200 रुपे से खर्च कर दे तो मैंने खर्च कर दिया head office ने बेजा तो मैंने यहां डाल दिया इसके पीछे actual logic क्या है जब हम stock debtor system पहेंगे तो समझ जाएंगे हम वहाँ पर भी पैटी कैश आएगा लेकिन वहाँ दूसरे तरीके से आएगा कि अब इदर आ जाते हैं नो और छे पंद्रह हजार एक सो यह यह ना पंद्रह और तैस पैंतालिस कि अब फटाफट टोटल करके प्रॉफिट बता तो कि अधर का बताना पंद्रह यह टोटल कि माइनस कर दो कि अरे भाई फटाफट माइनस करो फूर्ति दिखाओ आप क्या देख रहे हैं फोन में कौन सी कहान यह गई कैल्कुलेटर अभी तक तो एक जवाब नहीं आया आए आपका कौन से कैल्कुलेटर है और कैल्कुलेटर फोन में किस ने बोला चलाने के लिए आंसर चेक कर लें किताब में अगर यह आ रहे तो ठीक नहीं तो दुबारा आपको यह करना हुगा तो इसमें डेटर अकाउंट मैंने नहीं बनाया लेकिन इतनी सारी जानकारी थी जिसे मैंने छोड़ दिया किसी को लगता है सर यह डेटर में जाना चाहिए आप एक वार को जब करेंगे ने दुबारा तो डेटर अकाउंट बना लेना कोई फरक नहीं पड़ता उसके इंदर उसमें क्रेडिट से निकल जाएगा टू साइड में और कुछ भी नहीं निकलेगा क्लियर एक और सवाल देखें कि चलिए गौतम ने भी जवाब दे दिया आए आगे एक और कुछ न आए बोट पर दियान दिजिए बोट पर एक और कुछ नहीं हमारे सामने कहता है एक लिमिटेड इन्वाइस गुड्स ब्रांच को करता है बेस्ट बेंगौल है दा ब्रांच सेल गुड्स क्रेडिट एड़ेलेस कैश फ्रॉम दा फॉलविंग द लेटेड टू दा कौलकाता ब्रांच पर फेर दा ब्रांच अकाउंट असर्टेन दा प्रॉफिट और लॉस ऑफ दा ब्रांच यहीं हम निकालना सीख्ट हैं कहता है गुड्स रिसीफ फ्रॉम एबीसी लिमिटेड एड़ ऑफिस है तो गुड्स सेंट भी बोल सकते है और बात वही आ गई गुड्स रिटन टू एबीसी लिमिटेड तो एड़ एच्च चैस दे रखा है यहां पर दे रखा है अलाउंस इस टू कस्टमर और अलाउंस इस टू कस्टमर मैंने आपको बताया था अलाउंस किसको बोलते हैं याद है कुछ मैंने बोला था न Congress नाम से भी जानते हैं तो यहां पर आगया क्णिप टो कस्टमर तो एक तरीकन और रेंटर और इस तरीके से डिसको 可以Jack यानि डेटर का आपका बैलेंस दे रखा या नहीं दे रखा सर नहीं दे रखा तो आपको बनाना पड़ेगा डेटर अकाउंट क्या यह सवाल आपसे हो जाएगा तो मैं इससे एक एडवांस कुश्चन करूं आपको एक बार देख लीजिए यह सवाल हो जाएगा तो ठीक नहीं तो इसके एडवांस लेके चलूँगा सर फुल कुश्चन हाँ अभी अगला थर्ड करूँगा ना जिसमें सारे अकाउंट बन जाएंगे और एक्स्ट्रा अकाउंट भी बनेंगे हो जाएगा यह हां जी जो इतने बच्चे लाइव में है पटा पट बता दे हो जाएगा नहीं होगा हो जाएगा क्लियर अगले सवाल पर चले इसमें कुछ नहीं करना फिल करना एक डेटर अकाउंट भी बनाना है जो नए नए नाम थे वो मैंने आपको समझा दिए कहां क बाला हुआ है देख रह ra है यहां पर क्लोजिंग बैलेंस के आगे कुश्षैनमार क्श्षैनमार कं सट खूर क कॉश्षैनमार को पाल लगा हुआ है इसका मतलब यह सारे अकाउंट बनाने पढ़ेंगे क्लोजिंग बैलेंस जब दे देता है तो हमारी टैंशन थोड़ी सी लेकिन आप closing balance इनका है ही नहीं आपके पास आपको कहीं न कहीं से तो निकालना पड़ेगा तो closing balance बनाने के लिए या तो सीधा minus करके पता कर सकते हैं और अगर transaction ज्यादा हुआ तो उस situation में क्या करेंगे हम बड़ी सीरी सी बात है account बना लेंगे चलिए आईए करते हैं question start question number three आपके किताब का एक बना लेते हैं branch account एक बना दूँ जगे देख रहा है क्योंकि कुछ अकाउंट ना देखो एक डेटर अकाउंट में हो सकता मैं बना दूँ जगे देख रहा है क्योंकि question भी तो दिखाना है ना आपको और जो होगा छोटा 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 मैं roughly account बनाऊंगा आइडिया मिल जाएगा वैसे एक डेटर ही बनना है और कोई बनना नहीं है मेरे हिसाब से बाकि देखते हैं क्या होता है एक तो अगला page इस्तमाल करेंगे और क्या क्याता है from the following transaction related to लखनव ब्रांच प्रिपेर ब्रांच अकाउंट इन दा मुंबई office all expense paid by the branch as per agreement of head office यह क्या बोल दिया इसने कि जितने भी खर्चे हैं वो कौन पे करेगा ब्रांच देखिए पहले क्या था था सारे खर्चे कोन paid कर रहा था अब सारे खर्चे कोन करेगा अब मानलो मेरे पास 5 लाग की जाए और दिन का खर्चा होगिया 25,000 तो मैं 5 लाग में चलिए सबसे पहले दे रखा है ओपनिंग स्टॉक आपका दे रखा है 378 तो मैं लिख लेता हूं यहाँ पर कि टूब ओपनिंग बेल लेंज कि यहाँ पर स्टॉक है सर कितने का है 378 आराम से करेंगे इस कुश्चन से मान के चलो पूरा पार्ट कॉंसेप्ट खतम हो जाता एक तरीके से डेटर कितने का एक पैंतेस पांसो इसके बाद प्रसनल कंप्यूटर कितने का पैंतालेस इसके बाद देखा जाए तो ब्रांच बैंक कितने रुपए नो हजार छेसो पचास यह तो मैं सिर्फ देखो सिंपल कर रहा हूँ चलिए आगे कहता है ट्रांजेक्शन डूरिंग दा इयर गुड्स ट्रांसफर टू ब्रांच यानि हमेसर समान बेचने के लिए समान मिल गया है तो मैं क्या लिखूँगा ट्रू गोड्स गोड्स क्या लिखे हैं सेंट कितने का सात लाक वह यह पहले एक बात समझो क्योंकि यह गुट्स तेट यहां क्यों लिखा है समझ में आ रहा है ना क्योंकि यह अकाउंट किसका बन रहा है ब्रांच का लेकिन बना कौन रहा है एड ऑफिस तो भी यह समान भेजी रहा है इसलिए वह गुट्स सेंट लिखता है ठीक है ना चलिए आगे देखते हैं गुट्स सेंट के बाद आगे फटा-फट देखें गुट्स ट्रांसफर भी यू ऐसर बयद आजो ने स्टू फॉसीर देखें कि यह किद्स इंट जीमिन ऩर खेंका देगे इक रहा है इसका मतलब सरकी बैंक अरे बनाना बड़ेगा मिश्क करशिकाय है उसके मतलब फार्शें के मिनिवाम बनादाव का ये इसके ठीक है सबसे पहले टू बैलेंस बीडी मैं बहुत रफली यूज कर रहा हूँ आपको पता होना चाहिए बैंक अकाउंट कैसे बनता है एसेट से बताया था इस साइट से गट जाएगा बैंक अकाउंट का बैलेंस कितना है सर 9 6 50 और इधर क्या जाएगा बाइब प्रैइलेंस कि अ जी कहा करेंगे कोई बात नहीं जैसा कितना है एक लाक सेप्रसमंज में आ आगे कहता है तो यह तो डेंटर की बात कर रहा है तो डेंटर भी निकालना इंपड़ेगा तो डेंटर भी एकमट बनाई लो तो डेटर अकाउंट के लिए मैं यहां इस्तमाल कर लेता हूं यह थोड़ा बड़ा बन जाता है न तो देखो कन्फ्यूजन तो नहीं होगा ना आपको मुझे सरफ मेरी मजबूरी है कि मैं आपको कुश्चन दिखा पाऊं इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूं कि नहीं तो जगह तो है कुश्चन हटाना पड़ेगा बट अरे कि कुश्चन ही अट रहे हैं तो कि चलिए डेटर का सबसे पहले डेटर का उपनिंग वैलेंस है वो तो लिखी लेते हैं कि टू बैलेंस बीडी कितने रुपय हैं उपनिंग एक लाख 35,500 ठीक है अब कहता है कि क्या कह रहा था जो मैंने यहां लिखा कैस और क्रेडिट सेल्स तो क्रेडिट सेल्स यहां है कितने का कर दिया क्रेडिट सेल्स आठ लाग पच्चेस अजार ट्रेडिट सेल आगे कहता है रिटन सेल्स रिटन बाई सेलिंग प्राइस तो सेल्स रिटन कौन करता है डेटर करता है भाई बाई रिटन कितने रुपे का इस रिटन में और इस रिटन में डिफरेंस पता है न ये ग्राहक कर रहा है और ये ब्रांची हेड आफिस को कर दे रहा है दोनों में फरक है ठीक है न चलिए सर ये भी हो गया इसके बाद चेक रिसीव फ्रॉम कस्टमर कस्टमर से पैसा मिला तो बाई बैंक यहां पे आ जाएगा कितना पैसा मिला आठ लाक पैंतालिस हजार और सर ये पैसा मैं हेड आफिस को नहीं दूँगा मैं अपने पास जमा करूँगा तो यहां पे डेटर आ जाएगा और आठ लाक समझ में आ रहा है ठीक है न चलिए सर आगे देखतें डिसकाउंट अलाउट बो को न बताएगा कहां जाएगा डिसकाउंट का लग लाओ डेटर अकाउंट में भाई डीसकाउंट और चाउंट कितने का है एगशन वादू इट 93 दो चसत्प कि तने रुपे French हगे इगरीड अमाउंट ट्रांश्फर्ड फ्रॉम ब्रांच अकाउंट आठ लाख पिच्चानवे हजार कहता है भाईया एक साथ हमने पैसा हैड़ ऑफिस को दे ही दिया कितना पैसा दिया है एड़ ऑफिस को शब्दों पर यह कहता है एग्रिगेट का मतलब टोटल अमाउंट ट्रांशफर फॉम ब्रांच बेंक यानि ब्रांच बेंक से ट्रांशफर कहां हुआ हैड़ ऑफिस में है एड़ ऑफिस में से जब भी पैसा आएगा यहां लिखेंगे बाई रेमिटन्स और कितना है अशर बैंक से? आठ लाग पे चानवे अजार अब एक बात बताईए क्या मेरा बैंक अकाउंट खाली नहीं हुआ होगा? जब भेजा मैंने हेड अफिस तो बैंक अकाउंट खाली हुआ होगा तो बैंक में किदर जाएगा? बाइ एचो समझ रहे हो? समझ में आ रहा है? अभी तो खर्चा डालेंगे हैं अभी कहां खता है? बंद कहां किया है? अभी तो चल रहा है बीच में? यहां तक सही चल रहा है? है आगे चलिए देखें बुक के अंदर बड़े सारे अकाउंट बनाते हैं तो भुक के सोलूइशन पर नहीं जाते हैं हमें जितना समझ में आता है उतना हम करते हैं और वो सारत सही रहता है इसा नहीं कि गलत हो ठीक है वो चोटे-छोटे-छोटे-छोटे पुइंट्स के भ कुछ कहीं भी निए वोला हूआ कि आप इय काउंट बनाओ ये अकाउंट बनाओ येकंट बनाओ नहीं बोला वह है करने साथ grand का मतलब रेंट इक अदर आएक बिनर अब एक बताना मुझे क्या मैं यहां भी रेंट लिख दूँ नहीं क्योंकि ब्रांच ने जब दे दिया तो पैसे काट के तो भीज रहा है तो यहां क्यों लिखेंगे इसके बाद वेजिस कोई बात ने सर वेजिस कितने 45,000 कोई बात ने चलने दो दिख जाएगा वेजिस के बाद कहा है जर्नल एक्सपेंस 45,000 है अच्छा साथ 630 है डिलीट करो इसे बाइज जर्नल एक्सपेंस कि 7,000 है इसमें से हटा दूँआ साफ दिखेगा अब चिंता मत करो जब मेरा कुशन पढ़ावा हो जाएगा तो सवाल को मैं साइड में कर दूँआ इसके बाद transaction at head office on behalf of branch head office कहता है ये खर्चे मैंने किये है कहता है transaction at head office on the behalf of branch कहने का मतलब क्या है ये खर्चे मैंने किये है और ये कौन बोल रहा है head office तो भाई तू जितने भी head office खर्चा करेगा मैं सब लिख दूँआ यहां पर यही है न कहानी तो सिखा तो यही है अब क्या कहता है goods transfer by branch as per above तो पताइए भाई अगर goods transfer की बात चल रही है तो head office ही देगा और कहीं से तो मांग नहीं सकते हैं आगे कहता है goods return from branch head office कोई किया तो भाई यह सुनी सुनाई बाते कर रहा है एक वड कहता है cash receive from branch उपर जो given है cash receive from branch यही तो था लिख तो दिया और कितनी बार बताएगा यह salary branch staff ओ इसका मतलब यह salary वाला खर्चा head office ने दिया है तो क्या इसे हम यहां लिखें तो कहां लिखें expense में आ जाएगा two salary सबसे बड़ा catch यह था एक लाख बावन हजार पांसो समझ में आई बात आपको सब कुछ पढ़ लिया question को side कर दिया जाए side करें चोटा कर दें लेकिन question के उपर यह भी तो है कोई बात ने कोशिस करते हैं अब देखिए यहां पर हमें क्या चाहिए by closing और closing किसका चाहिए एक stock का चाहिए sir और किसका चाहिए debtor का चाहिए sir और किसका चाहिए computer का चाहिए sir और किसका चाहिए bank का चाहिए sir सबसे पहले stock का closing क्या सवाल में एक दे रखा था क्या stock का closing सवाल में दे रखा है आप चेक कर ये नहीं दे रखा ये क्या है कि इस टॉक दे रखा है 270 जलो दुबारा दिखा दे है दे रखा आ है है दो सत्तर है अ क्या कंप्यूटर का दे रखा थे कुस्चन मार्क बोल रहा है पहिए यां पर बता दो क्या करा हमने कहता है प्रॉवाइड डप्रीशेशन ट्विंटी परसेंट अन कंप्यूटर इसका मतलब सर कंप्यूटर था हमारा 45 का 20 परसेंट डप्रीशेशन लगाओ गे तो कितना लगेगा नो हजार तो बचेगा कितना 45 में से नो गए तो किसी को इसमें डाउट है तो यह मैंने कर दिया यहां पर 45,000 इन्टू 20 परसेंट डेट इस नो हजार और यह माइनस हो गया 45,000 से जो कि बच गया हमारा 26,000 यहीं साथ के साथ मैंने कर गे सब्सक्राइब अब कौन से काल्कुलेशन कर रहे हैं जाए इसार इस तो अब ने करो अब तो अब यह जाए चलिए आगे देखते हैं समझदार कोई सारा काफी अब एक बावन आ गया इसके बाद सर यहाँ पे मुझे बैंक का बैलेंस चाहिए और डेटर का बैलेंस चाहिए डेटर वहाँ से निकल सकता और बैंक चलिए बैंक करिए फटा फट टोटल 96 फाइव फिफ्टी एक लाख चपन अजार आठ लाख पैंतालिस अजार दस लाख दस लाख दस अजार छेसो पचास गलत है क्या आएगा फिर भाई लाइब वाले बच्चे भी बता दो सेलरी बैंक अकाउंट में क्यों नहीं आया समीर सेलरी का जो खर्चा है वो पता है किस ने किया वो ब्रांच ने नहीं किया है एड आफिस ने किया हैड आफिस ने किया तो हैड आफिस ने किया इसलिए आए ठीक है न वहाँ पर माइनस करिए साथ हजार अब डेटर में से निकालिए डेटर में से निकालिए डेटर का टोटल मेरा कैलकुलेटर नहीं है डेटर का टोटल सीडी यह गलत है एपिच्यासी वाला हट गया चलो बतो भाई एक लाग दो हजार चार सो पचासी है ना अब फटा फट से टोटल करके क्या निकाल दो टू प्रॉफिट खतम इससे बड़ा कोश्चन इस वाले में नहीं आ सकता सिंपल वाले में देखो लास में लिखा है रिवीजन ओली बच्चे ज़्यादा इसको सीरियस ना ले सरफ रिवीजन करें तो मैंने तो पूरा ही कोश्चन करवा दिया इसको कुछ था भी नहीं ऐसा प्रेले इसका टोटल अब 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 इस आधा दिया भाइद दूसरा भी बता दो गौतम और अब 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 यह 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 दस ब्यासी गलत है अब यह अब वो तो लगा रहे हैं इसने जैसे गलत बोला में मिटाना चालू करते हैं माइनस करिए हो सकता है यह ज्यादा हो तो लिख तो दिया इधर का टोटली तो इधर लिखा है हाँ दो सतर ही है चार लाग तो नहीं आएगा भी है दस में से साथ लाग तो ऐसे ही माइनस हो गया चेक करिए क्या यह बुक का अंसर क्या चेक करो भई दस लाख दस हजार छेसो पचास वही बच्चे तो यह कुछ और बता रहे हैं नहीं यह पुराने इवता रहे हैं उनका रहने दो रहने दो कि यह आठ दो दस ग्यारा सही बोल रहे हैं यह आठ तो यह हो गया दो दस तो यह हो गया एक लाख यह भी है देखो आपको न परोना वाइरस से अभी तक आप निकले नहीं हो जमा घटा नहीं आ रहा बताओ कितना है देदो क्याल्कुलेटर देदो मेरे को अरे इसको निकक तेरा पच्चिस चार सु सत्तर कि माइनस कि वाई यह कैल्गुलेटर ना थोड़ा हैंडी कैप इसको देख लो आप कि एक लाग सत्तावन अजार एक्सवस्थी चेक करिए लो इनफेक्ट लॉस आ रहा है कि एक लाग सत्तावन अजार एक्सवस्थी चेक कि इसका टोटल यह वाला लेंगे अब हम देख लीजिए यह आगया चौदा लाग यह लिजिए इसका भी आंसर ड़न यह लो यह कैलकुलेटर एक्जाम में दोका दे सकता है आपको देखो यहां लाइव वाले बच्चे ही बता रहे हैं कि दूसरी साइड जाद है आप आफ लाइन वाले नहीं बता पा रहे हो चल यह ठीक है समझ में आया कोशन था असान यह लेकिन आप यह ध्यान दीजिए कि क्या क्या रिक्वायर्मेंट है उसके हिसाब से हमें अकाउंट बनाना आ बुक में तो कंप्यूटर अकाउंट भी बना दिया होगा जरूरत नहीं था हम डारिक्क कर सकते तो कर सकते ठीक है बैंक अकांट बनाना जरूरी था क्युक्कि इसके अंदर आइटम ज्राद अप मनाना जरूरी क्यूकि इसके इंदर इनफोर्मिशन ज्लाद है तो तो एकुरेसी का चांसें बढ़ जाएंगे इसके बाद अब देखा जाए तो इस टॉक का बैलेंस नहीं देगा तो एक टोड़ का अकाउंन्ट भी बना लेंगे या निदि जिसका सीडी में बूला था कि आपका खर्चा कोन पेड कर रहा है ब्रांच जब कभी भी ब्रांच पेंगा तो अपने बैंक में से रेमिटिंस में से क्या करेगा माइनस करता जाएगा बैंक में से और ये वाला खर्चा specially last में question ने क्या कहा था कि भाईया head office कह रहा है कि मैं pay करूँगा इसका खर्चा आपको pay करने की कोई अवशक्ता नहीं है तो यहाँ पे आपका जो 152 था मैंने वो यहाँ पे दिखा दिया और इस तरीके से हमारा answer आगया किसी को कोई दिक्कत कोई परिशानी है तो बता दीजिए अगर बताईए तो पहला अगर हम देखें हमने कहां से start किया था इसमें क्या-क्या सीख रहे थे हम इसमें हम सीख क्या रहे थे सर हम branch account सीख रहे हैं यह सब तो लेवस का पार्टी नहीं है थीओरी आ सकता है what is the difference between the Indian branch and foreign branch what is the difference between the dependent branch independent branch सारे थीओरी आपके book में given है ठीक है न तो थीओरी का पंदर तारिक के बाद एक ही बार में सारे थीओरी फटा-फट से एक से घंटे में निप्टा दूगा मैं मैं बताता जाओंगा इस थीओरी में यह लिखना याद करना आपके जिम्मेदारी रहेगी वह पूरी के पूरी ठीक है अब dependent branch के अंदर डेटर सिस्टम है डेटर सिस्टम और डेटर सिस्टम और स्टॉक डेटर अब डेटर सिस्टम के अंदर भी दो है एक है हमारा simple जिसे आई-पी प्राइज सर आई-पी प्राइज अभी हमने किया ही नहीं है आई-पी प्राइज अभी हमने किया नहीं है हमने सिर्फ कौन से वाला खतम कर लिया और मैं अगेन कहूंगा जो इसमें assignment practical problem है आप करिए बहुत अच्छी बात है लेकिन उसके अंदर answer में काफी सारे error है तो उस error को ध्यान में रखे ऐसा नहीं कि पूरे दिन आप एक ही question के पीछे निकाल दो कि मेरा answer क्यों नहीं आ रहा क्यों नहीं आ रहा और क्यों नहीं आ रहा है बड़ी सीधी सी बात है हमने concept समझा और पिछले 10 सालों के सवाल कर लिए जो डियू में आए हुए हैं और उस सवाल को कर लेते हैं तो वही रहता है बात होगे सर पिछले 10 साल तो paper ही नहीं हुआ हम तो पहली बार आ रहे हैं तो सर स्लेबस बदलने का मतलब क्या है यह सर्फ स्लेबस बदलना सिर्फ बच्चों के मन का भ्रहम होता है हम जैसे teacher के लिए स्लेबस नहीं बताता है पिछले साल भी final account पढ़ाए था अब भी पढ़ा रहे हैं तो जो final account के pattern चलते आ रहे हैं स्टार्टिंग से वैसे ही pattern अब भी संदलने का मतलब या new introduce का मतलब होता है कि subject वही रह जाते हैं सब्जेक्ट जो है जैसे accounts है तो accounts में जो changes करना होता है चैप्टर यह तो डिलीट किया जा सकता है या चैप्टर को extra किया जा सकता है तो जो चैप्टर continuously में है उसका trending question तो वही रहने वाला है जो पिछला था हमा करता नहीं है मैं साफ साफ बोल हुआ क्यों सर उसकी practice क्यों ना करें क्योंकि वह question जो थे जो कोविड में आई हुए थे वह open book था open book में examiner का main motive यह होता था इतना मुस्किल question बना दोना कि यह बच्चे नकल मारके ना लिख पाए ठीक है ना तो वह question कई वार ऐसे भी थे जो कि c.a. level के उन्हें ने बना बना के डालें open book examination में 2020 और 2021 का जो सेशन गया होगा या 20-21 में तो उसको छोड़कर बाकी आप examination के question के practice करना है यह नहीं कि किसी दोस्ते मारा पिछली बार सर open book का मिल गया question उसको करने बैठे पता चला कुछ होई नहीं रहा हमसे हमें कुछ आता ही नहीं है तो वह नहीं वह उनका paper वाक्य में क्या था बहुत टफ आया था तो उस पे नहीं जाना है आपको सिर्फ regular normal paper को solve कर अब जिसको नोट करना है फटा-फट से नोट करिए यह सवाल नोट करना है भाई नोट करना है और बाकि लाइव वाले बच्चों को PDF अभी मिल जाएगा और आप PDF से नोट कर लेंगे और वीडियो भी थोड़ी दिर में आ जाएगा तो मिलते हैं next class next class का intimation में शाम तक announcement मे में डाल दूगा कि कितने बज़े होगा और कली होगा next class भी अपका कर लिए चलिए स्टूडेंट करते हैं हमने क्या क्या कर लिया था सर हमने कर लिया था ब्रांच अकाउंट ब्रांच अकाउंट में हमारा इंडियन ब्रांच और इंडियन ब्रांच के साथ dependent और dependent के अंदर भी हमारा at cost price वाला finished हो चुका है at cost price वाला finished हो चुका है अब हम बात करेंगे इस से आगे की कहानी है छेक है clear है voice ठीक है ok अब बात करेंगे इस से आगे की कहानी अब हम करने वाले है sir हम करने वाले है ब्रांच अकाउंट ब्रांच अकाउंट और वो भी at IP प्राइस at IP प्राइस at IP प्राइस अच्छा sir जी हाँ sir ये होता क्या है IP प्राइस सबसे पहले कुछ शब्द है उसको clear कर देते हैं invoice price या फिर सेलिंग प्राइस या फिर हम ऐसे लिखने हैं हम सेलिंग प्राइस को सेलिंग प्राइस को ही कहते हैं हम invoice price या फिर आप कहलो IP इसके ब्रैकिट में लिख देते हैं या फिर कहलो loaded price जो ये शब्द है ना कई बार आपको इस से पहला पढ़ने वाला है तो इसलिए मैंने इन शब्दों का इस्तमाल यहीं पे कर लिया IP का मिनिंग यानि सर बड़ी बेसिक सी चीज है अगर हम बात करते हैं सर किसकी invoice price की यानि IP price की तो वो कुछ भी नहीं है nothing it is sales उसे selling price कहते हैं जैसे मान लेते हैं example मैं कुछ example लोगा बताते जाएएगा अगर मैं 10 रुपे का समान खरीदता हूँ मेरा cost है 10 रुपे का अगर उसे मैं sale करता हूँ कितना 12 रुपे में तो मेरा जो IP price होगा न वो IP price मेरा होगा 12 रुपे ठीक है न 10 रुपे का समान को मैं 2 रुपे के profit पर जवाब दीजिएगा मुझे 10 रुपे के समान को मैं 2 रुपे के profit पर बेच अगर 2 रुपे के profit पर बेचे तो बो रुपे भेचने का मतलब यह होगा वारी रुपेşekkür अधि IP price, यानि IP price is nothing, IP price क्या है sir, IP price स्रिफ और स्रिफ हमारा है, हमारा क्या है sir, IP price, selling price, IP price हमारा क्या है sir, selling price है, correct, clear है, तो IP price क्या होता है, स्रिफ selling price होता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, चलिए sir, यानि सर एक बात तो clear हो गई कि IP price मतलब selling price है अब मैं एक छोटी सी बात करूँगा एक मैं आपके सामने एक account बनाने जा रहा हूँ अब ध्यान देजिएगा इस account को एक account बनाने जा रहा हूँ ये मैंने आपके सामने account बनाया माल लेते हैं मैं एक trading account बना रहा हूँ जो कि अभी हाल फिलाल में आपने किया है तो trading account बना रहा हूँ trading account बना रहा हूँ trading account में देखा जए तो सबसे पहले हमने क्या लिखा मैं एक छीज बताता हूँ आपको मैंने समान goods purchase किया goods purchase किया 5000 रुपए का इसके उपर profit मैं रखूँगा 2,000 रुपए और इसको मैं sales करने वाला हूँ 7,000 पे 7,000 पे ठीक है तो मैंने sales, by side में sales लिखा by side में sales लिखा 7,000 रुपए का ठीक है और मान लो मान लो branch और एक है हमारा head office head office क्या सारी बाते branch को बताएगा क्या head office ये बताएगा कि मैं 10 का समान 12 रुपए में बेच रहा हूँ क्या head office बताएगा कि आपको मैं इतने का समान इतने में बेच रहा हूँ तो कई बार head office नहीं बताता जब head office नहीं बताता कि इतने रुपे का समान हम इतने रुपे में बेच रहे हैं जब head office नहीं बताता तो ऐसे situation में branch को जो इसने good send किया मान लेतने हैं इसने branch को send किया 7000 रुपे का तो good send जो होता है वो तो इधर ही लिखेंगे यानि एक तरीके से जो purchase कहलो या फिर कहलो good send तो वो तो इधर ही लिखेंगे कितना लिखेंगे 7000 और बेच भी दिया कितने का 7000 मेरा सवाल ये है कि आप मुझे यहां से निकाल के बता दिजिए सर क्या निकाल के बताईए आप profit निकाल के दिखाईए तो net profit आपका आएगा सुनने जीरो आएगा सर net profit क्या आएगा जीरो आएगा इसका मतलब सर अगर हम बात कर रहे हैं कि अगर कोई भी चीज अगर आपका selling price पे हो दोनों side अगर कोई चीज selling price पे होगी तो ऐसे situation में profit निकालना मुश्किल है ऐसे situation में क्या profit निकालना मुश्किल है तो क्या किया जाए सर? क्या किया जाए सर? क्या किया जाए? एक इसका तरीका है मैंने तरीका निकाला है एक हम क्यों ना इसके अंदर से जो profit 2000 है उसे हटा दे तो एक तो तरीका यहां है कि less कर दो भी यहां से profit जो इसके इंदर जोड़ा है 2000, तो ये बनेगा सर हमारा 5000, अब टोटल करेंगे तो 2000 रुपे हमारा profit निकलेगा, लेकिन ये तरीका अच्छा नहीं है, इसका एक और तोड़ निकाला है, एक और तोड़ निकाला है, सर क्या तोड़ है इसका, इस पे जो profit है उसका profit को buy side में लि yeahThe Loading किया होता है sirLoading होता है हमारा rade zare l coating होता है जिसमें हमारा profit included होता सुअ कंदि को ही लूडिंग क्या होता है sirओ profit को ही लूडिंग कहते है तो बड़ी सीथी सी बात है हमारा profit is equal to इसको हम क्या कहेंगे loading कहेंगे और साथ के साथ इसको एक और नाम से जाना जायेगा सर एक और शबद आपके लीए आरहे है new शबद एक और शबद कौन सा लेके आओगे सर आप एक और शबद लेके आएंगे हम क्या हम लेके आएंगे एक और शब्द जिसका नाम है रिजर्व रिजर्व जिसका नाम है रिजर्व भाई इतना लेट क्यों आए हैं बच्चे नई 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 मैं थोड़ी वही सुबह साथ बुझे के क्लास है मैं तो डेली लेता हूँ सुबह साथ मैं दुबारे से फटा फट से क्विकली समझा देता हूँ यह बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ब्रांच का एक बार दुबारे रिमाइंड करा देता हूँ एक बात और भी मैं क्लियर कर दूँ जिन बच्चों का यह टॉपिक रह जाएगा वो रह जाएगा हाँ सुबह ही रखो तो सर ट्रेडिंग अकाउट मेरा कहना समझिए आप कि हम कर रहे हैं ब्रांच अकाउट एट आईपी प्राइस सर वाट इस दा आईपी प्राइस आईपी प्राइस होता है सेलिंग प्राइस इस इकल टू इनवोईज प्राइस और इनवोईज प्राइस को ही शॉट फánh में क्या बोल दिया गया है आईपी प्राइस तो सेलिंग प्राइस is इकल टू आईपी प्राइस और उसको लोडिड प्राइस भी बोलते हैं उसे कौन सा प्राइस बोलते हैं जैसे कि मैं एक्जामपल ले रहा था मैं कि 10 रुपे वाला अभी अभी बच्चे आए हैं थोड़ा लेट तो मैं दुबारा बता देता हूं जैसे 10 रुपे वाला समान अगर मैं 12 रुपे में बेचता हूं तो जो 10 रुपे है इसे बोलेंगे Com frost price और जो 12 रुपे हैं इसे बोलेंगे हम ईप प्रैस का फंडा क्लियर्ए कि आईप प्रैस क्या होता है आप बिल्कुल दिमाग से अपने मन में एकदम से असा ना ले ले कि IP प्राइस का कुछ होने वाला है सर ना सर ना IP प्राइस का कुछ भी असा नहीं होगा IP प्राइस का मतलब सेलिंग प्राइस को ही थोड़ा सा नाम मोडरनाइस कर दिया गया उसको क्या बोला गया आई पी प्राइस अब कहानी यहां से देखिये स्टार्ट होता है हमें सारी चीज़ आई पी पे देजी जाए जैसे मैंने कहा कि मैंने एक समान खरीदा पांच हजार का और उसके अंदर प्रॉफिट जोड़ा दो हजार का तो मुझे कितने का पढ़ गया सर साथ हजार रुपए का हेड ऑफिस कभी भी ब्रांच को ये बात नहीं बताता के मैं तुम्हें इतने रुपए का समान इतने में भेज रहा हूँ वो तो बोलता है ले जा भाई समान बेच और पैसे साम को लाके दे दे तो इस सिचुएशन में मान लेतने एक मैंने ट्रेडिंग अकाउंट बनाया रफली वैसे ट्रेडिंग है ने मैंने रफली ट्रेडिंग बना दिया तो सेल्स कितना एसर सेल्स कितना एसर यहां पे sales 7000 है अगर sales 7000 है और purchase को भी मुझे पता ही नहीं है तो मैंने purchase या good sent भी मैं 7000 रखो तो मेरा profit क्या आ गया 0 तो यह तो बड़ी समस्या हो गई कि branch का तो कभी profit निकले गई नहीं अगर head of selling price पर सारी चीज़े भेज रहे है तो तो ऐसे situation में जितना profit का part है ना उसके दूसरे side अगर लिख दें यानी हम loading के नाम से लिख दें इसको loading के नाम से कितना profit है 2000 तो that is 9000 आएगा 9000 आएगा अब आप देखोगे आपका profit कितना आ गया 2000 तो हमें क्या करना है loading का मतलब क्या है loading का मतलब profit और profit को क्या बोलते है loading, loading के अलाबा हम एक reserve के नाम से भी जानते हैं उसको reserve, तो जब भी किसी चीज़ पे sales के अलाबा sales के अलाबा किसी चीज़ पे अगर profit included होगा तो उसके profit को हटाना है हटाने के लिए जितना part profit का जुड़ा हुआ है उसके buy side में रख देना है माने लो मैंने लिखा यहाँ opening stock मैंने लिखा यहाँ opening stock और opening stock मैंने लिखा 4000 और मैं आपको एक बात बता दूँ कि इसके अंदर 1000 रुपे क्या जुड़ा हुआ है हमारा profit जुड़ा हुआ हुआ है तो opening stock जो है यह किस पे है IP पे है अगर IP पे opening stock है तो मतलब opening stock किस price पे है selling price पे है तो selling price अगर इधर भी रखो तो फिर हमारा profit तो निकलेगा ही नी तो इस situation में इसका फिर से क्या निकालना पड़ेगा क्या निकालना पड़ेगा इसका निकालना पड़ेगा loading और loading कितना आएगा 1000 रुपे माने लो closing stock closing stock हमारा 6000 रुपे है और ये भी IP पे है और अगर माने लेते हैं इसके अंदर 500 रुपे का profit included है तो फिर गलत हो जाएगा अब इस closing stock का loading हमें इधर निकालना पड़ेगा तो loading कितना आएगा इधर 500 रुपे तो आपको funda clear हो रहा है कि हमें उस कुछ ऐसे item है जिसके loading को हमें इधर करना होगा या फिर इधर करना होगा ये possibility हो सकता है तो sir loading क्यों निकाल रहे हैं ताकि हम actual क्योंकि किसी भी account के अंदर sales अकेला राजा होता है बाकि सब कौन से प्राइस पर होता है cost price पर सिर्फ ये रहेगा किस price पर selling price पर बाकि सब किस पर रहने वाला है cost price पर अगर बाकि सब ही को भी मैंने sales price पर कर दिया तो निकलेगा इनी कुछ तो cut pit के क्या आजाएगा हमारा zero आजाएगा त्यान रहे तो हमें loading price थोड़ा बहुत समझ में आगिया सर अब मुद्दे की बात सर किस किस पर loading price होगा ये बता दीजिए किस किस पर loading price होगा ये बता दीजिए तो मैं simple सी बात कहता हूँ loading जो निकाला जाएगा जो loading निकाला जाएगा और loading को थोड़ा सा हम reserve भी बोल सकते हैं जो निकाला जाएगा किस किस पर होगा number one करेAG dopo दीजिए लॉँग एर्टे लोगाट धर भी सतीं ठीक KRU. मुद्ट crear ख inve और क जो धू रॉट voilà, तो प्रवड़ा है dat लो च to्याम होगा भी वेताएगा जाएभारा मैं hoिता जन जो भी बाम है उ खर टीजिए है व्याह बाता है झाल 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 इन सभी चीजों के आने के बाद चलो ठीक है बता जेते हैं तो मैंने क्या बताएं सर जो लोडिंग निकाला जाएगा ना वो लोडिंग किसके उपर निकाला जाएगा नमबर वन लोडिंग निकाला जाएगा हमारा इसे मैं हटा के लिख देता हूँ फिर से हटा के लिख देते हैं थोड़ा voice के दिक्कत आ गई थी कोई बात नहीं जो loading निकाला जाएगा number one निकाला जाएगा good sent के उपर sir number two किस पे निकाला जाएगा opening opening stock के उपर sir number three किस पे निकाला जाएगा closing stock के उपर closing stock के उपर क्योंकि ये सारे आपके IP पे given होंगे और loading तभी निकलेगा जब question के दे ये किस पे है ये IP पे है तभी निकलेगा और number four आपका क्या है sir number four हमारा है return return to head office return to head office इसके बाद इसको एक account में fill करते है account वही branch account रहेगा जैसे कि हमारा पहले branch account था वही branch account रहने वाला है तो branch account में मैंने सबसे पहले क्या लिख लिया sir सबसे पहले लिख लिया opening balance opening balance में opening stock और bracket में मैंने लिखा IP इसके बाद debtor और furniture जो normally हम लिखते आये थे वही लिखा हमने इसके बाद good sent good sent के भी देखो bracket में मैंने लिखा हुआ IP इसका मतलब sir ये किस पे है loaded price पे है इसके बाद आगे देखा जाए तो expense meet by head office क्या क्या salary, rent, journal expense, other expense ये सारा क्या है salary meet by आपका किस के दौरा echo के दौरा अब मैंने क्या समझाया कई बार ऐसा हो सकता है sir sir कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको na good sent good sent सारे चीज़े IP पे दे रखा और good sent दे दे आपको 5000 रुपे और वो किस पे दे दे sir cost पे और आपको बता दे इसके उपर जो loading है उसके उपर जो loading है loading 1000 का है तो आपने यहां 5000 नहीं लिखना आपने यहां कितना लिखना है 6000 बना के लिखना है उसके बाद इसका 1000 रुपे loading इस side में आपने लिख देना है समझ में आ रहे हैं हां तक ठीक है buy side में अब क्या जाएगा sir remittance remittance buy side में आ जाएगा हमारा remittance आ जाएगा sir buy side में अगर remittance की बात करें तो क्या क्या आएगा cash sales नगद में जो बीचा और collection किस से collection from debtor collection from debtor समझ रहे हैं तक यह तो हो गया हमारा यह इसके बाद sir इसके बाद और क्या रहेगा buy side में आ जाएगा आपका return return to HO और यह भी किस पे रहने वाला है IP पे रहेगा और फिर इधर आ जाएगा buy by closing closing balance by closing इसको नब balance CD भी लिख सकते हो आप किसका हो जाएगा sir सबसे पहले stock रहेगा stock IP पे debtor debtor के बाद furniture सर इसके अंदर ना दो चीज़े और एक्स्ट्रा एड़ करने वाला हो में क्या दो चीज़े एक्स्ट्रा जो पिछले में नहीं था एक होता है हमारा यहां shortage क्या होता है हमारा shortage shortage हमारा एक तरीके का loss माना जाता है यहां पर या तो shortage होगा या spoiler होगा तो जब कभी भी shortage होगा या spoiler होगा उसे बाइसाइड में लिखेंगे क्या shortage shortage या फिर बाइसाइड में आएगा spoilage spoil SP spoilage shortage आजाए या spoilage आजाए वो किधर आएगा और यह माना जाता है हमारा कौन सा लॉस सर abnormal loss इसको तो हम बाद में discuss कर लेंगे इसे क्या माना जाएगा abnormal loss तो यह भी यहीं आएगा अगर सवाल में दे रखा हो तो कई बार examiner आपसे पूछ लेगा कि आप shortage निकालिये तो सब कुछ दे देगा आपको तो जी जो भी balancing figure आएगा वो क्या जाएगा सौटे जा जाएगा ठीक है न तो अगर कोई stock simple सी बात है न इधर से हम माल लेके आए और माल में माल लेते हैं spoilers का मतलब होता है नस्ट हो जाना या प्लीफर्ड भी लिखा होता है कई बार प्लीफर्ड प्लीफर्ड सर प्लीफर्ड क्या होता है जैसे दुकान के अंदर चूहे चोटे मोटे समान को खा जाते हैं ठीक है तो उसे प्लीफर्ड बोल देते हैं या प्लीफरेज बोल देते हैं ठीक है न चो खराब होगा तो किदर लिख देंगे हम बाई साइड में लिख देंगे और इन सभी पे भी loading होगा त्मद्ध वी यानि सर इसका मतलब number 5 भी होगा आग हाँ क्या आपका any kind of abnormal loss normal loss और सर abnormal loss क्या होता है हमारा abnormal loss हमारा होता है और preferred या shortage स्पोईलेज या फिर प्लीफर्ट तो यह और एड़ कर दिया मैंने यहां तक करने के बाद यहां तक करने के बाद आपका यह तो नॉर्मली तीन चीजे बस एड़न किया है यहां तक करने के बाद आपने सारी चीजे कर दिया है अब यहां तक करने के बाद आपको एक काम करना है सर सर क्या काम करना है यहां तक करने के बाद आपको सभी का loading लिखना है तो यहां से loading इस साइड आएगा और यहां की loading इस साइड आएगा यहां से loading देखते जाते हैं किस पे निकलेगा किस पे अरे इस पे निकलेगा तो यहां पर लिखेंगे by कहीं भी लिख दो जहां जगे मिले by stock या तो फिर stock reserve लिख दो और bracket में opening stock है ना या तो stock reserve लिख दो या loading और bracket में मैं loading शब्द भी इस्तमाल कर लूँगा लेकिन आप एक ही करना ठीक है ना stock reserve कर लो या loading कर लो या फिर मैं इसको मिटा के लिखी देता हूँ यहाँ पर हम दूसरा शब्द क्या लिख सकते हैं sir by loading loading पता है मैं क्यों लिखता हूँ और किसी पर निकलेगा और किसंट पर निकलेगा गूड सेंट पर निकलेगा तो by jadi में देखा जाए तो by loading गैप uggel loading किस बस निकलने वाही क्यों 사ट loadingर tax Expl disabilities camera निकालेंगे सब्सक्राइब निकालेंगे क्या रिटर्ण टू एच्चो को निकालेंगे बिल्कुल इस पर लोडिंग निकलेगा तो इधर लिख देंगे टू लोडिंग लोडिंग और यह किस पर है रिटर्ण पर क्या return के बाद loading के बाद आ गया जाते हैं क्या spoiler पे निकलेगा जी हाँ spoiler पे भी निकलेगा shortage पे भी निकलेगा मैं shortage के उपर ना star बना देता हूं अभी इसके उपर काम करना बाकी है तो मैं इसका loading अभी नहीं लिख रहा spoilage पे निकलेगा क्या सर प्लीफर्ड पे निकलेगा सर निकलेगा मुझे तो लिखना कुछ और था मैंने लिख कुछ और दिया लोडिंग इसके बाद क्या है प्लीफर्ड उसके लिए भी शब्द का इस्तमाल करना है लोडिंग चलिए इतना करने के बाद आपका अकाउंट बनके हो गया तैयार अकाउंट जब बनके तैयार हो इधर जब निकलेगा तो to net profit या to profit कहलो बस अकाउंट में यही था बस अकाउंट में changes क्या था यही था क्या था सर ब्राच अकाउंट पुरानी बाते है जैसे पहले बनाये था वही है बस यहाँ पर loading का काम किया हमने कि जिसके उपर loading निकल रहा था उसको हमने by या two side में लिख दिया अब मुद्दे की बात होती है न कि examiner loading आपको आसानी से नहीं बताएगा examiner loading आपको आसानी से नहीं बताएगा एक चिस ध्यान रखिएगा जैसे हमेशा कहा जाएगा क्या sir head office है head office send goods send goods कहेगा यह हमेशा cost plus 25% कुछ ऐसा सब्द का इस्तमाल करेगा और आपको दे दिया उसने goods sent 5,000 और bracket में IP head office क्या कहता है हम cost के उपर 25% profit को रखेंगे और भेज देंगे branch को और किसको भेज देंगे sir branch को और branch को जो भेजा गया न वो भेजा गया कितने में sir 5,000 रुपे में तो सबसे पहले आप मुझे यह बताइए यह 5,000 रुपे selling price है या फिर यह 5,000 cost है क्योंकि इसके bracket में IP लग गया तो इसका मतलब यह कौन सा price है selling जिसके भी bracket में IP लग जाता है वो क्या बन जाता है sir selling price तो sir यह 5,000 रुपे हमारा क्या है sir 5,000 रुपे selling price है और यह हमारा क्या है sir आप देखा जाए तो यहाँ पे बोलता है इसके अंदर profit included कितने percent है लेकिन 25% किस पे included है cost पे तो हम इसके उपर तो 25% नहीं निकाल सकते है हमने final account पे देखा था तो यानि बड़ी सीधी सी बात है जब हम account को prepare करेंगे तो account को prepare करने के बाद हमें good sent इधर लिखना है और good sent मैंने इधर लिखा 5000 तो इसका loading तो मुझे इधर लिखना है न तो समस्या यह आ जाती है सर कितना loading लिखेंगे तो अगर आप सोच रहे हो कि 5000 पे 25% निकाल के 1250 कर दें हम तो गलत सोच रहे हो यह नहीं होगा 5000 पे 25% नहीं निकालना आपको क्या करना होगा आपको मानना पड़ेगा जैसे कि आपको क्या होता है sales is equal to cost प्लस में GP या IP कह दो sales आपको given है सर 5000 cost नहीं given है और GP किसके उपर है सर cost की बात कर रहा है तो x y कितना आ जाएगा 4 आ जाएगा इस value को आप solve करेंगे तो x का value आपको निकल के आ जाएगा 4000 4000 रुपे क्या निकल के आया है 4000 निकल के आया है आपका cost तो profit कितना होगा profit होगा हमारा 1000 तो हमें इजहर दो loading में लिखना है वो loading कितना लिखना है सर वो लिखना है 1000 समझे बाता यानि आपको percentage के terms में देगा लेकिन बान लो ये कहता good cent आपका good cent कहता है आपको cost plus 25% की जगह पे कहता है sales good cent कहता है यहाँ पे सब्दो को देखिएगा सब्दो का कमाल है मैंने कहा goods send at at profit on sale 20% सर इसका मतलब क्या हुआ जो goods जा रहा है जो मैंने goods भीजा है वो profit पे कितने percent है सर बताइए 20% इसका मतलब अब हमें इतना जहमेला नहीं करना हमारा goods sent यहाँ पे मात्र 5000 आएगा और इसका profit directly हम 20% निकालेंगे किस पे सर 5000 के उपर 20% निकालेंगे जो कि आजाएगा 1000 रुपे समझ रहे बात को आप यानि आपको selling price दे रखा है यानि इसका मतलब समझे हम बात को तो हमारे साथ ऐसा कहानी कर सकते हैं क्या कर सकते हैं आपको sales दे दे और जो बोले profit और बोले आपको GP या मैं बोल लूँ अगर बोलता है आपको profit वो profit आपका depend करेगा sales दे दे मान लेते हैं कि 1000 रुपे और profit जो दे दे वो profit दे दे आपका on sales 20% तो ऐसे situation में अगर मैं आपसे profit पूछूँ तो बड़ा आसान है जवाब देना सर क्या होगा क्योंकि sales ही दे रखा है और profit भी sales पे है तो ऐसे situation में सीधा 20% निकल के क्या जाएगा 200 रुपे पहली कहानी देखिया आपको समझ में आया दूसरा आपके साथ क्या कर सकता है वो दूसरा आपको कर सकता है sales दे दे और sales दे दिया उसने 1000 रुपे और कह दे profit profit on cost profit and cost और दे दिया उसने 25% तो ऐसे situation में आपसे पूछ ले कि profit निकालिये तो आप profit नहीं निकाल सकते क्योंकि ये sales है और ये क्या है हमारा cost है तो ऐसे situation में आपको क्या करना होगा let x करके करना होगा यानि सर हमारा sales is equal to sales is equal to cost plus में क्या हैगा profit और sales कितना है बताईए 1000 cost कितना होगा नहीं पता तो इसको क्या मान ले x और profit किसके उपर depend कर रहा है cost के उपर तो यानि क्या हो जाएगा x y 4 जब x की value आप sort out करेंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पर x की value sort out करेंगे तो आ जाएगा 800 ठीक है ना यानि आप जब solve करेंगे तो इसका मतलब सर profit कितना होगा profit होगा यह क्या है हमारा cost cost आया और cost आने के बाद profit 200 है तो इसके उपर हमने profit लगा दिया है नहीं समझे अब देखो आपका cost आ गया कितना 800, sales आपका कितना है अगर cost आपका निकल गया 800 तो profit तो भीया 200 कमाया होगा समझे बाद आप तो यह इस तरीके से हो सकता है यानि दूसरे pattern में आपको यह दे सकता है दूसरा तरीका आपको यह भी बताय गया था वैसे मैंने पहले discuss किया था आप simple कर सकते हो आपको sales दे रखा है और इसके अंदर profit included है तो profit कितना included है 25% तो divide 125 करिए और into में कितना करिए सर 25 करिए तो आपका जवाब अगेन आजाएगा ठीकन आप ये वाला follow करिए चाहिए ऐसे करिए बाकी मैं कुछ एक percentage लिख दूँगा उसी percentage पे examiner पूछेगा हर बाद जैसे कि हमने पहले भी लिखा है चलिए और क्या बोल सकता है और कैसे उलजा सकता है आपको चार तरीके से ज़्यादा उलजाने के उनके पास रास्ता है ही नहीं हो सकता है कि आपको क्या दे दे वो cost दे दे 1000 और क्या कहे profit कह दे वो और profit किस पे कहे on cost कह दे profit on cost कितना कहता है सर 20% कहता है तो सर profit कितना आएगा कौन बच्चा बताएगा profit कितना आएगा ये भी cost और ये भी cost और 20% है बताओ profit कितना आएगा जल्दी बताओ profit किया आएगा तो सर profit आने वाला है इसका अब ऐसा मत समझने ना हर सवाल का profit 200 ही आता है कुछ बच्चे थोड़ा सा स्लो होंगे तो वो सोच सकते हैं कि सर ये 200 कैसे निकाला तो वो 1000 into में 2 और 20 बटे में 100 ठीक है अब एक और कैसे पूछ सकता है आपको cost दे दिया cost दे दिया कितना 1000 और आपको profit और कुछ नहीं बोल रहा है सर ये सरिफ उसने बोला कि आपका जो profit है profit ratio जो है वो ratio सर सरिफ और सरिफ बोल दिया उसने profit ratio बोल दिया 25% और nothing और कुछ नहीं कहता 25% 25% कि 20% लिखते हैं बस बोल दिया 20% तो जब कभी भी कहे न profit ratio तो हमेशा समझ जाना कि वो पता है किस पे कह रहा है profit ratio बोला और ये नहीं बताया तो हमेशा समझ जाना वो sales पे कह रहा है वो किस पे कह रहा है sales पे तो अब यहाँ पे कहानी क्या है cost है और profit on sales है तो equation बनाना पड़ेगा हमें find क्या करना है सर हमें find करना है profit profit या loading तो हमें equation बनाना पड़ेगा sales is equal to cost plus profit सर सेल्स कितना है सर सेल्स कितना है नहीं पता सर यह 1000 रुपए है सर profit कितना है 20% लिखिन किसका sales का तो x by 5 हो जाएगा जब इस value को आप solve करेंगे इस value को जब आप solve करेंगे तो आपका आएगा पूरा ही solve कर देते हैं कुछ बच्चे सोच रहोंगे सर shortcut मार रहे हैं x minus max by 5 is equal to 1000 यह 5 4x आ जाएगा divided by 5 is equal to 1000 पांस से multiply हो जाएगा 5000 is equal to 4x x is equal to 5000 divided by 4 तो कितने आएगे 5 एकम 5 पांस दुनी 10 और कितने बचे 5 1250 ठीक है कितना आगया 1250 किसका value आगया सर x का आगया और that is यह क्या है हमारा sales है आपको पता चल गया sales भाईया 1250 का और समान कितने का था तो profit निकल सकता है profit आगया समझ में आया यानि क्योंकि अगर account को हम देखे ना ध्यान से तो account का main फटड़ा ही तो यही है कि इसके उपर आपका profit included होगा उसके profit को निकाल के इधर रखना that is loading या पहलो reserve अगर आप उस profit का हिस्सा ही नहीं निकाल पाए तो आप तो करी नहीं पाऊगे इसको और examiner हमेशा आपको किस terms में देगा ऐसे नहीं बताएगा कि 5000 का समान 6 में बेच रहे हैं हमेशा बोलेगा cost plus 25% या बोलेगा sales पे 20% तो वो हमेशा किस में terms में बात करेगा percentage के terms में चलिए आप कुछ percentage भी देख लेते हैं जिसको आपको याद रखना है सर क्या रखना है percentage आपके cost पे कुछ information given होता है सर किस पे given होता है cost के उपर और कुछ information given किस पे होता है सर कुछ information given होता है हमारा sales के उपर ठीक है न एक दम बढ़िया से मस तरीके से कर लेते हैं इसको और इसको याद रख लीजिए गाप so that आगे आपको काम आएगा यह line खीच दी हमने तो अगर cost के उपर बात करें हम इधर से भी खीचते हैं अगर हम cost के उपर बात करें तो cost के उपर अगर बोला जाए ना कि आपका 20% है तो इसके उपर होगा आपका 16.66% अगर यहाँ पर बोला जाए 25% है तो यहाँ पर होगा सर 20% यहाँ पर बोला जाए आपका 33.33 या फिर इसको बोला जाता है इस तरीके से 33 1 by 3% ठीक है तो इसको 1 by 3 भी बोल सकते हैं तो यह होगा यहाँ पर 25% अगर यहाँ बोला जाए ना 50% है तो यहाँ पर होगा 33.33 परसंटेज या कह सकते हो 1 by 3 अगर यह आपके कुछ है जो कि बार-बार पूछे जाएंगा जैसे कि पिछले सवाल में देखिए आपको मैंने बोला था 20% है तो 20% सेल्स पे है और यह कॉस्ट है जब दोनों डिफर है तो इसको हमें कनवर्ट करना होगा अगर इस वाले परसंटेज को हम कॉस्ट पे कनवर्ट करते हैं तो डारिक निकाल सकते हैं तो 20% अगर sales पे होता है, तो cost पे कितना होता है, sales पे 20 तो cost पे automatic कितना होता है, पच्चिस, तो आप फटा-फट से देखिए, आप 1000 पे 25 निकालते हैं, तो पूरा 2500 रुपए आ जाता है, समझ में आए, examiner इस से ज़्यादा आपके साथ नहीं खेलने वाला, उसके पास ये percentage है, और यही percentage देगा, तो आपको याद रखना है 25-20, या फिर आपका 20-16, इस तरीके साथ आपको ध्यान रखना है, समझ में आई बात आपको, तो ये था हमारा कुछ important information, note कर लीजिएगा ये, तो यहाँ तक, आज तक के हमने सवाल में, आज हमने क्या सीख लिया सर, आज हमने देखा branch account, branch account किस पे देखा, एक IP price पे देखा, IP price किसे बोलते हैं सर, selling price को ही बोलते हैं, IP price, selling price is equal to invoice price, या फिर loaded price भी बोलते हैं, सर, loaded price किस किस पे होता है, सर, loaded price को ही बोलते हैं, और उसी को एक और नाम से बोला जाता है, reserve, account के अंदर क्या करेंगे, सारी चीजे अगर एसाच IP पे रहा न हमारे, तो उसके उपर loading price निकालके, हम उसके दूसरी साइड में डाल देंगे, और इधर गोई चीज आईपी पे हुआ, तो इस साइड में डाल देंगे, जो मैंने green marker से लिखा है, वो that is सारी चीजे आपके loading है, इसके बाद सर, loading हमारे exam में question कैसे पूछा जा सकता है, तो simply आपको मैंने बता दिया, या तो cost plus 25% या 20% पूछा जा सकता है, या सीधा selling price पे आपको दिया जा सकता है, percentage निकालने के कुछ functions है, और उसके साथ-साथ last में ये कुछ percentage है, जो पूरे सवाल में use होने वाला है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो बताईए, इसके बाद हमें करना है questions, voice check कर ये clear है, एक बार फटा-फट से voice check करिये, तो आगे बढ़ें, चेक करिये voice clear, जो आगे बढ़ें, चलिए एक बार जो last class में वह था ना, पहले हम वह एक बार देख लेते हैं, कि last class में हम क्या क्या कर चुके हैं, तो finally अभी तक हमारा क्या क्या हो गया है sir, finally अभी तक branch account के अंदर, कुछ बच्चे last class में absent भी थे, तो मैं एक बार उसी हिसाब से लेके चल रहा हूँ, branch account के अंदर क्या है, branch account के अंदर हम dependent branch कर रहा है, जो कि debtor और stock debtor system है, और यहाँ पे आपका at cost price और IP price, cost price से related हमने तीन सवाल देखे थे, जिसमें एक बोला था आपने खुद कर लोगे, और दो हमने class में ही कर लिये थे, इसका हमने format भी देखा के debtor account और branch account कैसे बनाये जाता है, और जरूरी नहीं है के सर्फ यही दो account बनाये जाए, इसके साथ साथ और भी account बनाये जाते हैं, जो कि आपने देखे थे question number 3 में, के question number 3 में हमने कुछ extra account बनाने पड़ गये थे, जैसे bank account बनाना पड़ गया था, debtor account बनाये था, somehow किताब के अंदर और भी account दे रखे थे, जो हम बना सकते थे, लेकिन हमने बोला के हमें जरुरत पड़ेगी तो बनाएंगे, जब तक requirement ना हो, इसके बाद last class के अंदर देखा था, हमने branch account at IP price, IP price का मतलब होता है, सर, selling price को invoice price बोलते हैं, और selling price को ही IP price बोलते हैं, और इसी को loaded price भी बोला जाता है, selling price को ही बोलते हैं, सिंपल, सर, कौन-कौन सी चीजे selling price पे हमें given होती है, जिसके बारे में हमें सोचना है, जिसके उपर हमें profit का calculation loading करना है, तो सर, closing good sent पे हो सकता है, opening stock पे हो सकता है, closing stock पे हो सकता है, return to head office पे हो सकता है, abnormal loss पे हो सकता है, shortage पे हो सकता है, spoilage पे हो सकता है, preferred पे हो सकता है, इन सभी के उपर shortage possible है, चलिए सर इसके बाद देखा था हमने के branch account सेम वैसे ही बनने वाला है लेकिन shortage जिस जिस पे होगा उसका loading इस side आ जाएगा उसका loading इस side जैसे opening stock पे होगा तो इसका loading इधर आ गया good send पे हुआ तो उसका loading आ गया इनके उपर profit जोड़ के भेज़ देता है head office तो उसके उपर से हम profit निकाल के हम क्या करते हैं दूसरे side डाल देते हैं इसके बाद हमने देखा था सर कुछ percentage के terms कि आपको यह सीधा नहीं बोलेगा कि 10 वाला समान 12 में बेचा है वो क्या कहेगा हमने good को भीजा है cost plus 25% या at selling price दोनों में से कुछ भी बोल सकता है या तो cost plus 25% या selling price बोल सकता है तो सर अगर आपको cost plus 25% बोले या selling price बोले तो उसमें आपको percentage निकालना आना चाहिए जो कि हमने final account में भी देखा था अगर आपको sales देता है profit on sales देता है तो direct percentage निकल जाएगा अगर sales देता है profit on cost देता है तो आपको excellent करके निकालना है अगर आपको cost देता है profit on cost देता है तो direct निकल जाएगा और अगर cost देता है profit on sales देता है तो आपको let x करके निकालना है जैसे कि हमने पहले भी सीखा था किस के अंदर सर हमने सीखा था good sent on approval basis वाले concept के अंदर ठीक है इसके बाद हमने क्या देखाता सर एक कुछ परसंटेज है जो examiner हमेशा पूछेगा और इसी परसंटेज पर examiner काम करने वाला है इस से उपर examiner हिलने सकता मतलब maximum chances है कि इसी पर पूछा जाएगा तो इस पर पूछा जाएगा तो उसका क्या परसंटेज है अगर आपस के ऊपर कितना है हमारा 25 तो sales पर कितना होगा 20 अगर cost पर बोला जाए 33.33 है तो इस पर होगा आपका 25 परसंटेज आपको रिमाइंड रखना है यहां तक हमने कर लिया यह कब पढ़ाया यह पढ़ाया था मैंने कल कल ही तो पढ़ाया था कल सुबह साथ बजे class हुई थी और आगे हमें एक सवाल देखेंगे इतना बड़ा चैलेंज नहीं है इतना बिग चैलेंज नहीं है हमें कोशन देखेंगे उसके बाद हमारा फटाफटे हो जाएगा क्लियर कि आईपी पे किस तरीके से solve किया जाएगा इसको करने के बाद हम फिर आ जाएंगे stock data system पर कल आपक क्लास रिकॉर्ड करके आपको stock data system वाला पूरा का पूरा मैं करवा दू तो ब्रांच जितनी जल्दी खतम कर पाऊं वह हमारे लिए रहेगा बेस्ट पार ठीक है तर क्लास का मैसेज नहीं आया था मैंने क्लास में ही बताया था कि साथ बजे का क्लास होगा मैसेज नहीं किय था मैंने ठीक है कर लिया दीरा जो convert भी देना टेलीग्राम पर भी नूँ कर दो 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 झाल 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 तो यह question करके फायदा नहीं है confusion जादा है इसमें फिर भी हम देखेंगे last में जब एक बार IP पूरा clear होगा तब देखेंगे इसको आई चले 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 देखेंगे ना कुश्चन के टॉप पे भी लिखा वाए क्या इन्वाइस प्राइस बड़ा छोटा सव सवाल है कुश्चन में क्या कहता है एक बार पढ़ लेते हैं फटा फट से कुश्चन में कहता हा जब इन्वाइस हो जाये न जो गुट्स भीज़ा जा रहा है that is आपका सेलिंग प्राइस पे है क्या कहता है गुट्स अद़ाइस तो गुट्स जो भीज़ा गया है वो सेलिंग प्राइस पे है और सेलिंग प्राइस to HO at cost plus 25% यानि सर हम कॉस्ट के ऊपर कितना पर्सेंट मार्जन रख रहे हैं 25 पर्सेंट और आपको दिया जा रहा है सेलिंग प्राइस तो बट अबिस सी बात है कि अगर आपको पर्सेंटेज या प्रॉफेट निकालना होगा तो एक लेट एक्स करके निकालना होगा बेटर है कि लेट एक्स करने से बेटर है कि हमने जो ये टेबल देखा हुआ है कॉस्ट के उपर 25 है तो सेल्स पर कितना होगा 20 हर जगा पर जो 25 दे रखा है 25 दिमाग से रेज करके हर जगा पर हम कहां कहां क्या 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 अप्लाई कर देंगे 20% अगर आपको लगता है सर यह 20% तो ratification होगे तो let x करके हर किसी पर आप solve कर लिए उससे आपको confirm हो जाएगा आगे कहता है यह आगे कहता है branch account the books head office from the following particulars opening stock आपको given है सर और opening debtor भी given है आपको पता है branch account के अंदर आता है अब मजे की बात है कि यहां पे opening stock जो है यह आई-पी पे है या normal है यह हमें आगे बताएगा goods receive from Mumbai यह दे रखा है तो आगे कहता है cash sales आपको given है cash receive from debtor given है goods return to HO given है cash receive from आपका for expense 14500 stock at the end given debtor at the end given है ठीक है यह सारी जानकारी given है तो बड़ी सीधी सी बात है starting में इसने कह दिया कि हम जो भी some pass समान भीजते हैं वो किस पर भीजते हैं invoice price पर यानि हमने समान भीजा selling price पर तो अब देखें हम एक account prepare कर लेंगा जो debtor पहले बनाते थे ना वही account हम फिर से बना लेगे अब आप मुझे सोच के बताईए मैं comment जितने account बना लेता हूँ आप मुझे सोच के बताईए क्या आपको लगता है debtor account यहां बनाना चाहिए या नहीं चेक कर यह आप बताईए इसको ढूंड़के दोनों सवाल में given है क्या दोनों है तो यह particular निकाव यह ब्रांच यह क्या है मारा ब्रांच यहां तक कोई दिक्कत है अब देखें यहां पर सबसे पहले क्या करते हैं हम टू ओपनिंग क्या क्या है बताओ स्टॉक है कितने का कितने का स्टॉक बारा हजार पांच सो डेटर बारा हजार और और बताईए बच्चों ने बता दिया सर डेटर अकाउंट की जरुवत नहीं है ठीक है और बताईए आप यहां पर देखिए न क्या एसेट्स है एसेट्स तो दो ही है क्या फर्निश अच्छा दिखनी रही है ठीक है अब बुक्स के अंदर भी है बुक का है अपके नहीं प्रोग्राम में भी है नहीं है अब प्रोग्राम में है बहीं दोनों की किताब में है ऑनर्स में भी प्रोग्राम में भी जिन बच्चों को विजुलिटी नहीं है देख लें ठीक है अब सर ओपनिंग डेटर था ओपनिंग स्टॉक था इसके बाद और भी कोई ऐसा बैलेंस नजर नहीं आ रहा है कि एसेट्स का पांठ हो तब सिंपल सी बात है हम इस टोटल कर लेंगे इसको और टोटल कितना होगे हमारा 24,500 अब कहता है गुट सेंट कितने का है मुंबई तो गुट सेंट है गुटर सेंट है मुंबई मुंबई कौन एंस है है में आ जाएगा कैसे सेल्स सोलह हजार इसके बाद कालेक्शन फ्रॉम डेटर 29 2900 इसके बाद आगे कहता है गुड्स रिटन टू हो बाई में आएगा 2000 इसके बाद क्या कहता है ये कैस रिसीब फॉर एक्स्पेंस 14500 तो सर यहां पे लिख देंगे टू एक्स्पेंस अब एक बाद बताईए मैंने कहा था जब ब्रांच पेमिंट करेगा तो यहां नहीं आएगा हैड आफिस पेमिंट करेगा तो यहां आएगा इस सवाल में तो कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि पेमिंट किसने किया है नहीं लिखा हुआ इस सवाल में तो आप मान के चलोगे हैड आफिस दे रहा है खर्चा प्रियरिटी हम यह लेके चलेगे ठीक है इसके बाद कहता है स्टॉक एट दा एंड तो बाई साइड क्लोजिंग क्लोजिंग में क्या क्या है इसके बाद टेटर कितने है बाईस पान सो टोटल बताईए यहां तक समझ में आया है मैंने कहा था एक बड़ी सीजी सी बात है यह ट्रेडिंग अकाउंट एख जवाब देना मुझे यह ट्रेडिंग अकाउंट है ठीक है इधर भी मैंने लिखा सेल और इधर भी मैं लिखूं सेल तो क्या प्रॉफिट निकालना पॉसिबल है नहीं दोनु नंबर है तब तक प्रॉफिट नहीं आ सकता एक तरफ सेल्स हो और एक तरफ कॉस्ट हो यह नहीं पर्चेज हो तो हैड़ अफिस ने बोला भाईया जितने भी समान है नहीं यहां पर दिख रहें आपको ओपनिंग स्टॉक वगेरा सब सेलिंग प्राइस पर हैं बोला भाईया सेलिंग प्राइस पर तो सेलिंग प्राइस पर समझ में आता है वो तो सेलिंग प्राइस बोना चीए लेकिन सरे स्टॉक भी सेलिंग प्राइस पर हैं गुट सेंट भी सेलिंग प्राइस पर तो प्रॉ अग्रिट में क्रेडिट में क्रेडिट में डिगा सब्सक्राइब इसका हमाइगा इसे उपनिंग स्टॉक पे होगा से अब अगर हम ध्यान से देखे तो हमारे पास यह हम कुश्ट कर रहे हैं भी फिलाल question जो कर रहे हैं वो कितना होगा वो होगा हमारा यहाँ पे for example कि एक तो इसके उपर profit होगा आपको पता करना है profit किस किस पे एक तो और एक और इधर से आ जाते हैं एक और एक इसका profit इधर लिखे दे हम और किस नाम से लिखेंगे by stock reserve किस नाम से लिखेंगे by stock reserve अब इसका सर जो भी stock given है ना by stock reserve लिखेंगे और जो भी stock given है ना और उस stock के उपर हलाकी sales plus कितना कहता था 20 sales plus कितना कह रहा है यह cost plus कितना कह रहा है 25 तो sales के उपर कितना होगा simple सभी बात है sales पे कितना होगा 20 तो हम सीधा इसका 20 परसेंट निकाल ले तो यह बनता है समझे या तो आप वह वाला कैलकुलेशन करिए इस पर मुझे बता दिए कितना प्रॉफिट जुड़ा हुआ है तो सार कॉस्ट के उपर 25 है तो सेल्स के उपर कुछ और ही परसेंटेज होगा तो सीधा निकाल देंगे समझ रही बात मैं क्या कर रहा हूँ यह सेम ऐसे इसके उपर भी कितना निकाल दें हम बाइ साइड में लिखेंगे स्टाउक रिजर्ब और किस पर आईए गुड सेंट पे और कितना आ जाएगा 40 का 20 परसेंट कई बार बुक में कर देते हैं लेकिन हम अलग अलग करके चलेंगे बुक में सीधा स्टाउक रिजर्ब टूटल करके रिखा देते हैं उसमें थोड़ी सी दिक्कत कन्फियूजन होगी ऐसे तो पता तो है इसके उपर निकाला इसके उपर निकाला इधर से किसे निकालेंगे रिटन पर दो हजार पर कितने 20 cros परसेंट किस पर होगा तू कौन सा है हमारा यह रिटन रिजर्व और इसी को एक नाम और बोलते हैं क्या बोलते हैं सर इसी को लोडिंग इसी को लोडिंग कहता है रिजर्व किस पर एसर? रिटन पर कितना एसर? 800 इसके बाद फिर से निकालेंगे रिजर्व हाँ 400 आएगा अभी 20% है ना? ठीक है 400 आएगा 400 और फिर दूसरे पर देखे रिजर्व क्या है? किस के उपर निकलेगा? क्लोजिंग स्टाउक पर कितने? 20% या नी? अभी यहां से फाइनल हमारा सब कुछ हो चुका है अब निकाल दीजिए टूटल करके जो निकालते हैं यह कितना आ रहा है? नहीं इसका टूटल बताओगे ने एक एक करकी करेंगे न इसका आ रहा है यह? नहीं पहली यह बताओ मेरेको अब इसका टूटल बताओगे कितना बताओगे इसका टूटल? 95? और इधर भी? और क्या आएगा? बताओगे यह कितना आएगे यह क्या आगे आप आंसर जो कि एक्जामनर को में बताना था चेक करिए बुक में तो आप देखेंगे ना तो पिछले सवाल में और इस सवाल में कोई फरकी नहीं है सर बस लोडिंग यानि प्रॉफिट का पर्सेंटेज निकालके उसके दूसरे साइट रखना है बाकी बात खताब समझे और आने वाले सभी सवाल में ये यूज होगा जितने भी सवाल होंगे सभी में यूज होगा सर जैसे ये देखिए अब यहां पर मजे की बात कहा रहा है कॉस्ट प्लस 33.33 परसेंट यानि सारी चीज़े हमें इन्वाइस की गई है गुड्स आर इन्वाइस जहां इन अगर कॉस्ट के उपर हो तो सेल पर कितना होगा तो फटा फट से 25 परसेंट सब पर निकालके हम कर सकते हैं बागी सवाल देखो ये कर पाऊगे नहीं कर पाऊगे ओपनिंग स्टॉक डेटर पैटी कैश पर नीचर स्टॉक और स्टॉक के ब्रैकेट में स्पेशली आई-प लिखा है तो सर आई-पी तो में पता ही था इन्होंने लिख दी आई-पी मतलब इन्वाइस प्राइस गुट सेंट कहता है कैस सेंट ब्रांच एक्सपेंस प्रेट बेड़ डिपेंडेंट अब यहां पर मज़े की बात है कि क्लोजिंग डेटर दे रहा है नहीं दे रहा है औ और भी देखते हैं आगे है क्या है कि यह कुशन नंबर साथ यहीं पढ़ रहे हैं यह थोड़ा साना हां रिटन इसके बाद आपका इन्वाइज हैड ऑफिस दूरिंग दे गुट्स इन्वाइज बाइज बाइद ऑफिस यानी गुट्स सेंट यह सारी चीज़े गीवन है हमारे हो जाएगा यह सवान डेटर बनाना पड़ेगा इसमें इसमें यह हो जाएगा पहले एक बार आपके बुक में है यहां पर थोड़ा आगे पीछे है इसलिए असा हो सकता है बुक में देखो फटा-फट से हो जाएगा नहीं हो जाएगा सभी के किताब में हो गई कोशन बताई यह हो जाएगा कोशन में देखिए क्योंकि इस टाइप में सबसे मुश्किल सवाल बोलू ना तो थ्री था जिसमें बहुत सारे पॉइंट से बाकि जितने भी पॉइंट्स कम हैं बस लोडिंग वाला कॉंसेप्ट होगा कि डेटर में लोडिंग अकाउंट बनेगा क्या नए इसरी ब्रांच अकाउंट के अंदर ही लोडिंग का कॉंसेप्ट आता है सेवन देखिए एक बार सेवन में क्या कहता है ब्रांच ट्विंटी परसेंट प्रॉफिट अन सेज देखों यहां पर टम्स बदल दिया ट्विंटी परसेंट ऑन सेज क्या यहां पर भी कनवर्ट करना डारेक्ट निकल जाएगा यहां पर कहता है कि यहां पर वेन इस्टोर है जा ओल्ड इस्टेबलिस प्रांच इन चंडिगर्ड और गुट्स इन वाइस टुट्विंटी परसेंट ऑन दा सेज्स हैव दा इंस्ट्रॉक्ट प्रसेंट अल्ड़ कैस बूलता सब देंगे ओल एक्स्प्रेंस आर पेड़ प्रांच मैनेजर आपको यह देता है स्टॉक सबसे पहले बताओ स्टॉक यह कॉस्ट पे है 15,000 रुपए या सेलिंग प्राइस प्राइस पे है और प्रॉफिट भी सेल पे कह रहा है तो फटा-फट लोडिंग निकल सकता है कितना लोडिंग आएगा बीस परसेंट और बी अगे देख लें डेटर दे रखा है कैश इन हैंड कोई काम निया फरनीचर कोई काम निया गुट सप्लाइड बाइच्चो यह भी किस पे है आईपी पे इस पे भी लोडिंग निकलेगा इसके बाद गुट रिटन टू एच्चो अब इसमें लिखे चाइना लिखे यह है नहीं है अरे यह कुश्चन अगला गया ओके तो यहां क्लोजिंग डेटर नहीं दे रखा तो मैं एक्सपेक्टेशन करूँगा कि आप यह तीन सवाल यह भी सिंपल है कि बस इस सवाल को छोड़ दीजिएगा मैं एक्सपेक्टिंग करूँगा कि यह बागी के सवाल आप करेंगे जैसे कि कुश्चन नंबर मैंने पांच करा हैं छे और साथ आप देख लिजिए अगर कोई पॉइंट आपको खटक रहा है तो बताईए आप इसके बाद अगला टॉपिक आपके बुक में देखेंगे तो कौन सा स्टार्ट हो जाता है स्टॉक है स्टॉक डेटर वह बिल्कुल अलग कॉंसेप्ट आ जाता है हमारा मतलब अकाउंट ज्यादा बनेंगे उसमें उसमें ट्रेडिंग पी एंडल भी बनेगा ठीक है तो आज हमने एक सवाल देख लिया और कल वाली क्लास में पहले अभी अपलोड मार देता हूं कुछ बच्चों ने देखा नहीं होगा इसलिए मैं कुछ ज़्यादा आगे लेके नहीं चल रहे हैं तो कन्फूजन होगा लेकिन ये कर लेंगे कल की क्लास देखिए आप लोगों का लाइव क्लास जैसे ऑफलाइन है ये तो नहीं होगा 26 जन्वरी है कल 26 जन्वरी को कुछ रिस्ट्रिक्शन होता है लेकिन मैं कलास अपना जरूर रिकॉर्ड करूंगा रिकॉर्ड करने का मतलब आप सभी को यूट्यूब का लिंक दूँगा एक क्लास क्योंकि कोर्स खतम करना है मैं कोर्स खतम करने के साथ समझ में भी आना चाहिए मैं कल की छुट्टी दे दूँं कोई फरक नहीं पढ़ प्रोड यह जो कि आपकी यह वाली एक नोगा रावता है जो ग्यारवी के टाइम पर बहुत इंपॉर्टेंट हुआ करता था AS क्या है आपका या फिर इसके अंदर यह आता था आपका IFRS क्या है याद हो अगर आपको तो वही theory exactly repeat होता है यहाँ पर तो वह तो हम वहाँ भी कर सकते हैं ठीक है ना तो वह ज़्यादा time नहीं लगेगा मुझे समझाने में मैं बोलू business entity, business अलग होता है, honor अलग होता है तो मुझे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, 11 वी मैं आप अल्रड़ी पढ़ चुके हो, बस उसके अंदर theory को एक बार पढ़ना है हमें, ठीक है ना, तो theory का वो पाट है, हाँ लेखिन जो हमारे accounting standards के कुछ theory है उससे related practical वो एक एक दिन में खतम हो जाएंगे, हमारे कितने AS है हमारा AS जो है accounting standard 10 खतम हो चुका है, accounting standard 9 भी है, जिसे हम करेंगे, एक दिन लगेगा, 9 के बाद हमारा accounting standard 4 भी है, जिसे करेंगा, जो इसमें एक दिन लग जाएगा हमारा, accounting standard 29 है, accounting standard 26 है, यह मैंने जिसका, और एक accounting standard 9 है, lease, जो यह 3 चार नाम लिये हैं, तो हर एक accounting standard semester 1 के target के ह साथ से हम एक दिन में खतम कर पाएंगे और जैसे एक एक दिन में यानि अगर हम ये और accounting standard मानलो hardly हम दस तारिक तक खतम कर पाते हैं दस तक target लेके चलना चाहिए न तो दस तारिक तक हम सारी चीजे खतम कर लेते हैं बस chapter रख लेते हैं हम NPO नहीं हुआ तो NPO तो आपने 12 में भी पढ़ा हुआ हैं और थोड़ा सा speed up लेके मानलो end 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 करते करते आपका मैं NPO class लेता रहा तो आपको इतने यहां भाई पूरा slaves तो खतम NPO का चोटा सा point डाउट है लेकिन अगर मैं पहले NPO करा दू तो last तक NPO खतम हो जाएगा आपके सारे एस रह जाएंगे फिर आपको लगेगा यार हमने करा ही गया है कुछ भी नहीं किया समझ रहे हो ना इतने सारे parts तो हमारे क्या रहे गए फेंडिंग तो last में मैं उस chapter को पकड़ना चाहता हूँ जो की end तक माल लो चले भी गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो एक्जाम आपका जो भी है वो सभी को date sheet तो मिली गया है ठीक है ना हलाकि अकाउंट का एक्जाम कब बताए गया मार्च को तीन मार्च को है तो अकाउंट का एक्जाम हलाकि तीन मार्च को है लेकिन मैं कोशिस है कि 15 फरवरी को मैं आपका syllabus खतम कर दूँ ठीक है ताकि आपके अपने दूसरे एक्जाम है जो उसके साब से तो यह कुशन आज ही ट्राई करोगे डाउट होगा तो अगली क्लास में हम डाउट लेंगे कब डाउट लेंगे अब अगली क्लास आती है आपकी Friday की तो Friday को definitely batch time रहेगा डाउट लेंगे उसके बाद फिर कल मैं प्रां करके अनलॉग वीडियो करके वो देख लोगे वो भी बड़ा सिंपल सा कॉंसेप्ट है और बुक के कुश्चन्स भी कर लेंगे हैं ठीक है तो मिलते हैं हम नेक्स क्लास के अंदर नेक्स क्लास आपकी कल ही अपलोड हो जाएगी बाकी हम face to face जैसे talking कर रहे हैं वो मिलेंगे था कि आपके अकाउंट के अंदर दो है ब्रांच के अंदर एक क्या था हमारा एट कॉस्ट चार कुश्चन इसके थे कर लिए फिर एट आई पी उसके भी हमने कुश्चन देख लिए ज्यादा बड़ा नहीं है उसके बाद आएगा इस टॉक डेटर फिर ये ब्रांच हमार बिएगे और सर जब ब्रांच अकाउंट हम बनाएंगे तो इस ब्रांच अकाउंट के अंदर हम सीखेंगे कौन सा मैथट कौन सा सिस्टम तो डेट इस स्टॉग डेटर system stock debtor system stock debtor system को बनाने के लिए आपको कुछ number of account बनाना पड़ेगा sir हम इसके अंदर कौन कौन सा account बनाएंगे number one stock account number two branch adjustment account number three debtor account number four petty cash account number five bank account तो यह majorly पांच अकाउंट है जैसे पिछले वाले में करा था तो main एक ही अकाउंट था और हो सकता था दो यह पर यहां पर यहां पर में रहने वाला है हमारा यह दो यह तो बनेगा ही बनेगा अब हो सकता है कि बाकी के यह helping account हमारे बन भी सकते और नहीं भी बन सकते जो डेटर सिस्टम किया था और जो इस टॉट्ट डेटर सिस्टम कर रहे हैं दोनों में profit सेमी आता है ठीक है न तो एक बार फटा फट से हम format स्टार्ट करते हैं सर यह actual में है क्या format के बाद जब हम question देखेंगे तो actual हमें position समझ में आने लगेगा कि है क्या चीजी है तो सर एक सबसे पहले stock account और यह न ऐसा नहीं सिर्फ बनाएंगे हम समझेंगे भी अब बताइए सबसे पहले मुझे मेरा बड़ा basic सा और बड़ा छोटा सा सवाल है जो stock है हमारे business के लिए assets है liability है हमने debtor account भी ऐसे ही बनाया था सोच के कि क्या है उसी तरीके से इसको बना लेंगे क्या आएगा आपका यहां particular particular यहां पर आएगा हमारा branch stock account ठीक है stock account देखें आप stock हमारा क्या होता है assets होता है stock क्या होता है assets होता है बच्चे कह रहे हैं sir ठीक है assets sir question की pdf अल्रेडी आपके पास book है जो कि आप उसी book के ही question कर रहे हैं जे आर्मोगा book है तो हमारा stock assets है तो इसका इधर से शुरू होगा यानि इसका मैं सबसे पहले क्या पूछ हूँ आपसे तो आप बताना जवाब देना आप बता बैलेंस बीडी किदर होगा इसका तू में होगा बाई में होगा तू में होगा क्योंकि यह assets है तो इसका होगा तू बैलेंस बीडी है ना बैलेंस सीडी किदर होगा बताओ बाई मैं नीचे लिख देता हूँ बाई बैलेंस अब यह बैलेंस सीडी और बैलेंस बीडी होगा किस चीज का स्टॉक का यहोगा स्टॉक बना रहे है तो यह होगा हमारा IP पे ठीक है ना मैं ब्रैकिट में लिख रहा हूँ IP पे होगा यानि सर आईपी मैं अब समझाने की जुरत नहीं है जो पहले समझा था वही है ठीक है अब यह बढ़ेगा इस साइड से एसेड से तो बढ़ेगा किस साइड से और घटेगा किस साइड से बढ़ाने का रीजन देख लेते हैं क्या क्या हो सकता है अब ध्यान से देखेगा बढ़ने का रीजन अगर मेरे पास समान आएगा यानि गुट सेंट गुट सेंट समान आएगा तो बढ़ेगा अगर हमारे पास समान आया गुट सेंट तो बढ़ेगा सर गुट सेंट और ये भी किस पे होगा सर आईपी पे और कब बढ़ सकता है हमारे stock बताओ डिमाग लगाओ logic कब बढ़ेगा हमारे stock अगर मैंने कोई return किया और वो return वापसी आ जाए सब भी बढ़ जाएगा यानि अब sales return होगा तो भी sales return मैंने customer को समान बेचा उसने वापसी कर दिया फिर बढ़ जाएगा अब घटने का reason क्या है समान बेच दो घट जाएगा अब समान जब बेचेंगे तो घट जाएगा यानि sales अब बताओ कैसे समान बेचेंगे तो हमारे stock घट सकता है अगर नगद बेचेंगे तो घटेगा ही नहीं घटेगा अगर हमने 10 आइटम था हम बेच रहे हैं हमारे stock है तो नगद बेचे चाहे उधार बेचे दोनों में घटना है हमारे stock तो तो इसलिए इसके नीचे जो sales होगा वो दोनों आएगा यहाँ पे कौन-कौन ससर cash भी और credit भी वापसी कर देख इसको head office को तो कहां लिखेंगे buy side में return तो यह आगया न good sent good sent receive तो है क्योंकि head office ने send किया है बना head office रहा है लेकिन branch के लिए बना रहा है इसलिए वो बोल रहा हमने good sent किया है ठीके न good receive ही है return to HOE हो जाएगा कई बार ग्राहाग भी direct return कर देते हैं जैसे ग्राहाग ने ब्रांच को ना करके direct किसको कर देख तो हम उसकी बाद में बात करेंगे ठीक है अब balance cd यहाँ तक समझ में आ रहा है सब कुछ अब क्या हो सकता है अगर आपका मान लेते loss हो गया loss किसी परकार का हो चाहे normal हो abnormal हो आपका stock तो घटे गई तो किदर लिखना चाहिए उसे बताओ by side में तो by आपका चाहे normal loss हो या फिर क्या हो abnormal loss abnormal loss abnormal loss में क्या हो सकता है abnormal loss आपको सवाल में हलाकी घीवन होगा यह abnormal loss है लेकिन ऐसे हो जाए loss by theft loss by fire आपका यह preferred हो जाए या फिर आपका shortage भी आ जाता है एक बार को यहां पे तो इस तरीकी के loss होंगे spoilage हो जाए तो आपका यह loss क्या होगा abnormal loss के लिए सवाल normal loss बोल देगा examiner का main motive क्या रहने वाला है यह क्या होगा हाँ हाँ free sample में भी घट जाएगा free sample में भी घटेगा ठीक है ना हम free sample देंगे अगे इधर आ जाएगा अब मान लेते हैं कई बार ऐसा होता है ना हमारे पास दो branch है एक डेली branch एक यूपी branch और मुंबई branch जो है वो actual है और यह एक डेली का branch है और यूपी का भी एक है तो मैं अगर आप से पूछू के मुंबई और डेली के बीच में सफर फासला और यूपी और डेली के बीच में फासला तो किसके बीच में कम फासला है तो अगर मान लेते हैं यूपी के पास बहुत सारा स्टॉक पढ़ा हुआ है और डेली branch के पास स्टॉक ही खतम हो गया तो तो हैड ऑफिस न इंस्ट्रक्शन दे सकता है इसको कि भाई मेरे पास तो जाने में टाइम लगेगा तेरे पास पढ़ा हुआ एक काम कर दो फटा फट जा और तुब डेली ब्रांच को समान भेजबा दे वहां से ग्रहाक बापस आए ऐसा होता है मान लेते हम यूपी ब्र ब्रांच को इंस्ट्रक्शन आ गया कहां से आ गया कि समान किसको भेज़ दो तो जब यूपी ब्रांच जो मैं बना रहा हूं अगर मुझे इंस्ट्रक्शन आ गया भीजने का तो मेरे स्टॉक क्या होगा कम होगा ज्यादा होगा तो मैं बाई साइट में लिखूंगा लेते हैं कई बार इस टॉक ना यूपी में खतम हो गया और डेली में खूब सारा पड़ा हुआ है तो अब हैड ओफिस किसको इंस्ट्रक्शन देगा बताओ डेली को देगा क्या बोलेगा किसको समान दे दो तो अब जब यूपी का मैं अपने लिए बना रहा हूँ यूपी आप इन सब्दों देखो आप अगर रटाफिकेशन मारोगे ना तो नहीं कर सकते भाई आप लॉजिक को पकड़ो जब सवाल गीवन होगा और आपको पता है स्टॉक अकाउंट बनाना है तो वो कैसे भी घुमा फिरा के आपसे सवाल बोल दे कैसे भी घुमा फिरा के आप पता है यह बोल रहा है इसका हमारे पास स्टॉक जा रहा है तो कुछ भी हो जाएगा तो बाहि में अगर आ रहा है हमारे पास स्टॉक जाए कहीं से भी यह जता है कि जब हम समान को भीजते हैं ना जैसे मालो यहां पर समान है और हमने समान भीजना चालू किया और मैंने दो ट्रक भीजे समान ठीक है ना समान इतना ज्यादा था दो ट्रक भीजा Head Office ने मुझे कहा कि भाई इस ट्रक में पांच हजार का समान है इस ट्रक में दस हजार का समान है Head Office ने फोन किया भाई मैंने तिरे को कितने का समान भेज दिया 15,000 का लेकिन मैं यहाँ पे नपता क्या करता हूँ वही आइटम लिखता हूँ जो मैं रिसीव करना हूँ तो जब ट्रक आने लगा तो मैंने भूला भेज ट्रक आजाओ कितने का समान आ रहा है तो एक ट्रक न अभी आई नहीं पाया उसका मान लेते हैं ट्रक खराब होगे रास्ते में पंचर हो गया नहीं आपाया अभी एक ही ट्रक आए तो मैं यहाँ पे जो गुट सेंट में लिखूँगा न वो कितना लिखूँगा बताओ गुट सेंट में सिर्फ लिखूँगा एक तो यह तरीका है कि भीया दस अजार का माल आए तो दसी लिखूँगा मैं दूसरा तरीका एक और यह है कि भीया माल तो आई जाएगा न माल जाएगा कहाँ ट्रक खराब हो गया पंचर हो गया तो ऐसा थोड़ी हो बापसी चला जाएगा वो तो हम यहाँ पे जो लिखेंगे गुट सेंड में वो कितना लिखेंगे पंदरा हजार गुट सेंड में कितना लिखेंगे पंदरा हजार समझना बात को यहाँ तक समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ फटा फट कमेंड में जवाब देज दीजिए कि यहां तक समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं आ रहा है समझ में प्रॉपर के वहां से भेजा कितने दो ट्रक 15,000 लेकिन मेरे पास आई कितने ट्रक एक ट्रक 10 का 5 का तो नहीं आया जब मैं closing stock निकालने गया तो closing stock मैंने यहां पर निकाल के लिखा है closing stock निकालने गया उसमें से जो यहां लिख दिया, ठीक है, क्या जो समान रास्ते में उसको मैं गिन पाऊँगा, नहीं गिन पाऊँगा, ट्रक आई नहीं राभी तक साल का एंड हो गया, इसका मतलब भाईया, आज नहीं तो कल आ जाएगा, समझ मैं, तो अब ये closing stock सर गलत है, क्योंकि रूल ये कहता है कि अगर आपने इधर 15,000 रुपे का समान देखा, और ये 8,000 रुपे चाट के निकाला नहीं, वो 10,000 के समान में से 8,000 रुपे चाट के निकाला है, क्योंकि जो समान आपके पास पड़ा हुआ है, उसी में से तो गिंती से निकाला है, आपने closing stock, क्योंकि आपके मैंने इसके अंदर add कर दिया तो मतलब है 5000 13000 रुपए का आपका stock go down में है इसका थोड़ा सा अलग accounting treatment करा गया बोला गया भाईया जो आपके पास go down में उसको तो balance bd में लिखिए और जो go down में नहीं है उसको लिख दीजिए goods in transit क्या बोला गया goods in transit का मतलब होता है रस्ता समझ में आई बात आपको तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम goods in transit बिल्कुल आए का question अरे भेजा 30 तारिक को था मार्च में हाँ तो 30 तारिक को भेजा तो हो नहीं सकता कि एक साल एक दिन बाद आजाए हो सकता है समझे रहे ना 30 मार्च को समाना आया ठीक है 30 मार्च को जट से यहाँ लिख दिया उसको आने में दो दिन है अगला साल आ गया हमें तो closing बना नहीं है ना तो हम लिखेंगे नहीं समझ में आ रहे हैं यहाँ पर क्या लिखा मैंने goods in transit इसको थोड़ा साफ साफ लिख देता हूं goods in transit closing stock जो होगा ना जो balance ED होगा वो तो closing stock का होगा और एक होगा goods in transit goods in transit एक होगा goods in transit बताइए कोई दिक्त समझ में आ रहे हैं ऐसा लेकिन अगर मान लो इधर हमने 10 लिखा इधर अगर हमने 10 लिखा तो goods in transit लिखेंगे नहीं लिखेंगे क्योंकि 10 या 10 के हिसाब से चल रहे हो आप goods in transit इसले इधर 15 और इधर 10 के हिसाब से closing तो लिखते हैं और बाकिया आपको जब भी goods in transit होगा तो इधर फरक नहीं पड़ेगा इधर ही लिखना होगा अब ये सारा करने के बाद अब हमें loading लिखना है इसले क्या abnormal loss है तो इस दर आ जाएगा हाँ माल खराब होने का मतलब आपका माल गया गया आपका माल बरबाद हो गया stock कम हो गया तो किदर आएगा बाइसा भी हो सकता हम किसी को भेज दे और वो रस्ते में लटक गया तो हमें क्या मतलब वो एंट्री करेगा ना goods in transit का हम तो इधर लिख देंगा भाई मैंने आपको माल भेज दिया समझना बात को मैंने आपको माल क्या करा भेज दिया मैंने भेज दिया अब मैंने भेज दिया तो मैं तो बाइसाइड में लिख दूँगा goods transfer to this अब वो बोल रहा है यार आए नहीं मैंने तू एंट्री करनी आए तो मेरे को क्या ले ना देना गुर्सिंड ट्रांजिट की कौन एंट्री करेगा वो करेगा ये मैं करूंग वो और हम अकाउंटिंग अपनी कर रहे है तो हमें मतलब इनिए भिया तो भेद से टाइम पे ट्रांजिट moments होगा कोई लिए नहीं देना नहीं और लेते टाइम P होगा तो हमारे कोई मतलब नहीं है और लेते टाइम पर पूरा आ जाएगा अब लोडिंग की बात करें तो सर लोडिंग किस-किस पर निकलेगा यानि सर इन दोनों को छोड़ कर सब पर एक इस पर और एक सेल्स रिटन को छोड़ कर नहीं इंफेक्ट सेल्स रिटन पर निकलेगा क्यों सेलिंग प्राइज अब लोडिंग निकालेंगे तो किदर आएगा सर इसका लोडिंग और इसका लोडिंग तो रिटन टू एच्चो का मैं इधर लिख र काम आएगा, loading के अंदर क्या क्या आ सकता है, return पे loading, और किस पे आ सकता है, आपका, मैंने थोड़ा सा mistake में गलत चला गया, loading यहां नहीं लिखेंगे, कहीं और लिखेंगे, आपको बस पता होना अच्छे किस-किस पे loading निकलेगा, यानि बड़ी सी बात है सर, इसके उपर भी loading निकलेगा, इसके उपर भी loading निकलेगा, इसके उपर भी loading निकलेगा, goods receive मैंने extra लिखा है, इसके उपर भी loading निकलेगा, good send तो यह तो समझाने के लिए था, मैं इसे मिटा दू, है न, अब इधर से आ जाते हैं, इसके उपर loading निकलेगा, इसके उपर loading निकलेगा, normal loss पे loading नहीं निकलता है एबनॉर्मल पर लोडिंग निकलेगा ट्रांसफर के उपर भी लोडिंग निकलेगा और क्लोजिंग स्टॉक के उपर भी लोडिंग निकलेगा समझ महीं बात पर इन लोडिंग को न हम यहां नहीं रखेंगे पहले क्या था इसके लोडिंग को निकालके हम इधर रख देते थे और इसके लोडिंग को निकालके इधर अब हमने क्या करा इसके लिए एक separate account बना लेंगे समझ रहे बात इसके अंदर तो यह content है ठीक है न अब पहले जैसे की depreciation के लिए एक अलग account बना लेंगे हだから भी बना लेंगे उस अकाउंट का नाम क्या होगा सर ब्रांच organism सब्सक्राइं यह रखेंगे अधर थर बनाते हैं कि और कई लोग ना इससे branch adjustment को मैं बता देता हूँ इसको बोलते है branch adjustment और कई लोग branch adjustment को ना बोल देते हैं ट्रेडिंग and profit and loss account ठीक है न कई वार सवाल में आएगा पिरपेर ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लोग अकाउंट आल्सो तो ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लोग अकाउंट किसका है branch adjustment का ही नाम है अब ट्रेडिंग profit and loss से ख्याल आया है यहां तो दो चीज़े बनेगी तो यहां तक हमारा उपर का हिस्सा रहेगा और यहां तक इसके नीचे का हिस्सा रहेगा यहां मान लेते हैं ट्रेडिंग और नीचे पी अंडल है पैसेज कुछ होगी है ना दो हिस्से में बाठ दिया ऊपर वाले हिस्से में स्रिफ लोडिंग लोडिंग का काम होगा जैसे इधर का स्टॉक है टू में तो इधर आएका बाई में बाई लोडिंग किस पे सर ओपनिंग स्टॉक है समझे रहे है और किस पे आएगा बाई लोडिंग गुड्स गुड्स सेंट पे और किस पे आएगा बाई लोडिंग अब इधर भी लोडिंग लिखना है इधर इसका लिखेंगे किस किस का आएगा इधर तू लोडिंग रेटन पे तू लोडिंग अब देखना नॉर्मल लॉस पे लोडिंग नहीं निकालते हैं मैंने टिक नहीं किया नॉर्मल लॉस फुल दिखाते हैं तू नॉर्मल लॉस यहां उतार देते हैं यानि मैं एक बात बोलू ना तो नॉर्मल लॉस पे 100% लोडिंग बोल सकते हैं हाँ पूरा मतलब 100 रुपे का है ना पूरे 100 रुपे ऐसा नहीं है कि 100 है तो उसका 20% प्रॉफिट है तो सिर्फ 20% बीस लिखेंगा नहीं पूरे 100 तो जो यहां नॉर्मल लॉस हुआ एबनॉर्मल लॉस इधर लिखते हैं टू लोडिंग कि इसका ABL लिख रहा हूँ ठीक है अब मैं माल लेता हूँ 1000 रुपे का समान था इसके उपर प्रॉफिट रखता हूँ मैं 20% का ठीक है लोडिंग बताईए कितना होगा हजार का समान 20% का profit margin है लोडिंग बताईए कितना होगा कौन बताईगा लोडिंग होगा बड़ी सीजी सी बात है मैंने हजार पे 20% रखता हो तो 200 रुपे वो आप उस पे मज़ जाईए कन्फ्यूज मत होईए कि 25 निकालेंगे 20 निकालेंगे कितना निकालेंगे 200 अब मैं अगर इसमें पूछू हाँ मैंने डारेक्ट बता दिया अगर मैंने कहा हजार पे 20% या नहीं 200 अब मैं बड़ा सिंपल सा एक सवाल पूछता हूँ कि बताईए इसमें profit का हिस्सा कितना है 200 क्योंकि loading को ही तो profit बोलते हैं अब cost का हिस्सा कितना है 800 तो यहाँ पे ऐसे सवाल का कितना आएगा सर 200 और जो उसका cost होगा वो भी तो नुकसान है वो p handle में चले जाएगा abnormal 200 उपर 800 नीचे मैं example में ले लूँ यानि नुकसान तो पूरा ही हो गया नुकसान होने से stock तो खतम ही हो गया अब profit का थोड़ी नुकसान हो जाएगा आपका नुकसान तो हमेशा goods का होगा तो जो goods का नुकसान होगा उसे p handle यानि यहाँ भेज देंगे और जो cost profit वाला हिस्सा उपर चला जाएगा ताकि हम इससे actual profit निकाल साँ समझ रहे हो अब इसके बाद क्या है सर transfer to branch इस पे भी loading निकाल लो transfer सर और क्या होने वाला है balance cd पे भी to loading closing पे खेक है न इसके बाद यहाँ दो समभावना ही बन गई सर दो समभावना ही कौन सी बन गई या तो gross profit ठीक है न तो मैं मानके चलता हूँ जादर से जादर तो GP आता है तो gross profit अगर आया है तो इधर लिख देंगे 2GP 2GP बिल्कुल वही है और इसका GP किदर आ जाएगा Buy GP अब यहाँ सारे खर्चे आ जाएगे सारे अब चाहे discount on debtor हो अब यहाँ पे आएगा यानि total खर्चे आ जाएगा पहले हमारा opening और closing debtor था तो adjustment लग जाता था बीच का खर्चा लेकिन अब अब चाहे भी या ब्रांच खर्चा करे head office खर्चा करे लेना देना नहीं है सारे खर्चे आएगे समझ रहे हो तो यहाँ पे सारे खर्चे क्या क्या हो सकते है सर discount bed debts और क्या हो सकता है हमारा salary जर्नल एक्सपेंस अधर एक्सपेंस सब आ गया है ज्यादा लंबा खीच के क्या कर आपको पता ही है के salary आज गया आपका office expense आ गया water below हो गया चाहे paper का खर्चा हो गया stationary का हो गया सब आ जाएगा अब कई बार अधर लोस में इंसरेंस company हमें पैसे दे देता है है इस दो यो से लिए हम वह हमारे लिए income है जैसे मान लेते हाजार का समान जला yeah no और यहां पर two side में finally आजएगा petty expense और यह ने बिल्कुल वैसा होगा जैसे outstanding में add हो जाता था पुराना दे रखा है outstanding में दे रखा है तो क्या करेंगा अपन add कर देंगे वही बिल्कुल same way रहेगा इसमें कोई बदलाव नहीं है ठीक है अब बाकी के account को समझो मैंने क्या बूला सर एक branch बनाएंगे यह यह बनाएंगे यह तो समझे डेटर क्यूं बनाएंगे क्या data account इसमें use हो रहा है सर हो रहा है पता वो debtor कहां यूज हो रहा है debtor का कुछ amount balance यूज हो रहा है कहीं यहाँ पर ये तो debtor से निकलेगा credit sales कई बार तो अगर आपको credit sales दे दे मतलब भी नहीं debtor का कोई लेना देना नहीं debtor का समझ में आ गया इसके बाद मैंने बोला सर एक क्या बनावा पैटी एक्समेंस पैटी एक्समेंस कहां यूज हो रहा है अगर दे दे आपको करेंट इयर का पैटी एक्समेंस इस पर मैंने बाकी बोला था अलग से डिसकस करेंगे जुरत ही नहीं है इसके बाद एक मैंने बोला bank account तो sir bank account की जुरत पढ़ सकती है आपको cash sales निकालने के लिए तो अगर सारी जानकारी है तो branch, account, stock, debtor system बस यही है इससे अलावा कुछ नहीं और बाकी की जो account बनेंगे इसकी help करने के लिए बनाया जाएगा पहले concept को, thought को समझ दिया आप समझ रहे हैं एक account क्या है stock stock कितना असान है इधर से आएगा stock और इधर से निकल जाएगा बाकी इसमें से कोई हमेशा पता इसमें क्या निकलेगा answer में balance CD ही निकलेगा जाद से जाद और उसके बाद जितने भी इसधर की side है सभी के हम क्या करेंगे 2 वाले का जितने भी loading है buy में ले जाएंगे किस में branch adjustment में और buy वाले का कहा लिएंगे और वहाँ से निकलेगा GP और P handle में सारे खर्चे डाल के हम क्या निकाल लेंगे even तो अभी पहला सवाल किया था ना हमने तीसरा सवाल किया था वो as per debtor system किया था और उसी को मैं इसी method से करूँ तो answer same रहेगा कोई फरक नहीं आएगा कई बार question भी ऐसा आपके book में भी सवाल होगा कि verify also stock debtor system का question होगा वो कहता है verify also तो कहने का मतलब है भई या stock debtor के system से निकाल ले तू net profit और तेरा net profit निकल गया न तो एक बार debtor system से भी निकाल ले अगर match हो जाता है तो verify हो गया same सवाल कोई हाँ दो बार करके पूछ लेता हो तो वो exam में तो नहीं आएगा यतना लंब लेकिन बुक के अंधर आएसे question आपको मिसकते हैं एवन गीवन भी है पहले बताईए सर अलग अलग बनाएंगों ऑब बच्चे बोल रहे हैं सर इसे अलग अलग बनाएंगे या एक में बताईए यहां तक कोई डाउट को यहां तक कसी बच्चे को डाउट कि स्वाज में आ रहाいい पूरा थीक है तो अभी एक सवाल हम करने नहीं जा रहे हम सवाल यहां पर बताना कहा जाएगा ठीक है ना एक कोश्चन आपको दिखाऊंगा और आप बता देने कहां कहां जाएगा ठीक है या बुक दिखा तो बुक से पढ़ देता हूं मैं कोशन आप निकाल के देदो एक कोशन ब्रांच डेटर स्टॉक डेटर सिस्टम वाला मेरे सामने ना मैं बोलता जाओंगा जितने बच्चे लाइब में ना वो भी साथ के साथ जवाब देंगा चुप चाप नहीं बैठना और मैंने यूटूब का लिंक भी दे दिया है आपको मैं दुबारा शेयर कर देता हूं कि भाई सब्सक्राइब कर लो इसी पर आगे की नोटिफिकेशन में डालूँगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो पुराना चैनल हमारा हैक हो चुका है जो बड़ी दुख की बात है देखो कुश्चन नंबर 10 है ठीक है तुरिफ आपने ये बताना है जाएगा कहां ठीक है अगर आपको ये चीज़े समझ में आ गई न आप बता सकते हो जाएगा कहां कुशन नमबर दस में कहता है ये कुशन में कहता है आगरा हेड आफिस सरप्लस गुड्स ब्रांच अलवर है उसमें भी है अलवर वाला हाँ अलवर वाला है या नहीं है है मैंने कराय हुआ है स्टॉक विज ब्रांच आपका 66,000 है 66,000 है भाई और प्रोग्राम के अंदर 14 ओनर्स के अंदर 10 पुरानी बुक में 11 भी हो सकते देख लिए आपके पास किताब है ठीक है किताब है आपके पास अब यहां पर गीवन है स्टॉक एट इनवाइस प्राइज 66,000 रुपे स्टार्टिंग में गीवन है ठीक है ना मैं पढ़ दू इसको अभी हम सवाल नहीं कर रहे है जस्ट आपका नॉलिज टेस्ट कर रहे है कि कितना आपको समझ में आ रही है मेरी बाते तो पहला पॉइंट गीवन है स्टॉक ब बताईए लाइव वाले बच्चे भी बता दें फटा फट कहां जाएगा ये स्टॉक अकाउंट के डैबिट साइट इसके बाद अगला पॉइंट है डेटर एक एक दो हजार बीस का डेटर तो अब ये डेटर अकाउंट बनाना पड़ेगा मैंने हाला कि बनाया नहीं है त आगांट इसके बाद देता है पैटी केस का बैलेंस 2020 का ये पैटी केस अकाउंट के अंदर जाएगा यानि ओपलिंग बैलेंस जिस अकाउंट से लिलेटी यह वहां पहुछा देंगे केथा गूट सरीफ रॉम हैड ऑफ से कहां जाएगा ये इस गोड सरी प्रूम हैड ऑस कहां जाएगा, branch के debit में जाएगा, समझ में आ रहा है ना, अंजली ने भी जवाब दे दिया है, चेहता है, credit sales, कहां जाएगा, स्री, goods return to HO, कहां जाएगा, branch stock, branch account नीए, branch stock बोलना है, branch stock के, credit side, return है न, credit sales कहां जाएगा, sales return कहा जाएगा debit में जाएगा और data में भी जाएगा sales return data में आता है नहीं आता अभी करा था आता है ना वहाँ भी जाएगा cash sales भी यही पर आ जाएगा stock account के credit side में allowances customer already adjusted discount P&L के debit में आ जाएगा ठीक है इस पर discuss करेंगे मैं यह नहीं कह रहा है कि आप यह question करेंगे मैं बोल रहा हूँ कि यह question इस type के हम देखेंगे cash receive from debtor कोई काम है क्या कहा जाता है cash receive from debtor debtor account में जाएगा यह discount allowed to debtor P&L में भी जाएगा और debtor में भी जाएगा expense petty cash salary salary यह सब दे रखा पूरा question करूँगा तो hundred percent आपकोश यह रोजाएगा बस ऐसे है मैंने जितना आज की class में चर्चा किया है बच्चा अगर इस class को अच्छे से देख ले ना अच्छे से समझ ले तो कोई भी question कर सकता है सिर्फ understanding develop होना चीए और जो बच्चा सिर्फ इसको उतार लेगा और उसके बाद question करके पढ़ पढ़ के लिखेगा आरे good receive इधा रहा यह इधा रहा तो नहीं कर पाएगा यानि इसके अंदर क्या है logic है simple भी यह stock account है इधर से बढ़ाना है इधर से घटाना है इसका loading उठा के हमें buy side करना है इसके help करने के लिए कुछ account बन सकते है debtor, petty cash, bank और भी कुछ बनाना चाहे तो बन सकता है debit side clear यहां तक तो हम कल सुभे 11 बजे class रख रहे हैं 11 बजे आली class के अंदर हम कम से कम 3 सवाल करेंगे इसके जिससे हमारा यह branch account खतम हो जाएगा बड़े बड़े 3 सवाल देखेंगे कल हम और कितने question है total 32 inter department branch यह तो अभी नहीं करेंगे departmental branch तो अलागी chapter से करेंगे तो सर सवाल है 28 तो कल 3 question करेंगे 3 question करने के बाद आपको 10-12 question दे दूँगा मैं homework के लिए जो कि आप करोगे और main चीज़ देखो मैं यहाँ पे मेहनत तो करी रहाँ आपके paper बहुत पास आने वाले हैं आपको थोड़ा अपना भी effort लगाना है अपना भी दिमाग लगाना है इसके अंदर solution भी गीवन है तो कई बार आप जब रुक जाओ उस solution की help लेना अगर solution के देख के आपका understanding concept के हिसाब से match कर गया और वो solution वहीं पर डला है तो छोड़ देना लेकिन आपने solution को देख के answer को tape दिया लेकिन समझ में नहीं आए कि वो solution ऐसा क्यों लिखा गया था तब आपके लिए problem है वो चीज़े आप मेरे से पूछोगे वाटसप पे खीक है ना समझ में आ रहे हैं तो फटा फट से इसको note कर लीजी आप जितने offline बच्चे हैं और online वाले भी बच्चे note कर लेंगे इनको video मिल जाएगा कुछ बच्चे कह रहे थे सार एक class missing था मैं देख लेता हूँ सर कौन सी class missing रह गई थी हाला कि तीसरी class मैंने डाल दी थी फिर भी मैं check कर लेता हूँ कौन सी रह गई थी भाई कौन सी रह गई थी उस दिन मैंने सुबह सुबह class लिया था कौन सी तारिक था वो Saturday था Tuesday था हाँ Tuesday को कितनी तारिक थी आपके तो लास क्लास के अंदर हमने format पूरा देख लिया था हमने नाव हर किसी को ये पार्ट वीजवल है तो बता दीजिए फटा फट से और जिसको वीजवल नहीं है आपके किताब जे आर मोंगा का question है ये ठीक है एक basic सा question है पहले question पड़ देता हूँ मैं account बना लेते हैं हम stock debtor system कर रहे है सर सवाल एक बच्चे ने पूछा मेरे से सर कैसे पता चलेगा कि ये stock debtor system है या debtor system है देखिए branch expense क्या कहता है देखो कहता है from the following particular branch prepare क्या क्या prepare करना है branch stock account okay branch stock account के बाद और क्या prepare करना है branch debtor account okay उसके बाद branch expense account okay इसके बाद branch adjustment ये line जो है ना इसने clear कर दिया कौन सा method है ये stock debtor system और कौन सा बनाना है books of account तो देखो ये ना question खुदी selfie कह रहा है कि यह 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 तुम्हें बनाने है तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि भी यह इसमें जरूरत है या नहीं आपको बनाने पढ़ेंगे उस situation में ठीक है तो फटा-फट से हम account भी draw कर लेते हैं सबसे पहले कौन सा बना लेते हैं last class में बनाये था ना हमने branch stock account ज्यादा बड़ा नहीं बनता यह छोटा सा ही रहता है क्यूंकि ज्यादा जानकारी आती नहीं है इसके अंदर कि हांजे कि हांजे कि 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 अचे कि अचा वांपत में कि इसकी नहीं हीं तुछ कि आनक Main कि मशने नहीं ळादka कि अचसान के इसके जैन कि दिए कि औरी अवा तुण कि कार ग तो जी यदि अब ब्रांच डेटरतर जो है न इस्टा ब्रांच अप्ट यह bard अपर व digestive की का थोड़ासा ज्या था कमी होने के कारण मैं अपने हिसाब अजय एपट अपर देटर बना लेते हैं इस ए नहीं फिर बाद में बच्चे भी बोलते हैं जिनके पास नहीं है वो बोलते हैं हमारे पास किताब नहीं है कुछ बच्चे किताब लेतें नहीं है हर किसी की अपनी-अपनी मजबूरी है प्रणी प्रणी प्रुब एक बुलावा है ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट ओके तो ना हम मैं एक पीछे का भी पेज ले रहा हूं इसके लिए क्योंकि मुझे जुरत पड़ेगी मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ आपके लिए ब्रांच अड्जस्मेंट अकाउंट और अड्जस्मेंट का एक और नाम क्या होता है ट्रेडिंग प्रॉफिट अन लॉज चलिए सर एक ब्रांच एक्समेंट भी बनाने ना में एक एक करके पढ़ेंगे जहाँ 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 जाना होगा हम करते जाएंगे सबसे पहले सवाल देख लेते हैं क्या क्या कह रहा है सवाल के अकॉर्डिंग चलना है हमें कुश्टन के अकॉर्डिंग चलना है कहता है कि अब याद रखना हमारा कॉस्ट के ऊपर हम कितने परसेंट मार्क अप लेके चल रहे हैं पच्छिस अभी मैंने एक शब्दी यूज करा क्या मार्क अप तो एक्जामनर डराने के लिए इतने शब्दी यूज कर लेता है ना एक्जाम में आ जागा कॉस्ट प्लस पच्छिस परसेंट नहीं कॉस्ट प्लस मार्क अप पच्छिस परसेंट नहीं कॉस्ट प्लस मार्क अप पच्छिस परसेंट नहीं कॉस्ट प्लस मार् का वो cash sales हो जो भी हो मारा इस deposit to the credit HO और HO को हम deposit कर देते हैं from the following particular branch आगे कहता है sir debtor starting में given है और ending में 12,000 और 14,000 तो debtor account मैंने यही बना रखा है तो debtor के लिए क्या word use करने वाला हूँ to balance to balance BD कितने 12,000 और इधर के आजाएगा buy balance balance CD 14,000 किसी को कोई दिक्कत पहले 2 point हो गए हमारे done inventory with the branch at invoice price opening और closing opening 16 और closing 17 तो two balance BD कितने 16 और buy balance 17 clear इसके बाद कहता है cash sales during the year तो यहाँ पे तो sales आ जाएगा और इसके अंदर cash भी रहने वाला है कितने 60,000 और कहता है total amount deposit to HO during the year चलिए इस पे star लगाते हैं देखिए यहाँ से क्या-क्या निकाल सकते है return goods to HO at invoice price तो buy return कितना return एक लाख नहीं यह भी कर लिया salary paid कितना paid किया है salary paid किया है इसने 6000 और rent paid किया है 4000 discount allowed to customer salary और rent आ जाएगा सर पीछे पीडल में आ जाएगा to salary 6000 और to rent कितने 4000 इसके बाद आ जाते हैं सर discount allowed to customer दो जगा एक तो डेटर में कितने रुपे 2000 दूसरा आ जाएगा हमारा यहाँ expense में to discount समझे रहना पहले आप क्योंकि कुछ चीज़े जो account में जा रहा है तो पीडल में तो आनता है पहले ऐसा नहीं होता था पहले आले system अब आगे आ जाते हैं discount के 姜़िस यहा जाएगा bye का एक हजार रुपे ता एक हदार रुपեर अधे यही बचैज़ा आजाएगा हमारा कहां सर यही बेड़ेट आजाएगा two की एक हजार रुपया कश्छ चलिए चलिए इसके बाद आगे spoilage, spoilage क्या होता है nest हो जाना, समान का nest हो जाना good का nest हो जाना, किसी कारण की वज़े से यानि एक तरीके से बरबाद हो गया हमारा समान और बरबाद हो गया तो loss है यह अब यह वाला spoilage जो होता है हमेशा abnormal loss होता है हमेशा ध्यान रखिएगा spoilage कोंसा होता है हमारा ABL abnormal loss, तो spoilage इधर लिख दे 2000, कई बार examiner पता है दिखाने के style अलग होता है, वो यहीं पर loading को अलग-अलग कर देते हैं, कि इतना part मतलब trading में जाएगा और इतना part branch adjustment में जाएगा तो confused नहीं होना, आप दोनों को जोड के देखें, वो पता है क्या करेंगे, मुझे पता है कि cost plus 25% है, तो sales पे 20 होगा, तो वो क्या करेंगे 1600 दिखा देंगे, branch adjustment में इस तरीके से लिख देंगे, तो घबराना नहीं है, आपको लास्ता किसी तरीके से चलना है, ठीक है, चलिए, यह सारा information put कर दिया, आप एक पे star लगा रखा, तब इसको ध्यान से देखिए, कहता है कि total amount deposit HO, जो पैसा मेरे पास आया, वो ही मैंने HO में deposit किया, अब मेरे पास total पैसा जो HO में deposit किया, वो किया 27,000 का, क्या हमें bank account भी बनाने को बोला गया है, एक 37,000, bank account तो बोला नहीं गया, समझिएगा, और मैंने नगद में sales किया, कितने का, नगद में sales किया, तो आप दिमाग लगाईए, कि सर 60,000 नगद में sales किया, और अब branch को आपने 27,000, branch ने head office को 1,27,000 कैसे भीज दिया, तो obvious से कहीं और से भी पैसे आये होंगे, तो पैसे आने का जरिया क्या है, जो बच रहे है बीच में, कितने बच रहे हैं हमारे, 67, जो ये 67 है, तो ये उधार वाला पैसा आया होगा न, यानि credit, debtor से आया होगा, credit sales कह लो, ये किस से आया होगा, debtor से, लेकिन अगर ये सारे खर्चे मैं ही पे करता, तो ये पैसा debtor से नहीं आता, क्योंकि वो भी घट जाता इसमें से, especially यहां कह रखा है, all expense of the branch are paid by H.O, तो मैंने तो पे नहीं किया भाई, वो payment को न कर रहा है, H.O, तो मेरे पास total 1,27,000 आया, 1,27 में तो यह 60,000 का तो cash sales था, बाकी उधार sales होगा, यानि collection from debtor, तो क्या यहां पे हम word use कर सकते हैं, collection from debtor, कितने रुपे, अब देखो यहां से क्या निकाल पाओगे आप, two में balance आएगा, क्या निकाल पाओगे, समझ रहे हो, और यह credit sales कहां use कर लेंगे, है ना, समझ रहे हो कैसे link हो रहा account, देख रहे हो ना, अब आ जाते हैं हम इस पे, उसने क्या कहाता ही किए, branch expense account भी बोला था, हला कि, तो branch expense account है, जो कि finally जाएगा branch adjustment में, ठीक है ना, finally कहा जाएगा branch adjustment में, हाला कि मैंने यहाँ लिख दिया है, हमें लिखना क्या चाहिए था salary, हाँ, भूला हुए सवाल ने तो बनाना पड़ेगा, देखो salary इधर आ जाएगा, और, rent इधर आ जाएगा, और, discount नहींए, discount तो देखो branch expense मतलब जो कि payment कर रहे हैं, ठीक है, अभी मैं बता दूँआ, इस वाले account को थोड़ा hold कर देते हैं, ठीक है, नहीं तो फिर confusion ना हो, यहाँ तक सब कुछ बढ़िया समझ में आ रहा है, ठीक है, चलिए, अब आ जाते हैं, फटा-फट से account को closing के time पर, मतलब यह सारा हमने information ले लिया, जितने भी बच्चे live में है, जितने भी बच्चे, फटा-फट बता दीजिए, कोई doubt चाहिए, offline में बच्च चाहिए, किसी को कोई doubt बता दीजिए, यहाँ तक समझ में आ रहा है, बहुत simple चल रहा है हमारा सब कुछ, ठीक है न, clear है यहाँ तक, ठीक है, चलिए, अब यहाँ से सबसे पहले total, अगर हम करते हैं, तो यहाँ से total, शायद कुछ ना निकले, और कुछ निकलेगा, तो इधर shortage, और इधर निकलेगा, तो surplus भी आ सकता है, समझ रहे हो न बात को, तो total करते हैं, अब यहाँ पे देखो, समान 16,000 का और 20,000,000 में रहे हैं, तो आया होगा न समान तो, कहां से आया होगा, हो से आया होगा, तो वो balancing figure आएगा, टोटल कर लेते हैं सर, 87 इसको कर लेंगे, यहाँ जाएगा 120, नहीं, 127 आएगा, नहीं, 127 तो नहीं आएगा, 67 यह तो यहाँ पर नहीं आएगा भाई, यहाँ पर निकालेंगे ने, टोटल करके credit sales तो यहाँ से उठके जाएगा, यह टोटल 84, एक चालिस तो अकेला यहीं से, 14 आ जा रहे है, 34, इज़र, और यह 74 यहाँ आएगा, और 134, वाई गलत सलत क्यों बता देते हूँ, एक लाग, 32 इसका टोटल करिये, 137, 149, और 149, 50 मान लो, 156, 156, मानेस 16,001, सर, 140, तो यह देखो, यह किस पे है, IP, यह किस पे है, कहा गया, कहा गया, कहा गया, IP, जब सब कुछ, IP पे और यह तो cost निकला न, तो अब इसे IP पे बनाना पड़ेगा, इसमें add करो, profit, कितने percent बोला है, cost के उपर, that is cost निकला, cost के उपर 25% add करो, 25%, 70%, 35%, और कितना बन रहा है, इसमें, भाई, यह calculator बदलते हैं, क्यों नहीं गलत बताता है, एक 75%, मैं भी एक बार देख लूँ, सही IP निकाला है, एक बार book में चेक करी है, मेरे इसाब से, यह IP पे ही आया है, एक 40, एक 40 ही आया है ना, इस पे हाँ, क्योंकि यहाँ पे इसने कर दिया है, क्योंकि सारा sale में ही चल रहा है, तो यह भी sale ही आ जाएगा, यह क्या आ गया सर, एक 40, ठीक है ना, यह दोनों account समझ में आ गया, यह difference balancing figure, नहीं, यह सारा sales पे है, और इधर भी sales ही है सारा, तो बीच में difference भी sales पे ही आया होगा, नहीं, वो अलग से question बोल देगा, अभी एक question देखेंगे, वो बोलेगा लग से, ठीक है ना, यहां तक सब को समझ में आ गया, यह दोनों account का enter link, अब सार इसके loading को लेना है, opening पे loading वैसे तो इसने बोला, cost plus 25%, तो आपको पता है कि वहाँ पे हम क्या लगाएंगे, sales के उपर कितना बनेगा, table याद करवाए था, तो 16 दुनी 32 और 14 दुनी 28, तो इधर buy side में जाएंगे, buy side में loading, loading किस पे, opening stock पे, sir 32, और buy side में loading, loading किस पे, sir, good send पे, जो की निकाला है, 28,000, ठीक है, अब आ जाते हैं इधर, अरे वो कोई दिक्कत नहीं, वो spoilage को minus कर दिया होगा, ठीक है, तो यह आगा है, return वगर अभी उसना adjust कर दिया, वहना आप देखना सारा सहिम हैगा, अब इस पे तो निकलेगा, ने, return 5000, 5000 पे 20% कितना 1000, उसका loading इधर आ जाएगा, return का, return का 1000, ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं, सर और किस पे आएगा, spoilage, spoilage कुन सा loss है, abnormal, abnormal का क्या treatment बताया था सर, कि यहाँ पे आएगा आपका loading, और उसका बाकी बचा हुआ, पी हेंडल में, ठीक है, याद आए आए आपको, तो फटा फटा आ जाते हैं, सोला सो, समझे बाद, ठीक है, इसके बाद आ जाते हैं, और क्या है सर, closing stock, 17,000 पे 3400 बनेगा, टू loading, यह है सर, closing stock पे, यह है ABL पे, यह bracket में लिखना है, और यह है सर, return पे, loading, कितने हैं, 3400, पटा फट जीपी निका लिए, 28 और 3, 11, 31, 200, है न, 31, 200, यहां पे आएगा, 2 जीपी, जीपी करिए, 38, 48 माइनस करिए, कितने, बताइए, अरे भाई, 31, 200 में से आप 38, 27, 26, बाई आ जाएगा, जीपी, मैं कह रहा हूँ, इस calculator को, यूज करना बंद कर दो, आप original calculator ले लो, नहीं तो परिशानी रोगे, इसमें तो कराई है, spoilers तो एड़ी है, आप जाए, यह समझ में आया, अब यहां से final के आएगा, NP, सर्च 26, 400, पटाफट देखे, क्या हम, निकाल पाएए, NP, बुक से एकदम, मैच होना चाहिए, हाँ, amount इदर उदर, बुक से दिख सकता है, branch expense, अभी अलग से समझा दूँ, अब अब आए, अब आए, अब आप एक चीज़ आपको बिल्कुल समझ में भी आ गया, अकाउंट की demanding पे अगर जाएं, तो अकाउंट कितने demand कर रहा था, अकाउंट बोलड़ा था सर, number one बनाईए, stock account बना लिया, number two बनाईए, branch adjustment बना लिया, number three बनाईए, debtor बना लिया, number four इसने कहा है कि expense भी बनाईए, मैंने expense account नहीं बनाया, इसके बदले मैंने इसके अंदर ही put कर दिया expense को, समझ में आ रहा है, अब expense account बनाईएंगे, तो expense payment होगा न उसको, और payment को अंदर है, echo, ठीक है, तो हमारे लिए खर्चा, अब ये खर्चा जो है, हमने तो dollar P&L में, तो खर्चा क्या होगा, expense to bank, या फिर हम क्या कर देंगे, echo कर देंगे, क्योंकि echo देगा इसको payment, और echo to bank कर देंगे, तो expense account में, जिसका payment होना है, जिसका वो सारे खर्चे दिखा देंगा, आपके किताब में कर भी रखा होगा, दिखाओ, इसा हटाव देखिए, बनाया है, नहीं बनाया है, पता नहीं, नहीं, bank account बनाने के बोला ही नहीं है, आप बनाना चाहते हो, बना सकते हो, bank account मुझे बनाना होता हो, तो मैं इधर लिखता है, two balance BD है नहीं, by balance CD है नहीं, collection from cash इधर आ जाता, payment इधर आ जाता, balancing figure निकल के आ जाता क्या payment to debtor, मतलब collection from debtor आ जाता, वो बनाना चाहते हो, तो बना सकते हो, आप किताब के अंदर देखोगे ना, देखो branch अलबर पी इंडल अलग से बना दिया, branch debtor expense बनाएं नहीं किया इसने, कौन सा question चल रहा है हमारा, आगरा ही है ना, अच्छा, ये expense बना रखा है देखो, सबसे पहले branch expense में क्या है, salary और rent, मैं इधर रिख रहा था, ऐसे salary और rent, इन्होंने bracket में डाल दिया, फरक क्या पड़ता है, ठीक है, और इधर buy side में देखो, क्या लिख देखो, इसमें branch adjustment, कहां जाएगा ये, branch adjustment, पी इंडल में ले जाओ, 10,000, और एक खटा amount यहां ले गए 10,000, मैं दुबारा बताता हूँ, देखो, समझो, वही चीज मैं कर रहा था, मैं पता क्या करना चाह रहा था, मैं चाह रहा था कि भी यह खर्चे का account बोला है, तो जो खर्चे का payment करोगे, उसको लिखना है, जो payment, तो salary होगा, salary 6,000, उसके बाद rent होगा, रेंट कितना, 4,000, क्या discount का payment होता है, क्या bed rates का payment होता है, क्या abnormal loss का payment होता है, नहीं, और कौन कहां लेके जाएंगे, इन सभी खर्चे को तो यहां भेजना ही है न, ये कौन सा है, branch adjustment fee handle, सर कितना आएगा, 10K, 10K, और 10K, और ये 10K exactly उठके आ जाएगा, यहां पे, जो ये वाला point है न, मैं यहां पे circle भी कर देता हूँ, ये वाला point मैंने यहां अलग-अलग दिखाया, इसके जगह पे क्या लिखे दोगे, अब सीधा 10K, और यहां पे जो आएगा, वो आजाएगा, अब आंसर में भी check कर सकते हैं बस, समझ रहे हैं, clear है, तो इस तरीके के question 15 नंबर में पूछे जाएंगे, bank account, ये लिजिए, चलिए bank account कहा रहे हैं, bank account के अंदर देखिए, सबसे पहले bank account के अंदर, हमारा पैसा आएगा, इस साइड में जाएगा, इस साइड में, तो पैसा भेजा है हमने H.O. को, buy H.O. को भेज दिया कितना, 127, और मेरे पास आया cash sales से, cash sales से कितना आया, 60, अब तो कुछ लेना देना बताया नहीं है, तो 127, 127, तो बाकी जो बचाना, समझवा रहा है, मैंने collection from debtor लिखा, although यहाँ पर आपने debtor लिखना चाहिए, समझ मैं एक और सवाल देखें, बच्चों ने, हाँ, इसका, यह debit है, हमेशा यह debit इधर ही रहता है, दुनिया में ऐसा कोई इस आकाउंट नहीं है, जिसका इधर credit हो जाए, कोई भी दुनिया में कोई भी अकाउंट हो, debit इधर होगा, credit इधर होगा, balance BD depend करेगा, liability है, तो balance BD credit से start होगा, यानि घर यही है, अब भाई है, जिसको credit में जाना है, तो वो इधर चले जाए, यह निके credit को उठाके इधर लिया है, ठीक है ना, तो वो चीज़े काउंट है, चलिए यह सवाल हमने कर लिया, फटाफट किसी बच्चे को डाउट, branch expense में ही expense आएगा, दो ही expense, बिल्कुल दो ही, जिसका payment करेंगे ना, वो ही expense आएगा सरफ, कैसे होना है, heading, ताकि आपका सवाल उसी के वज़े से रुखेगा, अब देखिए, अगर इसके heading पे जाए, तो goods sent to branch not given, समझ में आया है, और इस सवाल में, हमने stock में से क्या निकाला था, goods sent, ठीक है, यह तो हमने करी लिया, यह आपका journal सवाल है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, जो कि आपको सोचना होगा, सर यह journal सवाल है, तो इसमें कुछ heading भी नहीं डाला हुना, बोला भाई, तु एक बार एक question दे दिया, एक बार करके देख लो क्या आता है, ठीक है, goods receive echo से ठीक है, सबकुछ एकदम जनल है, बस यहाँ पर एक point आ गया, customer selling price already adjust while the invoice, चलिए मैं इसके उपर star बना जिता हूँ, और आप बहुत सारा दिमाग लगाईएगा, इस पर आपने खुद करके देखना है, यहाँ पर रुकोगे मुझे पता है, फिर भी आप एक बार दिमाग लगा हुए, फिर मैं clear करूँआ न, तो कभी exam में भूलोगे नहीं हो, ठीक है, मैं पहले यह चीज़ बताएथा हूँ, चलिए, अब अगले सवाल पर आ जाते है, इसमें क्या point है, कहता है stock at the end not given, तो यानि सर इस सवाल का key point इनका क्या है, बताने का, जो हम stock account बनाते हैं न, जो balance CD हमें given होता था, वो balance CD हमें given, तो सर यह balancing figure निकल जाएगा, यह सिखाना चाहरा है इस सवाल में यह, बाकि सब कुछ सेम है, देखो stock opening दे रखा है, अन कार लिमिटेड है, दो branches, एक जैपूर है और एक लखनव हुआ है, goods are invoice branch cost plus this, expense यह, from the following necessary stock debtor system, अब हमें यह पता करना है कि भाईया, हमारा जैपूर है, तो कौन से ब्रांच है, जैपूर ब्रांच, हम कौन से ब्रांच है, जैपूर, अब कहता है कि goods लखनव कहां कहता है, goods transfer from लखनव से जैपूर, तो हमारे पास आया है, तो कहां आएगा, नहीं हमारे पास आया है stock, इसी वो आने कहता है कि goods transfer from लखनव branch to जैपूर branch, तो कहता है, show the profit earned at जैपूर branch, हम जैपूर branch के लिए काम कर रहे हैं, ध्यान से समझेगा, हम किस के लिए काम कर रहे हैं, और लखनव से समान आ रहा है हमारे पास, तो हमारे stock क्या होगा, कम होगा जिर्ब समान आएगा तो, बढ़ जाएगा ना, देखो हम हैं जैपूर, लखनव अलग है, लखनव से समान हमारे पास आ रहा है, तो stock क्या होगा, बढ़ेगा, तो stock बढ़ेगा, तो stock account में impact आएगा, और stock account के किस साइड आएगा, debit side, यह हम पिछली class में हमने थोड़ा बहुत दिखाता है, इस पॉइंट में यह आप से करवाएगा, कहता है आपका shortage, सर यह जो shortage होता है ना, इसको normal loss मानिए, याद रखिएगा, shortage को क्या मानना है सर, normal loss मानना है shortage को, normal को, बच्चे कह रहे हैं सर, we voice cut रही है, अब चेक करिएगा, clear मैंने थोड़ा से window shift कर दिया थो, shortage of stock branch, at branch, एक होता है, एक दे रखा है shortage, और एक shortage branch में है, तो सर हमारे branch वाला part है, यह shortage पता नहीं तेरा कहां पे हुआ है, echo में हुआ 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 हुआ, तो यह काम का नहीं है, दो shortage दे रखा है, एक branch का shortage दे रखा है, और एक बोले के भाई, पता नहीं कहीं पे हुआ है, तो हम कौन से वाला shortage consider करेंगे, branch वाला, ठीक है, तो यह हमारे काम का नहीं है, बाकि branch expense account दे रखा है, तो इसमें कुछ major point मैं discuss करता जा रहा हूँ, जो आपको सवाल करने में help करेगा, ठीक है, और although जो मैं discuss कर रहा हूँ ना, ये वीडियो भी आपको मिल जाएगी, ताकि आप बाद में देख पाओ, कि इसमें क्या मैंने बताया था, एक्स्ट्रा जो की question आपको रोख सकता है करने से, ठीक है, चलिए, इस सवाल में सब कुछ गीवन है, सब कुछ गीवन है, सब कुछ गीवन है, सब कुछ फिर भी इधर balancing figure निकलेगा, किस side balancing figure निकलेगा, by side, तो by side में जो balancing figure निकलेगा, that is shortage होगा, वो क्या होगा, तो इसका heading यही दे रखा है, shortage आपको निकाल लेना पड़ेगा इसमें, तो shortage कहां निकलता है, by side में, जो भी balancing figure होगा, आप answer में भी check कर सकते हो, check करते जाएए, बाकी सब कुछ debtor, better, good sent, invoice price, सब कुछ गीवन है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं है, return to branch, cash received, discount allowed, branch expense paid by HO, branch account invoice, branch debtor, check कर यहाँ, shortage ही निकल रहा है, ठीक है न, और prepare branch, book में branch, stock account बनाते हैं, branch debtor बनाते हैं, branch expense अच्छी लिया, branch adjustment, तो वही चल रहा है, ठीक है, sir surplus at branch account, एक यहाँ पर, sir इस account में आपसे क्या सिखाना चाहता है, वो, सिखाना यह चाहता है, इस account में का, भईया, branch में सब कुछ given है, सब कुछ stock में given है, सब कुछ stock में given है, लेकिन इधर फिर भी comfort, ज़्यादा आ रहा है, तो आप इधर जो balance आएगा, उसको match करेंगे, surplus, यानि सब कुछ given है, sir, opening stock given है, closing stock given है, shortage, abnormal loss, सब given है, फिर भी balancing figure कि इधर आ गया, इधर आ गया, अब इसको किस नाम से लिखे, तो इसको लिखना होता है, surplus के नाम से, अब देखा आपने, सब कुछ given है, balancing figure buy में आ रहा है, तो किस नाम से shortage, सब कुछ given है, balancing figure 2 में आ रहा है तो, और shortage को कौन सा loss मानना है हमें, normal loss, abnormal बता है, normal बता है, normal, और ऐसे इसको क्या मानना है, आपको normal profit है, तो जब branch adjustment में जाएंगे न, तो ये वाला 2 में निकला है, तो किधर जाएगा, buy में पूरा surplus आ जाएगा, जो भी निकलेगा, loading, waiting कुछ ने, पूरा, normal loss को भी क्या करते हैं, पूरा ही दिखा देते हैं आपन, तो ऐसे ही ये पूरा आ जाएगा, समझ रहे हैं, देखे आप answer में देखे, बस एक एक adjustment, मान लो adjustment ही हो गया सार, दिखाए बुक दिखाए निखाना, प्रोग्राम और समय हो गाई ये सवाल, 17, यह यह न, अब यहाँ देखे, question में न, surplus निकल रहे हैं, कितना 11,000, आप देखेंगे, पूरा 11,000 पुट कर दिया, उसने, branch shortage को न, abnormal मानना है आपको, मैंने गलत बूल दिया, branch shortage को abnormal मानना है, देखो, spoilage को भी abnormal मानना है, और shortage को भी abnormal मानना है, ठीक है, यह ध्यान रखे, लिख लेजी आप, चाहे shortage निकले, वो भी abnormal, और spoilage निकले, वो भी abnormal, अब नार्मल, और जबकि अभी पीछे करा था हमने साइद यहाला सौटेज वाला कुशन ना स्पोईलेज पर अबनॉर्मल के इमान के करा था ठीक है ना हो जाएगा ये भी आप इसमें सवाल में देखिए ऐसा कौन सा पॉइंट है प्र भी डिसकस कर लेता हूं कहता है भया ब्रांच ले भेजें समान कहता है कॉस्प प्लस पचास पर संसे रिवीजन ऑनली यह करने में मजा आएगा revision only में पता ही क्या होता है मतलब तुमने सब कुछ सीख लिया है एक बार इस सवाल को कर लो अगर ये हो जाता है तो समझ लो जितना concept पीछे कर रहा है वो revision हो गया है तो मैं ये वाला सवाला भी करने वाला हूँ revision only इसको लगा लेते हैं स्लाइड से spoilage चलिए सर चलिए और नीचे देखो पता है क्या लिखा हुआ है जो मैं बता रहा था देखो मैं न क्योंकि मैंने इस book को इतनी बार करा दिया ना बच्चों को मुझे तो पता ही है क्या पूछा जाएगा इस book में पिछले 10 साल से तो यही book करा रहा हूँ बच्चों को देखो पहले मैंने बताया था कि लास्ट में सवाल में आपसे क्या बोला जा सकता है verify net profit by branch बताया था ने एक सवाल दे देगा आपको और वो दो तरीके से पूछ लेगा इसमें वोई है क्या बोल दिया आपको branch डेटर से बनाईए और लास्ट में बोलता है verify net profit भाई कैसे करें बोलता है डेटर वाला system से बना लो और हो जाएगा verify तो इसको दोनों method से करके देखना है ठीक है ना समझ में बाद आपको paper exam में नहीं आएगा exam में एक ही method आएगा यह अपने आपको check करने के लिए भाई आप सीख रहे हो जो सही सीख रहे हो कितना सीख रहे हो मतलब कि आपको एक पता देना कि भाई आप दोनों method में से profit सेम ही आता है चलिए सवाल आपके सामने है डीपक कहना है कि सर वाट्सक पर वाट्सक पर डाऊट्स on बिल्कुल करते हैं लेकिन कल से आपको पता हिए कि स्टेज्जी चल रहा था ठोड़ा बहुत तो कल से मैंने किसी का doubt solve नहीं किया है वेकर करते हैं वैसे कल से doubt solve नहीं किया है मैंने फिल आप एक दो दिन हो गए हैं थोड़ा बहुत इसी में बिजी रह गए बाकि डाउट आपके सॉल्व होंगे और जैसे आपके ना लाइव क्लास के अंदर तो जो मर जी पूछो मैं तो बताई दूँगा जो वाले डाउट है ना वो थोड़ा सा एक दो दिन में ठीक हो जाएगा वह ब्रांच स्टॉक बनाना है एड्जस्मेंट बनाना है ब्रांच प्रॉफिट एंड लॉस बनाना है स् अगर हम देखें ना इसको अगर आप ठीक से एक बार और जितने कोश्चन मैं करवा रहा हूँ जितने कोंस्ट करा रहा हूँ एक बार आप ठीक से ढंक से देख लो आप इसको अगर तो उसमें क्या रहेगा आपका ना रिवाइज हो जाएगा अच्छे सो और आपको प्रॉब्लम ही नहीं आनी डेटर अगेन यहां बना लेते ह करा पार आपका बना रहा हूँ है। यह है ब्रांच स्टाउक मैं पर्टिकुलर डेबिट क्रेडिट नहीं लिख रहा है अपने भी लिखना है यह डेटर अकाउंट ठीक है सर एक पीछे बना लेते हैं एक और अकाउंट अगर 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 प्रण्वें बच्चों को बोलूँगा कि भीया लॉज पढ़ लीजिए गा लॉज आपके लिए देखिए काम का भी है और फिर थोड़ा टिपिकल भी उसमें सेक्शन लिखने नहीं लिखने कैसे करने नहीं करने वो जरूर ध्यान दीजिएगा तसे पंदा दिन में आप लो चल रहा है और लेकिन यह ठीटीएस नहीं रहने वाला इसे हम र्यगूलर करने जा रहे हैं तो इसलिए बसकत्म होगा टीटिएस में कितनी क्लास इस ही हो जाएगी इस्टे रीघ्ण करने वाल है इसा हो भी सकता है कि एक पार्ट DO एक पार्ट जल्दी कवर करवाने के लिए ऐग पार्ट जो compatible वाला क्योंकि यह मेरा सब्जेक्टयांขू क्योंका अगे चलकर मुझे एलीब्यांटिंग में या फिर आपका जो भी अधर कॉंटेक्स बन जाते हैं उसके अंदर चाहे आपका बेला बेली जो भी पाटाता है हमारा वो सारा वो आनंद करा देंगे बाकी मैं करा दूँँगा क्योंकि टाइम का बहुत कंजिस्टेड है नहीं तो मैं करा देता ज्यादा नहीं है में होता है उसके अंदर समझना ठीक है है एक बेलमेंटेंट प्लेज जब लॉप पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि जिसे हिंदी में सुत्रवगी गहते हैं कि अगर आपने किसी को कोई समान दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं होता कि आप उसको साथ तोड़ फोड़ कर दोग चलिए कैता है सुभास इलेक्ट्रोनिक हैस दा ब्रांच इन चंडिगर्ड एड ग्वालियर हूम गुड्स और इन्वाइस कॉस प्लस 25 परसेंट सर्कॉस प्लस 25 परसेंट है सीदी सी बात है कितने परसेंट पे खेलेंगे हम 20 परसेंट पे करेंगे दा फॉलोविंग इन्फरमिशन ट्रांजेक्शन चंडिगर्ड ब्रांच पियर एडिट इकत्तिस मार्च कहता है स्टॉक एट इन्वाइस प्राइस ओपनिंग बैलेंस है तो बैलेंस बीडी बैलेंस बीडी सर चालिस हजार बैलेंस बीडी के बाद डेटर का अकाउंट का बीडी टू बैलेंस बीडी 12,000 सर एक पैटी केश बोला है मैं यहीं पैटी केश बनावाँ तो ज़्यादा बढ़िया है एक पैटी केश एक्सपेंस अकाउंट भी बना देंगे बोला नहीं है इसने चलिए सर इसके पैटी कैस expense का डेड़ सो रुपिया तो ये पैटी कैस हमारे क्या होता है सर पैटी कैस हमारा होता है क्या asset घ्यान रखिएगा क्यूं होता है सर asset चलो चर्चा करी लेते आ गए तो पैटी कैस का मतलब होता है कि आपको honor एक खटा लंसम अमाउंट दे देता है कि कोई भी अगर office में आता जाता है तो उसके लिए खर्चे यानि रोज मररा के खर्चे के लिए खटा पैसा दे दिया मैंने मानलो आपको 5000 रुपे दे दिया लेली के खर्चे के लिए 5000 रुपे आपको डेली के खर्चे के लिए मैंने दे दिया तो मैंने अभी आपको 5000 रुपे खर्च तो नहीं हुए तो मेरे लिए वो assets है मैं ले भी सकता हूँ आपस तो वो assets है तो petty cash assets है, तो जब भी आपको petty cash बढ़ाना हो, यानि जब जब आपको मैं पैसा देता जाऊँगा, देता जाऊँगा, आप इधर लिखते जाऊँगे, और जैसे ही आप खर्चते जाऊँगे, कि इधर लिखते जाऊँगे, buy side, तो सबसे पहले इधर क्या आएगा, 2 balance BD आएगा, और जो बच जाएगा, वो कि इधर आएगा, buy balance CD, अगर head office मुझे पैसा देता जाएगा, मैं इधर लिखूँगा, और balancing figure इधर जो भी निकलेगा, इस side में जो भी balancing figure निकलेगा, वो क्या होगा, use, use का मतलब expense, ऐसे समझिएगा, आपको मैंने सुभे सुभे 5,000 रुपे आपके पास पड़ा था, मैंने 2,000 रुपे और दे दिया, भाई, खर्चे के लिए पूरे दिन का खर्चा करना, टोटल पेइमिंट कितना हो गया, साम को आपने बोला सर्फ 500 रुपे मिर पास बचे हुए है, तो मैंने बोला भाई, बाकी कहा गए, आपने बोले 25 रुपे क्या हो गए, खर्च, और P&L के अंदर खर्चा आता है, तो यहाँ पैटी कैस अगर मुझे लिखना होगा, तो खर्चा बताईए कितना लिखूँगा, मैं 1,000, 2,000 या कितना, 25 रुपे लिखेंगे, कहानी यह है, पैटी कैस का, आप अकाउंट बनाना चाहते हैं, तो अकाउंट बनाई है, नहीं तो नॉर्मली ऐसे भी कैल्कूलेट कर सकते हैं, सुभे मिर पास इतना था, बाद में इतना आया मिर पास, और बच्चा इतना, तो बाकी डिफरेंस के आगे हमारा खर्चा, सेम यही ची और मैंने कितना दिया, तो अल्टिमेटी देखो, कंज्यूम कितना आ गया, आ गया ना पत्चिस सो, तो वहाँ वाले पे डेटर सिस्टम के अंदर हम दिखाते थे, ओपनिंग, क्लोजिंग और इधर एक्चो से, तो अटोमेटिकली एक्स्पेंस उसके अंदर आ जाता था, हमें दिखता नहीं था, लेकिन अटोमेटिक एक्स्पेंस, लेकिन इस वाले अकाउंट में तो आपको एक्स्पेंस दिखाना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ पे मैं एक अकाउंट बना लूँ, या आपका नॉर्मली यूस कर लूँ, तो सबसे पहले पैटी कैश में क्या आजाते हैं, ट्रांजेक्शन इक्केस बाइस में, गुट्सेंट व्रांच अट इन्वाइस चार बीस, तू गुट्सेंट, इसके बाद कहता है के गुट्स रिटर्न टु एच्चो, हैड अफिस इन्वाइस प्राइस, बाइटर्न, इसके बाद कैसेल्स, तीन लाग, एक एक लाग, पांच हजार, कैसेल्स हो गया, क्रेडिट सेल्स हो गया, नॉर्मल लॉस, अब देखो, नॉर्मल बता दिया, इसने देखो, कितना असान कोश्चन था, एनल लिख रहा हूं में, तीन सो पचार, गुट्स प्लीफर्ड, एम नॉर्मल होता है, प्लीफर्ड का मतल प्लीफर्ड के अंदर काउंट हो जाता है, तो चोटी मोटी चोरी को कहते है, तो गुट्स प्लीफर्ड कौन सा लॉस होगा, एम नॉर्मल, गुट्स प्लीफर्ड, मैं थोड़ा शॉटकट लिख रहा हूं, शॉट्पोर्म में, गुट्स लॉस बाइफायर, ये कौन सा ल लॉस बाइफायर, इसके बाद इंसरेंस कंपनी पेड लॉस बाइफायर, जब इंसरेंस कंपनी पेमिंट करती है, तो याद होगा, पी एंडल में मैंने लिखवाया था, फॉर्मेंट में, के भाईया, ये होगा आपका ट्रेडिंग, और ये होगा ट्रेडिंग, और इंसर प्रेंस कंपनी ने तीन हजार दिया कैस सेंट फूर पैटी केश 32,000 रुपए हाँ कैस सेंट फूर पैटी एक्समेंस तो किसने भीजा है एड आफिस ने बोला ले भाई 32,000 खर्च कर लियो तो ठीक है भाई 32,000 खर्च करने की बात कर रहे हैं तो एच्चो से आज गया पैसा और यही बेड़ित दूसरी एंटरी यहां भी कर देंगे हम टू बेड़ितट्स इसके बाद goods państwo LA branch प्रांफvenes अंडर इंस्क्राक्शन ग्वालियर ब्रांच को ट्रांफर देखो two word है तो हमने दिया और वैसे भी लिदेख लो हम कोन से ब्रांच बना रहे हैं हम बना रहे हैं चंडीगड और हम ग्वालियर को ट्रांसफर कर रहे हैं इसका मतलब सर अगर हम किसी को दे रहे हैं तो हमारा स्टॉक कम हो रहा होगा तो हम किदर लिखेंगे बाए गुड्स ट्रांसफर कितने का बारा ठीक है और कहता है कि गुड्स ट्रांसफर टु गौलियर एस पर दा इंस्ट्रक्शन प्रॉम एच्चो अच्छा यह पूरा यही पार्ट है न इन्सॉरेंस चार्ज पेड बाए एच्चो एच्चो ने पेड किया वह या कोई भी पेड करा खर्चा तो हमारा खर्चा रहेगा और यहां आ जाएग करेगा तो हमारे स्टॉक भी बढ़ेगा ना इसके बाद बैलेंस पेटी केश का दे दिया बैलेंस डेटर का दे दिया डेटर का बाई बैलेंस सीडी सर बाई बैलेंस सीडी कितना है डेटर का और इस टॉक का बोलता है हम नहीं बता रहे तुम बताओ और पैटिक हैस का कितना दे दिया धाई सो तो सर यहाँ पर जो भी निकलेगा वो consume निकल जाएगा फटाफट निकाले लेते हैं 32 और धाई सो minus करो क्या आ जाएगा by consume या या by expense कितना आएगा minus करो 31,000 और ये 31,000 खर्चा है क्योंकि तो ये खर्चा आ जाएगा 250 कैस हाँ ये ठटी हाँ तो ये अच्छा इधर 150 इधर 250 करते हैं 30 कितना आएगा ये 39,000 खर्चा आएगा तो ये अच्छा आएगा सही बोल रहा है 900, 30,000 खर्चा आएगा थीक है आज आते हैं पैटी कैस हो गया ये हो गया गुट्स ट्रांसफर टू गवालियर गीवन एज इन ट्रांजिट कहता है जो मैंने समान भेजा ने गवालियर वो ट्रांजिट में रस्ते में तो मैंने भेजा है न रस्ते में तो तू समझ अगर मेरे पास आ रहा होता तो फिर मैं समझता सिधी बात है तो इस ट्रांसफर का कोई मतलब नहीं है पिर पेर ब्रांच स्टॉक बना रहे हैं अडजस्मेंट बना रहे हैं सारी चीज़े हम बना के चल रहे हैं किसी के उपर कुशन मार्क तो हमने नहीं लगाया अभी तक यानि सब कुछ कर रहे हैं कहता है कॉस प्लस 25 यानि 20 परसेंट पर काम करने वाले हैं हम किसमें ओके इसको पूरे को मिटा देते हैं अब बात करते हैं फटा फट यहां से टोटल करने का टोटल करो 40,420,460,500 मैंने देखो फटा फट कर लिया टोटल आपने भी करना है बैलेंसिंग फिगर निकालो क्या आता है 460,500 फटा फट से निकालो तेजी में मैं इसको भी बंद कर दूँ यहां 2 credit sales डेटर को भी ध्यान देखना देखो credit sales उठागे लिखना हूँ देही रखा था सवाल में एक अस्ती एक बीज तीन लाइक बाइक कैश क्या कहां पर एक लाइक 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 यह चलो ऊपर आला बताओ मैं देख लेता हूं हुआ इस पर वाला आप पका का इस अजया नहीं बाइब बुक के अंदर कुछ भी दिरक्वां हमारा भी आना चाहिए ना यहिए आ रहा है शेम आरा है ठेक यह देख लेक और मोबाइल में देखो ऐसे घलती होई जाएगे अब चलिए यह एकाउंट प्रिपेर यहां से बैलेंसिंग फिगर निकाल लिए क्या निकलेगा यहां से बैलेंसिंग फिगर कैश एक एक तालिस एक सो पचाश चलिए दिखा दो कैलकुलेटर नहीं निकल रहा हुआ बारह हजार अस्ती हजार एक लाख माइनस चार सो पान सो ग्यारा हजार यह आ गया एक अस्ती एक सो बारह हजार एक स्ती एक अना ठीक है ना चलिए अब लोडिंग की बात करते हैं यह अकाउंट भी फूल बन गया अब लोडिंग इस पर निकलेगा इस पर निकलेगा इस पर सब पर कितना लगी गा 20-20% बाइ साइड में आएगा ठीक है आब बताईएगा देखके तो बाइ आई साइड में लोडिंग आएगा पहले ओपनिंग स्टॉक पे लोडिंग 40-20% बाइ आपका गुड्स एंट पे लोडिंग आपका कितना था एक चालिस चार चार बीस का 84 इसके बाद क्या था सर बाइ गुड्स रिटन भी था ना रिटन कितना आएगा पान सो का रिटन ही पान सो का कितना आएगा हाँ रिटन पे कहा हाँ दूसरा रिटन पे लगए एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट हाँ रिटन पे नहीं आएगा इस पर नहीं आएगा इस पर नहीं आएगा बाकि यह वाला रिटन पर आएगा यह वाला रिटन पर आएगा तो two loading किस किस चीज पर loading है यह बतादो मुझे इसको नहीं कि पर copy कर लेते हैं normal loss और लोग बहुत सारा लिख लिख लिए रिटन पे आगे हमारा 3,000 ट्रांसफर 12,000 गुट्स ट्रांसफर 12,000 पे कितना हैगा 2400 यहाँ पे आगे है पहले हमारा क्या है रिटन कितना था ट्रांसफर इसके बाद नॉर्मल लॉस पूरा ही कितने इसके बाद सौटेज था सौटेज था फ्लीफर्ड था न एक नॉर्मल लॉस है हमारा और एक गुल्ड फ्लीफर्ड एक लॉस बाई फायर है दो और है तीन और है तो सर एक आगे हमारा lost by fire कितने रुपे का था एक प्लीफर्ड और एक टू लोडिंग closing stock बताईए ये कितना था प्लीफर्ड पे यहाँ 600 तो यहाँ पे 600 था तो 1400 यहाँ fire पे 800 तो यहाँ यहाँ 1200 सही चल रहे ना अब लोडिंग closing पे closing कितना abnormal है ना abnormal lost by fire में 4000 का 800 आ गया और उदर 32 आएगा मैंने 12 लिखा है ठीक है अब आ जाते हैं आगे किसका 1,41,150 का 20 अथाइस दोसो तीस अथाइस दोसो तीस अब फटाफट से निकालते हैं जीपी 84 और 8 92 अब माइनस कर दो 92 माइनस में 3000 माइनस में 2400 माइनस में 350 800 माइनस 56,250 चेक कर ये जीपी हाँ 620 स्वरी 56,620 मेरे कैलकुलेटर में ये दिख रहा है मैंने बोल गलत दिया 56,620 और बाई साइड में और इधर कर देंगे हम टोटल 69,620 और टू आजाएगा हमारा नेट प्रॉफिट माइनस 400 माइनस 200 माइनस 81,900 माइनस 400 और माइनस 32 22,520 हा रहे है अंसर मैंने कर इसका कैलकुलेटर बड़ा खतरना आजा ये 1400 ठीक लिखा है मैंने 2400 अबनॉर्मल हाँ तो कितने 21,520 आंसर चेक करें अंसर चेक करें ठीक है अब ध्यान दीजिए सवाल देखो हम करते जा रहे हैं थोड़ा मैं स्पीड लेके चल रहा हूँ लेकिन आप इसको एक बार आराम से देखिएगा और इस सवाल को दुबारा से करना है अपने चेप्टर में आप देख रहे होगे घुमा फिरा कि अगर आपको basic concept अगर strong तरीके से पता चल जाए तो आप सवाल को कर सकते हो थोड़ा आपको मैनत करना होगा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि time कम है नहीं तो मैं सारे सवाल बोड पे कराता हूँ अब अगर सारा सवाल करा हूँ तो भी एक चेप्टर में उलच जाएंगे तो फाइदा नहीं है तो कुछ effort आपको लगाना है आपको इसके solution भी given है solution को भी देखके जो समझ में नहीं आता उस चीज के लिए हूँ जैसे कि मैंने तीन-चार question को मैंने समझा दिया वह आपने करने है ठीक है आगे देखते हैं कुछ और भी कर सकते हैं क्या हम कि question 15 simple है हो जाएगा कि 16 भी simple है हो जाएगा कि 17 मेरे को लग तो नहीं रहा वाकि cash in hand opening debtor यह भी हो जाएगा आपका अब आपना 20 तक try करेंगे simple हाँ कल की चुट्टी है आपकी अगली class जो आएगी आपकी वह आएगी Thursday दो तारिक कब है सर और मैं आप सभी वुच्चों को न जो theory आपके exam में आएगा इतने मैं theory की वीडियो का link दे दूँआ जैसे कि आपका क्या है सर आप business entity क्या है जो assumption और principle है वो theory का पूरा मैं upload कर दूँँगा theory वाले section में जो कि दो दिन का आपका उसमें हो जाएगा करीब 2-5 घंटे की class है वो covered हो जाएगा आपका ठीक है कोई doubt तो 20 तक आपने सवाल करने है इसके total सवाल कितने 29 आज कल 29 है 29 मैं चला जाओंगा तीस 31 एक दो को अधर से मेरा रिटन है तीन सुभह आ जाओंगा एक को रिटन है मैं को दो को रिटन कहां से हो गया दो को मैं वापसी आ जाओंगा थर्सडे तो दो को ही मैं किसी भी time class रख सकता हूं लिटन पॉसिबल के दोको मैं class रख हुआ अग्या थमें थे हैं और तो हो जाएक फटा फट निफटा दो इसी का एक चोटा भाई है जो कि यह डिपार्टमेंटल अकाउंट हाँ डिपार्टमेंटल अलग से चेप्टर है बड़ा असान चेप्टर है डिपार्टमेंटल मे प्रांच डिपार्टमेंटल दोनों खतम कर पाएं चलिए वेरी वेरी गुड मॉर्निंग वोइस चेक कर लीजे फटाफट वोइस क्लियर है आगे हम कुस्चिन्स करेंगे आज अब्सक्ति हम जाज साथ कोई वोगार्बावज वोगार्टमेंटल दोनों आगे हम अडिए आगे हम क्लिए पहले बताईए मुझे डाउट एक बार देखते हैं कुश्यन नंबर 123 में डाउट कुश्यन नंबर 123 में डाउट इलिस्ट्रेशन क्योंकि थ्री मैंने करवा दिया था और साइद वन भी कर लिया था कुश्यन नंबर 123 में डाउट नहीं डाउट चलिए फिर आप बता दे कुश्यन नंबर 4 में डाउट question number 4 में doubt अभी मैं पहले एक बार doubt बोल देता हूँ voice भी बता दे ना फटा फट से आ रही है या नहीं आ रही question number 4 में doubt 4 में doubt नहीं है question 5 में doubt यह तो मैं नहीं कराया था चाहिद समझाया था करवाइद क्या doubt है इसमें बताओ एक बार stock reserve किसी एक का निकल जाए तो समझ में आ जाएगा पुरा वो है head office Mumbai branch या यह हो जाएगा बीस परसेंट ओपनिंग स्टॉक है आपका बारा हजार पांसो तो बारा हजार पांसो का आपने बीस परसेंट निकाल लेना है यह आपका कितना हो जाएगा पच्छिस सो यह निकलेगा करवा है वह लग रहा है मुझे उसमें क्या डाउट था बताओ फटाफट में क्लियर करते जाएगा stock reserve account अभी नहीं करा है stock reserve account अभी नहीं करा है stock reserve account अभी नहीं करा है वो एक साथ करा देंगा मुझे लगा इस question में doubt है ठीक है stock reserve अभी नहीं करा है उसको रहने दो उसको सीख लेंगा ठीक है छे में doubt सवाल number six made out question six जितने ही बच्चे लाइव है वो भी बटा दे फटाफट question number six made out six made out कोई डाउट नहीं ये भी six था seven made out seven made out चंडीगड ये करा था हमने गया seven made out बताईए seven made out no eight made out eight made out eight made out बताईए आगे चले nine made out हाँ भी एक एक करके लेते हैं जिसका doubt होका फिर पूरा कर लेंगे nine made out three x साइड ये कर लिया था हमने ten made out ten made out ten made out ten made out eleven made out eleven made out आगे पीछे हो सकता है question मैं sequence से चलता जाऊंगा जिसका जो doubt होगा बता देंगे वह 11 में बताईए doubt किसी का है doubt 11 में 12 में doubt shortage वी एसेंड company हैदराबाद 12 में बताउट 13 में doubt 13 में 13 में 14 में 14 में 15 में डाउट 15 16 में डाउट allowances बाला 10 ठीक है अभी करा देते हैं 17 17 गौतम का अलाउंसस वाला 10 19 18 कुछ बच्चे कह रहे थे है 19 समीर बताईए आप 19 में यही कोश्चन है या चेंज है कि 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 बताईए फटाफट हाँ पैटिकेश किसका 19 में चलिए 19 पूरा ही कर देता हूँ पहले में पहले रेजिस्टर चेक करेंगे एक मिनट रुकिए 19 कर बाते हैं कि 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 बताईए कि अ कि कि झाल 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 कि येस दो मिनिट लिया मैंने थोड़ा से मुझे कुश्चन्स चेक करने थे फोंवक में चलते जाएगे आप शाम को करके लाके देंगे मुझे कुश्चन पूरे 20 ठीक है तो आप बैठ सकते हो बस चाहिए फटा फट टाइम वेस्ट नहीं कल दस बजे टेस्ट है टेस्ट की भी तैयारी ठीक से करके आना दो चार नंबर आएगा वैसे में बेज दूँगा और जितने बच्चे लाइव है वह ये टेस्ट के अंदर पूरी परफर्मेंस दिखनी चाहिए क्या नीचे सारे कुश्चन में लिखो कुश्चन 19 करना है कल मिलते हैं टेस्ट में सुभे और आज एपसेंट कौन है निखिल एपसेंट है ना और जो भी एपसेंट है उसे बोल देना कि अब आए ना क्लास में वो क्या प्रप्टेंट में बोल भी एपसेंट है उसमेश झाल झाल तो नहीं हो गया? डिस्टन कोशिंद विए इस पर लोड़ देए को जाए झाल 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 हां जी चल ये झाल 9136-364104 और वैसे मैंने कंटेंड में भी डाला हुआ है ये सारे चीजे ठीक है चलिए सर ये खुश़्े ये ये चलिए कुश़्ा नमबर 19 जो कि हम कर लेते हैं एक फटा फट से ब्रांच अकाउंट बना ले थे हैं और हमारे पास ना इतना टाइम नहीं है कि हम छोटी छोटी चीजों में टाइम खराब कर दें ब्रांच अकाउंट एक पर सवाल भी पढ़ लेतने पहले ठीक हैं कुश्चन में क्या कहता है प्रॉम देटेल गीवन आफ दा रिलेटेड पटना ब्रांच पटना का ब्रांच है पॉर दा इयर एंडिड और साल के एंड का थोड़ा और चैप्टर एक मिनिट कुश्चन करा हां कुश्चन तो करेंगे अब ये बड़े सारे धेड़ सारे कुश्चन करने इसमें ऐसा नहीं है कि अभी खतम हो जाएगा तो कहता है फ्रॉम दा डीटेल गीवन बिलो आपको ब्रांच गीवन है और एकतिस मार्च प्रिपेर ब्रांच अगाउंट एड ब्रांच डेटर अकाउंट बुक्स अफ अकाउंट head office clear goods are invoice अब देखिए इस सवाल के अंदर क्या कहता है क्या क्या बनाना है आपको दे रखाई के 31 मार्च का डिटेल है प्रिपेर करना है आपको branch account जब बोले ना branch account तो ये वाला बनता है हमारा data system ये बन जाता है हमारा data system ये बन जाता है हमारा data system ठीक है ना जब branch account बोले तो debtor system जब branch adjustment account बोले तो बन जाता है stock debtor system तो पहचानना भी आना चाहिए आपको तो यह बन गया हमारा debtor system और आगे कहता भी है यह debtor account बनाईए head office के books में working note clearly show करना है invoice कहता है कि 20% on sales sales के उपर सर 20% है sales के उपर 20% है ठीक है ना चलिए कहता है stock 1 April का तो यानि सर ये branch stock account नहीं बनाएंगे हम क्या बनाएंगे हम बताइए यहाँ पर बनेगा हमारा branch account और branch account की खास बात क्या थी branch account की खास बात क्या थी आपकी कि सर branch account के अंदर सारे opening balances आ जाते हैं 2 balance 2 balance BD एक बच्चे का doubt था और बाकी समझ लेंगे buy balance CD यह stock सारे balance तो stock का balance आपका 5000 stock दे रखा है आपको 5000 और एक सवाल ना आपके मन में भी आएगा कि stock कितने का एसर 5000 एक आपके mind में सवाल आएगा कि जो stock दे रखा है आपको 5000 रुपे यह 5000 रुपे जो stock है यह invoice price पर यह cost price पर तो जब कुछ भी ना बोला हो तो question में कह देता है कि goods are invoice given profit 20% यानि जितने भी पर goods मिलेंगे न उस sum में already profit जुड़ा हुआ है समझरे हो बात अगर कहीं पर इसके bracket में मानलो इसके bracket में लिख देता cost इसके bracket में cost तो हमें क्या करना होता हमें क्या करना होता हम क्या करते हम यहां पर यह 5000 नहीं लिख सकते थे पहले इसमें हम profit को add करते और फिर इस stock को price पे हो और कुछ एक point cost पे हो तो आपने क्या करना है सभी को invoice में convert करना है जो पहले से किस पे है cost पे है clear चलिए अब देखते हैं अगे कि दो ही account तो बोले हैं कि एक allowances वाला भी बच्चों ने बोला सर allowances वाला भी बता देना बिलकुल बता देंगे allowances वाला भी चलिए सर allowances वाले की बात कर रहे थे हैं ठीक है debtor का हमारा balance दो हजार था यहां तो लिखी लिया यहां भी लिख लेते हैं टू बैलेंस बीडी टू बैलेंस बीडी टू बैलेंस बीडी कितने का दो हजार कितने थे दो हजार चलिए सर आगे आ जाते हैं आगे क्या कहता है आगे कहता है हमारा furniture का balance है petty cash का है तो furniture furniture कितना है एक हजार petty expense कितना है petty expense 200 रुपया petty expense के बाद insurance prepaid तो ये भी तो assets है ये भी तो assets है ने prepaid तो prepaid insurance कितने रुपए 50 रुपए ठीक है इसके बाद salary due अब ध्यान रखिए जो salary due है ये outstanding है तो assets का opening balance इधर और liability का इधर तो by opening opening salary outstanding point ध्यान रखने वाली बात है मैं again कह रहा हूँ कि assets का इधर BD तो liability का इधर आ जाएगा कितना है हमारा 1000 रुपया ठीक है good sent to branch 40,000 तो मैं इसे अलग color से लिख देता हूँ good sent to branch to good sent good sent to branch कितने 40,000 रुपए good sent to branch 40,000 जी और क्या है और हमारा है good sent to branch के बाद cash sales सर यहां पे cash sales बाई में आएगा cash sales बाई में आएगा बाई में क्या आता है हमारा remittance आता है इस वाले point में तो remittance और यहां आएगा cash sales मैं short में लिख सकता हूँ कई बार ताब बस word को ध्यान दीजिए सर cash sales कितने का है एक हजार रुपए का cash sales के ओके 55,000 55,000 ठीक है cash sales के बाद total sales total sales 70 दिमाग लगाईए अगर हमारा total sales 70,000 है जिसमें 55,000 रुपए cash में है तो जो बचेगा जो बचा हमारा कितना 15,000 यह कौन सा sales होगा यह होगा हमारा सर credit sales यह कौन सा sales होगा इस पूरे account में credit sales का काम नहीं है लेकिन हाँ debtor में काम आएगा क्या नाम आएगा आपका credit sales और credit sales कितना है हमारा 15,000 समझ में आया आपको यह बात यह बात clear है आपको यहां तक point clear है सर जिस topic में clear हो जाए सर जिस से कुछ बचे hand raise भी कर रहे थे देखिए यहां तक clear है आपको सारी बाते चलिए इसके बाद आ जाते हैं हम इसके बाद आ जाते हैं आगे हम आगे next point पे next point पे आ जाते हैं cash receive from debtor debtor से 16,000 मिला है तो यहां पे आ जाएगा cash receive from debtor कितने 16,000 रुपे और इसकी double entry भी हो जाएगी cash और debtor से कितने का 16,000 रुपे चलिए इसके बाद goods written by the branch ब्रांच ने किया है तो by return क्याएगा सर बाई रिटन by return return कितने का return है सर पांसो रुपे गुट्स रिटन कितने का पांसो रुपे बाई इसके बाद कहता है goods written by branch के बाद goods written by debtor debtor ने return किया तो यहाँ debtor का return का कोई काम नहीं है debtor का return debtor में जाएगा by return कितने रुपे था 200 रुपे कितने रुपे था हमारा 200 रुपे ठीक है इसके बाद आगे चलते हैं सर कुछ खर्चे हैं अब इन खर्चों को किसने दिया है यह चेक करना होगा क्या head office ने इस खर्चे को दिया है या किसने दिया है तो सवाल में कहता है इन खर्चों को goods written by branch goods written by debtor इसके बाद cash sent to branch इसका मतलब sent to branch का मतलब सर इस line से clear हो जाता है कि head office ने पैसे दिये है ठेक है तो कौन खर्चा कर रहा है एच्चों तो यहां पर लिखेंगे हम एच्चों कर रहा है तो यहां पर लिखेंगे क्या क्या है सर rent rent कितने का है रेंट कितने का है कि 30,600 रेंट के बाद salary कितने का ए 10K 200 तस हजार Dale Primary के बाद किया है पैटी ने 50 कि यह हैं about 600 आद और फिन लग लिखना चाहिए हमें यह अलग ही कहा नहीं होती है कि हम अलग से एधर लिखेंगे patty cash patty cash तो देखो दो तरीके के जगे पे patty cash use होता है अगर आपका हो data system तो patty cash ऐसे करना है जासे हम कर रहे है stock data system में तो patty cash का account बना के वहाँ से क्या निकाल लेता है अपन consume और फिर put करते हैं हम उसके अंदर चलिए सर यहां तक आगे कहता है insurance up to date 2021 insurance up to date 2021 इसको समझते हैं जून 21 की बात कर रहा है insurance up to date जून 21 अब हमारा 31 मार्च 21 को ही account खतम हो गया यानि सर हमारा यह पूरा साल यहां तक था 142020 और सवाल में कहता है आपका काम खतम हो जाता है 31 3221 यही तक खतम हो जाता है लेकिन आपने insurance क्या करा यहां से यहां तक का payment नी किया इसके आगे भी चले गए आप कब तक चले गए 362021 यानि सर इतना time period जो है यह time period आपने extra paid कर रखा है यह time period आपने कितना paid कर रखा है extra तो इसमें मजे की बात है यही इसके अंदर trick है पूरे सवाल में extra paid कर रखा है सर कितना extra paid कर रखा है अब देखो 400 रुपे अब हमारा पुराना भी चल रहा था तो पुराने को छोड़ो हम 400 रुपे देखेंगे हमने यहां 400 रुपे paid किया अब 400 रुपे पेड जो paid किया है यहां तक paid किया है यानि सर यहां से लेके यहां तक का payment है कितने महिने हो गए कितने महिने हो गए 12 महिने और 3 महिने कितने 15 महिने तो 400 को हम divide कर देंगे 15 से और हमारा 3 महिने का extra है 3 से multiply कर देंगे तो क्या आता है चेक करिए क्या आते हैं चार सो डिवाइड़ बाइ पंद्रा इंटू में तीन सर यह असी रुपए आ गया एटी रुपेज यह पंद्रा मेहने का है यह एक बार देख लेते हैं क्योंकि यहां पर एन्वल वर्ड एक चीजी नोट देंगे चलो कोई दिक्कत नी नोट देंगे असी रुपए आ गया यानि सर असी रुपए हमारा प्रिपेड है तो यहां का इंसॉरेंस कितना बनेगा यहां का इंसॉरे इंसॉरेंस बनेगा कितना इंसॉरेंस था चार सो उसमें से प्रिपेड कितना है असी तो यहां पर जो आएगा वो आएगा तीन सो बीज ठीक है ना और बैलेंस सीडी जब लिखेंगे तो प्रिपेड इंसॉरेंस प्रिपेड इंसॉरेंस कितना होगा प्रिपेड इंसॉरे हो जाएगा हमारा 80 रुपए 80 रुपए समझ मैं आई बात आपको क्योंकि प्रीपेड अभी लास्ट इयर का इस साल का है इस साल का closing assets हो जाएगा वो तो सारे के सारे closing assets यहां एक एक करके लिखेंगे जिसमें से prepaid insurance भी आ गया सर यह वाला prepaid insurance का कुछ नहीं करेंगे किया automatic आ गया यह opening balance का था यह आ गया हमारा automatically ठीक है चलिए कहता है petty expense incurred by branch यह petty खर्चे जो है incurred किये किसने ब्रांच ने incurred किये इसका मतलब सर हमारे पास starting में petty expense था कितने रुपए का 200 रुपए का और head office ने हमें भेजा 600 रुपए तो हमारे pocket में कितने रुपए थे 800 थे और हमने खर्च कर डाले कितने खर्च कर डाले 500 रुपए तो बचा कितना हमारे पास 300 रुपए balance बच गया तो यहाँ पे लिखेंगे हम petty expense petty expense कितना लिखने वाले हैं 300 रुपए पहले बताईए समझ में आया यह नहीं आया यह clear है दो सवाल के answer हो सकते हैं ऐसा भी हो सकता है उसने कहा कि हमारा insurance इस तारिक तक है तो सर इसका मतलब साल जब हमारा यहां खतम है तो इसके आगे जितना भी payment करोगे वो रहेगा prepaid मैं दुबारा बता रहा हूं insurance वाला तो भाया अब ऐसा सवाल है कि या तो आपने इस date पे insurance कर आया होगा तब तो यहां से यहां तक 15 महिने का है या कहीं आपने बीच में कराया होगा तो 12 महिने का तो इसका एक answer ये भी हो सकता है divided by 12 इंटू में 300 रुपय का prepaid हो सकता है यह answer भी बन सकता है लेकिन यहां पे clarity नहीं है सवाल में कहीं भी सवाल में बस बोलता है कि जो insurance ह वो insurance paid हमने किया है up to June ये तो नहीं बोला कि इस तारिक से लेके इस तारिक तक तो हमारी मर्जी है हम 15 महीने का मान ले हमारी मर्जी है हम 12 महीने का मान ले दोनों ही condition में note देंगे कि इस insurance का इतना tenure है तो हमारा सवाल एक दम ठीक हो जाएगा ठीक है closing stock क्याता है तो सर स्टॉक कितने का है सर स्टॉक है हमारा 3000 रुपए लिखते जाते हैं फटा फट depreciation furniture अब देखते हैं stock हो गया debtor हो गया debtor नहीं हुआ debtor तो निकलेगा भी debtor पीछे से निकालते है debtor आज़ेए debtor निकालते है buy balance buy balance CD debtor निकलेगा क्या बिल्कुल निकलेगा 17,000 और इधर भी कितना है गा 17,000 16,200 मैनेस करेंगे 17,000 में इसे तो कितना आ जाएगा 800 रुपए निकल गया लोजी debtor debtor कितना आ गया 800 समझ मैं debtor कैसे है 800 हमारा ठीक है इसके बाद debtor भी हो गया furniture कहता है furniture पर 20% depreciation तो furniture अगर मैं यहां लिखूँ 1000 पर 20% तो यह भी कितना बचेगा 800 कैसे सर 1000 में 200 रुपए माइनस कर देंगे इसके बाद petty expense भी लिख चुके है prepaid भी हो चुका है हमारा क्या रहे गया अच्छा यहां तक सारा हो गया clear है यहां तक अब loading निकालने का काम होगा कहता है sales पे ही 20% है तो बस direct direct निकालना है loading loading मैं हरे pen से निकाल देता हूँ तो by loading ऐसे भी लिख सकते हैं loading किस किस वे पे opening stock पे 5000 का 20% 1000 और किस पे good cent पे good cent पे good cent कितना है 40 40 का कितना होगा 8000 loading total आगे 9000 और तो किसी पे loading निकलेगा नी इधर से देख लेते हैं loading इधर से देख लेते हैं loading क्या होने वाला है outstanding salary तो यही रहे गया remittance इस पे भी loading नहीं होगा इस पे भी नहीं होगा return return पे होगा to loading to loading किस पे सर return पे कितने रुपए आएगा 100 रुपए आएगा return के बाद इस पे तो होना ही नहीं होना ही नहीं होना ही stock पे क्याएगा loading loading stock पे आएगा stock पे कितना आ जाएगा हमारा 600 यहां तक समझ में आ गया इसको थोड़ा सा adjust कर देते हैं ताकि हम कर पाएं चलिए सर यहां तक हो गया यहां से निकालेंगे फटा फट से क्या profit debtor account close होई गया तो calculate कर लेते हैं क्या क्या बनता है क्या क्या बनता है 5,000 2,000 1,000 2,50 8,250 यहां पर total कर लेते हैं 36,000 10,200 13,800 सर यहां पर total कर लेते हैं 71 चलिए और तो कुछ नहीं रहा salary से related कोई बात है 86 86 2 surplus माइनस कर देते हैं 8,250 माइनस चालिस अजार माइनस तीरह आठ सो माइनस तीन सो बीज माइनस छे सो माइनस सो माइनस छे सो 22,810 बुक का answer बताइए कुछ फरक आएगा इसमें अब यहां पर note डालेंगे कुछ जिस note को डालने के बाद इस फरक का कोई महत्व नहीं रह जाएगा बताइए answer 700 750 है ना 810 और हम इधर माइनस करेंगे और इधर प्लस करेंगे साट रुपे का साट रुपे यानि 20,20,40 साट रुपे का फरक साट का तो नहीं आना चीए आप प्रिपेड इंसॉरेंस देखे क्या है सो दे रखा है यानि यहां सो आ जाएगा तो बीस इधर से बढ़ जाएगा और इधर कितना घट जाएगा हमारा बीस और घट जाएगा हाँ ठीक है साट का फरक आ जाएगा ठीक है तो नोट क्या दे रहे हैं भी अजियू प्रिपेड इंसॉरेंस विल बी टेकन फ्रॉम एक चार दो हजार बीस यानि हमने माना कि इंसॉरेंस हमने कब लिया दो हजार बीस में आपके किताब का अंसर एक्जेक्ट सेम आ जाएगा जब आप यहाँ पे क्या करतेंगे सौ और यहाँ पे इसके जगहे पे क्या करतेंगे या तीन सो सोजवाई बात आपको तो यहाँ से सौक करेंगे तो मैं टोटल भी कर देता हूं किताब की आंसर से लेकिन ऐसा नहीं है कि किताब में जो लिखा है वो अपने अजंशन है उनके बीस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे चालिस माइनस हो जाएगा माइनस चालिस हो जाएगा कितना बताया था आपने आंसर 22 800 नहीं 810 में ये लिख रहते हैं यहाँ पे माइनस हो जाएगा तो ये बीस प्लस हो बादिशन पाफिट बढ़के आएगा 30 से माइनस चालिस साथ सो दस साथ सो पचास फिर तो कोई गरबड़ी है किसी की लोडिंग रह गए निकालने सर गलत है तीन सो चालिस इंसॉरेंस बच्चे कह रहे हैं सर इंसॉरेंस तीन सो सर आपने क्लोजिंग आउट सिंडिंग सेलरी कहां कंसिडर किया ओके ठीक है इसमें कुछ ना हमारे अजंशन है इस अजंशन के विज़े से बच्चे परिशान भी हो रहे हैं मैं एक बार वो क्लियर कर दूँ आपके पास है बुक दिखाइए बुक के आंसर को क्लियर कर दूँ क्या क्या आजंशन से कि जो मैंने आजंशन लिया हैं कि सवाल नंबर 19 पहला हमारा प्रिपेड इंसॉरेंस जिसकी वज़े से फरक आएगा करेक्ट किसकी नहीं वो उसके अकॉर्डिंग कर लिया होगा ना बस इंसॉरेंस का ही है और हाला कि प्रिपेड इंसॉरेंस ओपनिंग एड हो चुका है ठीक है चलिए नहीं ये बिलकुल उसने जो इंसॉरेंस है ना बच्चे कहरें सर यहां पर इंसॉरेंस ना 400 ही आएगा यानि ओपनिंग में कुछ था क्या 50 50 के बाद अगर देखा जाए तो 50 और था 400 और प्रिपेड सो पचास चार सो नहीं रहने दीजिए आप कंफ्यूज हो जाएंगे अभी फिलाल के लिए आप इसको यह मानिए बुक के अंदर क्या करा है एक तो हमने एक नोट हमारा देखिए हम क्या मान रहे हैं कि बुक में यहां इंसॉरेंस बुक वालोंने माना है कि इंसॉरेंस हमारा 12 महिने का है तो उनका प्रिपेड यह निकल गिया 100 रुपे एक तो यह दिख रहा होगा दूसरा आप जब डेबिट साइट में देखेंगे तो डेबिट साइट में 400 रुपे का इंसॉरेंस दे रख्था है 400 का पूरा इंसॉरेंस आएगा ठीक कह रहे है एक error मेरा भी है, ऐसा नहीं बुकबा लुका, तो हमारा जो insurance आएगा ना यहां पे, वो यहां पे जो आएगा, वो 400 ही आएगा, यहां जो आएगा, वो 400 आएगा, अब profit दोबारा है, सर ऐसा क्यों, prepaid क्यों नहीं minus किया, अब ध्यान देना, इस चीज़ को मैं समझाता हूँ, इस चीज़ को मैं समझाता हूँ, यह मानलो account है हमारा, और यह हमारा prepaid, prepaid insurance account है, correct, यहां पे क्या आएगा, क्योंकि यह assets है, तो two balance BD आजाएगा, है ना, और BD देखा जाए तो 50 था, अब जितना ज्यादा prepaid होगा, वो बढ़ेगा, तो इधर आजाएगा, जितना insurance हम दे जाएगे इधर आएगा, और BD में क्या आएगा, बैलेंस, बैलेंस TD आजाएगा, तो हमने two insurance किया, sir, two insurance किया, कितने का, 400 रुपे का, तो कितने total होगे, 450, अब 450 में closing आप बोल रहे हो, कि sir, आप बोल रहे हो, 80 है, तो आपने use कितना किया होगा, use कितना किया होगा, 450 में से 80 माइनस करिए, कितने, 370 use किया है, ठीक है, अगर आप इसको मानते हैं, कि आपने 100 किया है, तो कितना आएगा, कितना आएगा, 350, यही दोनों चीज़ आएगी, अब देखिए, आपने क्या करा, इन दोनों को लिख दिया, और इधर CD लिख दिया, तो automatically account के अंदर reflection यही आएगा, अगर आप इधर दोनों चीज़े लिख दो, और इधर भी लिख दो, तो जो difference निकल के आएगा, वो use वाला आजाएगा, तो इस account को आप ध्यान से देखो, मैंने BD भी लिख दिया, और CD भी लिख दिया, तो यहाँ पे हमें पूरे 400 रुपे लिखेंगे, तो automatically difference आई गया, समझ रहे हो, जैसे कि हम debtor में बोला करते थे, जैसे petty cash, petty cash में देखो, opening इधर आगया, closing इधर आगया, और head office तो, बीच का difference, consume, automatically इस account के अंदर reflect हो गया, समझ रहे हो बात को, कि consume जो था, reflect हो गया, तो यह थोड़ा सा बस correction लगा देता हूँ मैं, 22, 810, और जो मै 22, 730, जो हमारे note की विज़े से, clear, clear है, जो हमारे note के है, समीर आपको clear हो गया, closing liability क्यों लेंगे, क्योंकि हमारा opening तो ले लिया, जरूरी थोड़ी ना है, कि closing में भी liability हो, book वालों ने ले लिया हो, तो उसको हम consider नहीं करते, अगर जब तक नहीं बोलता, closing liability के बारे में, यह use हो गया न, salary के साथ setup हो गया होगा, क्लियर है, आगे और कौन सा सवाल था आपका, सवाल कौन सा था इसके बाद, doubt में, 15, एक पर दिखाओ, book इसमें good sent cost, तो इसमें IP बनाना पड़ेगा, कैसे बनाओगे, 50% cost, तो इस पे 50% वापस add कर दोगे, बिल्कुल, क्योंकि ये भी cost है, और वो profit भी किस पे है, cost पे है, 50 add करोगे 17, तो 17 add करके वो बन जाएगा, ठीक है, तो कल का time, बता दू मैं एक बार, कल का time कितने बज़े है, सर कल का time है हमारा, 10 बज़े test है, किसका है सर, depreciation का, 10 बज़े test है, उसके बाद देखेंगे कि class कितने चलानी है मैं, तो कल क्लास भी लूगा मैं, क्योंकि regular class है, तो test के बाद मैं class लूगा, 11 बज़े, एक दो दिन college है, उसके बाद तो चुट्टें पड़ जाएगी हैं, तो अभी regular के इलावा कोई चारा ही नहीं वच्ता, चीक है, तो मैं यहाँ पर disconnect कर रहा हूँ class, आप test के लिए prepare करिए, तो इस सवाल के अंदर, सारी बाते बोल दिया इसने, अब debtor का balance दे रहा है, opening 12,000, तो हमने क्या लिखा यहाँ, two balance, two balance, bd, और यह आगया सर, 12,000, और buy balance, buy balance, cd, कितना balance आगया debtor का ही हमारा, 14,000, आगया जाते हैं, stock invoice price या IP बात देखिए, तो two balance, two balance, bd, सर, stock कितने का है, 16,000, और buy balance, balance cd, कितने का है, 17,000, ठीक है न, यह भी हो गया, यह भी हो गया, cash sales, cash sales during the year, तो सर, cash sales हमारा दे रखा है, इसको देख लेंगे, कहता है credit sales 20% more than the cash sales, यानि जो credit sales होगा न, देखिए, आप यहाँ पे न, credit sales दिया ही नहीं है, देख रहे हैं, तो main point यही था, मुझे बताने का, कहता है, सर, हमारा cash में sales है, cash में sales कितने दे दिया इसने, 60,000, दूसरा कहता है credit sales जो होगा, वो होगा कितना, more than the, यानि 20% extra होगा, तो सर, 20% इसका extra कितना होगा, 12,000 add कर देंगे, यानि means 72,000, यहाँ में bracket में भी लिख देता हूँ, 60,000 में, आप 12,000 plus कर देंगे, ठीक है, आगे कहता है, total amount deposit to HO during the year, total amount कितना deposit किया है उसने, लेकिन यह थोड़ा सा अगर देखा जाए, तो इसका total करते हैं, तो क्या आता है, एक लाग जैसे हमारा cash sales यह और credits नहीं, इसका तो total होगा नहीं, मैं गलत जा रहा हूँ, छीक है, यहाँ तक समझ में आए, कहता है total amount deposit, total amount deposit का मतलब, total हमारे पास पैसा कितना था, एक लाग, 27,000, जिसमें से नगद sales था, cash sales कितना था हमारा, 60,000, तो बाकी का पैसा कहां से आया, collection हुआ होगा, किस से, debtor से, sir कितना collection होगा बताओ, 67, जो कि हम use कहां कर लेंगे debtor में, buy cash, कितना, 67, और यहां पर आजाएगा हमारा, क्या, cash sales, जो कि था, 60, और क्या आजाएगा, buy side में, credit sales, credit sales, जो कि कितना था हमारा, 72, समझ में आ रहा है यहां तक, यहाला point समझ में है, कहता, goods return by branch to HO at invoice price, goods return by branch, तो कहां आएगा, buy return, कितने रुपए का, पांस हजार रुपए का return हो गया, इसके बाद कहता है, expense paid, कितने का expense paid किया है sir, बताएगे, तो यहां पर आ जाएगा expense, paid, और आपने कहा sir, कितने का, दस हजार, इसके बाद कहता है, discount allowed to customer, दो हजार, एक तो डेटर में आएगा, कितने, और second यहां आ जाएगा, discount, दो हजार, इसके बाद bed dates return of, कितने का, एक हजार, इधर आएगा, कितने, second यहां भी आ जाएगा bed dates, कितने, एक हजार, ठीक है, abnormal loss, दो हजार का, बोल दिया इसने, और abnormal लिख भी दिया है, तो by, मैं a, b, l लिख रहा हूं इसको, loss, कितने का, दो हजार, कहानी खतम होती है, यहां तक, अब बस loading का process रह गया, ठीक है न, अब हमें यहां से क्या निकालना है, कुछ नहीं, credit sales पहले से ही पता था, credit sales हमें पता चल गिया था, 70, मेरे हिसाब से यह दोनों side बराबर हो जाना चाहिए, क्योंकि इस में से कुछ निकलना तो है नहीं, तो 12,000, 72,000, 84,000, 84,000, minus 67,000, minus 2,000, minus 1,000, तो दोनों side क्या हो गया, बराबर, तो यहां पे अगर debtor account नहीं भी बनाओगे न, तो हमारा solution आ सकता था, समझे रहे बात को, आ सकता था क्योंकि debtor से कुछ यूज नहीं करना, लेकिन सवाल में कहता है, कि prepare branch debtor account, तो इसलिए हमने क्या करा, branch का debtor account प्रिपेर किया, समझना इस बात को, चलिए अब loading की बारी आ गई, अब ये भी दोनों side ना match हो जाएगा, इधर कुछ भी good sent नहीं दिया, पूरे सवाल में तो इधर क्या आएगा, goods, sent, निकाल लेते हैं good sent, साथ हजार, बहत्तर हजार, पाँच हजार, दो हजार, सत्रह हजार, 156, 156, minus में 16, देखिए good sent कितना आ रहा है, 41, ठीक है, यहां तक clear हो गया, ये account, ये account, अब loading की बात करते हैं, buy side में loading, किस-किस पे loading निकलेगा, good sent पे, तो 41 पे 20%, 16,000 पे, यानि opening stock, 16,000 पे, 32, ठीक है, अब to loading, किस पे सर, return पे, return पाँच हजार पे, एक हजार, 20%, abnormal loss, abnormal loss, 2000, 2000 पे 20%, 400, और बाकी बचा हुआ यहां जाएगा, न, बाकी बचा हुआ कितने, 1600, बाकी बचा हुआ यहां जाएगा, that is, 1600 रुपे, ठीक है, आगे आ जाते हैं, सर, अब cd पे भी आएगा, यानि closing stop, 34, तो सवाल देखे, बहुत आसान था यह, मैंने सिर्फ वो जो थोड़ा सा पॉइंट है, इसलिए कर दिया, 35, 400, 28,000, 32,000, 31,200, तो सर, यह loss आ गया, न, loss आ रहा है, चेक करिए, न, यह 35, 400 नहीं होगा, मैंने गलट टोटल कर लिया सकता, यह गलट टोटल हो गया, यह आ गया हमारा 31,200, 31,200, 31,200, और टू ग्राउस प्राफिट, सर माइनस करो, 1400, 34,400, माइनस 31,200, 26,400, और यह आंसर मुझे कहीं देखा-देखा लग रहा है, यह ग्रॉस, 26,400, ठीक है, यहां से क्या निकाल लोगे, नेट प्राफिट, और टू एनपी है न, इधार ही लिख देते हैं, 26,400, 16,100, 10,000, 2000, 1000, 11,800, यहां लेगे, क्लियर, कोई दिक्कत कोश्चन में, समझ में आगे अपके लिए रहा है, चीक है, चलिए अगले सवाल पर चले, हलाकि इस टाइप का कुश्चन, एक्जाम में दोनों टाइप नहीं आएगा, देखे यह वाला जो लाइन कहता है न, के ब्रांच अकाउंट, तो यह तो सर हो गया डेटर सिस्टम, और बाकी के जो बाते कह रहा है न, यह वाले तीनों अकाउंट, यह पता किसके हिसाब से हो गया, इसका मतलब सर, इस सवाल को हमें दोनों मेथट से करके दिखाना है, तो एक्जाम में यह नहीं बोला कुश्चन, अकाउंट के नाम से पता चलेगा कि कुश्चन, अकाउंट आपने फॉलो करना है, कि जैसे यहां वाले सवाल में आपको क्या बताता है, कि डेटर, ब्रांच, ब्रांच अकाउंट बनाएगी है, तो ब्रांच अकाउंट सिर्फ और सिर्फ बनता है कि इसमें डेटर सिस्टम में, और जैसे ही बोल दे स्टॉक बनाओ, stock तो debtor system में भी बन सकता है लेकिन branch adjustment की बात आ जाए तो वो कहां बनता है सरिफ stock debtor तो ये आपको ध्यान देना है क्योंकि आपने मालो बहुत अच्छे से practice कर लिया लेकिन ये छोटी सी बात है जो कि आपने ignore कर दिया ये आपने ध्यान नहीं दिया तो पता ही क्या दिक्कत हो जाएगी आपको आपका पूरा का पूरा सवाल क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा एक्जामनर ने क्या पता आप से बोल दिया branch account बनाए ब्रांच stock account बनाएए बस छोड़ दिया तो आप अगर उसे इस branch adjustment अपनी मर्जी से बना के आगे उसमें तो गलत हो जाएगा क्योंकि वो तो था ही नहीं हमारा branch debtor system का stock debtor का ठीक है तो यहाँ पर चलिया आजाते है पहले कौन सा बना ले बताइए branch account बना ले ठीक है branch वाला ही बना ले ठीक है यानि यह है debtor system सरफ और सरफ चलिये कहता है goods invoice to branch देखते है goods receive इसको भी देखेंगे cash expenses को भी देखेंगे क्या कहता है उपर स्टार्टिंग में पढ़ें following information figure related to Delhi branch और cost plus 100% कर रहा है अब यहाँ पर हमारे पास percentage नहीं है cost plus 100% का मतलब हो गया 200% है ना तो आब हमें let x करके यह कुछ दूसरा तरीका ढूंडना पड़ेगा actual expense यह है cash expense यह है sales दे रखा है cash receive दे रखा है discount दे रखा है और दे रखा है goods return by branch to debtor एक इस बात पर भी focus होगा कि इसका मतलब क्या है closing stock दे रखा है आपको debtor का भी और stock का भी तो सबसे पहले एक हमें debtor account बनाना पड़ेगा क्योंकि हमें opening debtor की जोरत पड़ेगी तो हम पहले फटा-फट से यहाँ पर क्या लिख लेते है to opening stock या balance opening balance लिखते थे ना opening ठीक है और यहाँ पर क्या लिख देते थे by closing balance यही लिखते थे opening balance में क्या जाएगा हमारा debtor और क्या जाएगा stock जो की हमें सवाल में नहीं पता closing में क्या जाएगा हमारे यहाँ stock जो की सवाल में पता है कितने का 30,000 जो पता है पहले हम उसको put कर लेते हैं और क्या debtor और debtor कितने का हमारा 20,000 आईए चलिए यहाँ चलिए यह आगया सर डेटेट दगाओं यह बना दिया डेटर अकाउंट सबसे पहले बाई बैलेंस सीडी गीवन है और बाई बैलेंस सीडी कितने का था 20,000 का यानि हमने कर लिया अब गुड्स रिटन को बाद में देखेंगे डिस्काउंट अलाउड टू ब्रांच डेटर डिस्काउंट अलाउड किसको किया डेटर को तो यहां आ जाएगा है ना डिस्काउंट कितने का है पांच हजार इधर आ गया इसके बाद है कैस रिसीफ रॉम डेटर यहां पर आ जाएगा कैश कितने का एक पच्चिस यानि कालेक्शन फ्रॉम डेटर यहां पर क्या आएगा बाई रेमेटेंस क्या क्या आता है कैस सेल्स कैस सेल्स अगर देखा जाए तो क्या है हमारा सेल्स एट इन्वाइस प्राइज अब देखे ध्यान से इसने कहा कैस रिसीफ प्रॉम डेटर यह है और सेल्स एट इन्वाइस प्राइज यह है तो सेल्स का मतलब तो सर्थ दोनों ही होगा कैस भी होगा क्रेडिट भी होगा हमें इसमें से ढूंड़ के निकालना है कि credit sales का हिस्सा कितना है, जो की कहां से निकलेगा, debtor से निकल सकता है हमारा, ठीक है चलिए, collection from cash sales नहीं पता, collection from debtor तो पता है कितने का दे रखा है collection from debtor यानि cash received from debtor एक purchase, वो तो लिखेंगे आ जाते हैं cash expense at branch actual expense at branch अब इसके अंदर confuse किया हुआ है कि भीया, cash में इतना खर्चा हुआ और actual में कितना खर्चा हुआ 28, तो 1000 रुपे यहां पर outstanding होगा, तो हम क्या करेंगे two expense कितने का 27 और add कर देंगे outstanding expense कितने का 1000, that is 28, समझे बात यह बात होगा चलिए, अब goods invoice, यानि sir, head office ने मुझे भेजा goods goods send किया goods send कितने का किया sir एक लाग का, लेकिन ऐसा क्या हुआ हमें एक दस मिल गया तो यहां पर हो ऐसा सकता है reason देखिएगा मान लेते हैं कि यह 2020 है ठीक है और मान लीजिए यह 2021 है इस date पर हमने समान भेजा था मान लेते हैं कि दो लाख रुपे का लेकिन इस साल जो हमें receive हुआ वो हुआ only 190 का पहले यह समझ रहा दो लाग का भेजा था, receive कितना हुआ 190 इस साल में भी goods को भेजा गया कितने का sir मान लेते हैं, एक लाख रुपे का और अब जब हमने goods receive की बात किया तो goods receive जो मुझे दिखाई दे रहा है वो एक लाख दस अजार दिखा रहा है कैसे sir ये वाला तो goods sent है और जो दस अजार रुपे extra है न वो जो पुराना रुक गया था समझ रहे हो पुराने वाला जो रुक गया था हमारा वही वाला goods तो यहां पर आ गया होगा समझो नहीं समझ मैं आई बात आपको पिछले साल हमारे पास समाना आया दो का लेकिन हमने receive कितना किया हमने एक नब्बे इसका मतलब सर्थ 10,000 का है रस्ते में ही है अब अगला financial year आ गया तो वह ऐसा जिंदगी भर तो रस्ते में नहीं रहेगा अगले financial year में आया अगले financial year में आता ही क्या हुआ हमारा उसमें फिर एक लाग का समान भेजा लेकिन हमने क्या देखा भई एक लाग का समान वो भी आया दसका और आ गया पिछले साल हमारा 10,000 रुपए good send transit होगा अब इस साल जब आएगा तो ये opening stock नहीं बनेगा समझो इस साल आएगा तो क्या बनेगा opening तो opening stock में कितना बनेगा हमारा और good send कितने का दस पहले ये बार funda clear करो देख लिजे समझ में आया या नहीं आया इसका यही point बन सकता है इसमें सवाल में बोला नहीं है इसने कुछ बच्चे बोल सकते हैं कि question गलत है ये तो ऐसा बस एक ही reason है कि आपको भेजा गिया ज़्यादा कम और आपके पास ज़्यादा आ रहा है तो सर पिछली बार हमारा good send transit रहा होगा वो फिर से आगे हमारे पास आगे समझ में आई यहां तक आगे बढ़े तो ये वाले दोनों points भी हमने clear कर लिया कोई दिक्कत इसमें cash sent for expense cash sent उन्होंने expense कितने का किया था हमें 25,000 रुपए actual expense कितने का हुआ और cash expense at branch branch का 27 अभी इन तीनों points को एक बार summarize कर लेंगे हम देख लेंगे अब बात कर लेते हैं हम यहां से debtor debtor account से क्या निकाल पाएंगे हम सारी जानकरी तो given था debtor में और एक और point है यहां पे goods written by branch direct to head office अब देखो ध्यान से समझना आप इसका answer मुझे देना बहुत important point है इसलिए मैंने इस सवाल को ले लिया है रानी बाग में एक दुकान है BTW जो की head office है ठीक है एनस पी में एक दुकान है BTW जो की है हमारा branch जो की कह है हमारा branch अब इनका कुछ भी packet वाला material अगर मैं लेता हूँ तो अगर इसने बोला हुआ है कि अगर आप कोई समान लेते हैं BTW ने लला कोई भी आप हमारे पास समान खरी दिये packet वाला जैसे कि आपका packet वाला कुछ भी इनका आइटम है जैसे नमकीन हो गया कुछ भी biscuits हो गया यह आप हमसे खरी दिये अगर आपको वो अच्छा नहीं लगता या आपको हमने कोई गलत product दे दिया तो आप हमारे किसी भी branch कहीं पे भी return कर सकते हैं sales दिखा करके समझ मैं ही बात आपको तो head office जब branch का account बना रहा था तो head office ने क्या लिखा होगा branch का account बनाते टाइम पे head office ने sales जैसे कि मान लेते हैं इसने दो sales किया एक 100 रुपे का किया और एक 200 रुपे का किया यहाँ पे इसने sales कितना put कर दिया होगा 300 रुपे का ठीक है अब इसमें से 100 रुपे वाला जो product था ना इसने किया किसने किया ultimately बना head office रहे मैंने यहाँ गलत लिख लिए बना head office रहे लेकिन करा किसने पता है करा किसने इसने करा इसने पहला simple process समझना, अब customer को पसंद नहीं आया, तो मैंने debtor में लिख दिया, return, ठीक है, debtor में क्या लिख दिया हमने, जैसे ही debtor में हमने return लिखा, return होते ही हमारे pass भी, वो debtor के pass से return आने का मतलब है, हमारा stock account क्या हो जाना, increase, तो हम यहाँ भी लिख देते है, return, stock है हमारा, जब बेच रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं, लेकिन जैसे ही stock return आएगा, तो हमारे stock बढ़ जाएगा, यानि यह stock debtor में होता है, branch account वाले में नहीं होता है, किस में होता है, stock debtor में, आप समझना बात को, पह लेकर, अब customer ने क्या करा, हमें नहीं return किया, customer क्या करता है, directly HO को return करता है, तो हमारा debtor से तो कम हुआ, लेकिन हमारे पास stock आएगा क्या, नहीं आएगा, माल लेते हैं, genuinely यह stock defected था, तो होता क्या, चैन में पहले इधर आता, फिर हमारे पास आता, फिर हम भी इसको क्या कर देते हैं, यही होता कहानी, लेकिन customer ने directly जब उसको return कर दिया, तो हमारे पास तो आया है, लेकिन हमारा stock तो ultimately हमने क्या करा, यहां से minus कर दिया, return करा, debtor return हो गया, हमारे पास इधर भी नहीं आया, और ना हमारे पास से गया, तो इसके दो option है, जब कोई customer directly return करेगा, एक यह यहां भी record करोगे, और एक यहां भी record करोगे, तभी parallel बन पाएगा, क्योंकि हमारे पास कोई भी defective माल आएगा, सोचो, मैं BTW हूँ, अगर मेरे पास कोई भी defective माल आएगा, मैं branch हूँ, तो आपने मुझे वापस किया, मैंने भी defective है, और head office को भीजो, तो जैसे ही आपने कि directly कोई customer return करता है, तो इस entry को या तो आप क्या करिए, cancel लिखिये ही मत, कब, जब customer direct return to HO, या फिर आप इधर लिख रहे हैं अगर return को, तो इधर भी लिखिये और, इधर भी लिखिये, पहले बास समझे, समझ में आई बास आपको, यहां तक clear है, अब आजाते हैं, branch account बनात हैं, तो यहां पर stock आजाता है, और buy stock आजाता है, ठीक है, debtor account के अंदर हमने return लिखा, debtor account में हमने return लिखा, लेकिन जैसे ही customer return करता है, तो ब्रांच account वाले में, branch account वाले में, जब कभी customer return करता है, तो क्या मैं यहां पर दिखाता हूं उसको, जवाब नहीं दिखाते हैं, लेकिन, अगर वो directly, अब हम अगर वापस करते हैं, एको को, तो हम इधर दिखाते हैं, दिखाते हैं, तो ultimately देखा जाया, जब debtor ने हमें वापसी किया, तो हम तो नहीं दिखाते हैं, यहां पर, लेकिन अगर debtor हमारे बिहाब पे directly return किस को करते जाके, तो हम यहां पर दिख और मैं इधर भी दिखाने वाला हूं रिटन और रिटन कितने का 20 अजाद तो यह समझे यह रिटन यहां पर आ गया हाला कि इससे पहले किसी कोश्चन में रिटन यहां पर नहीं आया था पताइए समझ में क्योंकि कि अल्टीमेटली ब्रांच से तो स्टॉक चलाई गया ना हमने नहीं भीजा हमारे बिहाफ पर किसने भीज दिया तो बड़ी सिंपल सा कॉंसेप्ट है अगर कोई कस्टोमर डायरेक्टली रिटन हैड ऑफ इसको करता है तो रिटन टू ब्रांच टू एच्टू ही एज ट्री गया ऊक्तित को यह संजों पॉंतिक आम कुझाओ यहां पर क्लियर है तो यह था हमारा एक तो यह पॉइंट हो गया मैं एक बार दुबारा से स्को समराइज कर देता हूं चलिए ये वाला point done ये point भी done cash sent petty expense इसको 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 एक साथ लेगे sales हमारा कितने का 1,40,000 अब यहाँ से जो भी निकलेगा वो क्या निकलेगा सर credit यहाँ से क्या निकलेगा फटा फट से plus करिए क्या आता है एक पचास ये तो हम मुझे कुछ गड़बर लग रहा है credit sales तो एक पचास होई निसकता एक चालिस दे रख रहा है एक पचास हो नहीं सकता कुछ चीज में सिंग तो नहीं लगी ये sales या फिर सर्फ cash sales है opening debtor दे रखा था कहीं पे branch stock account इस बनाना पड़ेगा है इसमें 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 कैंदर्शे में इसमें अगे हमारा थीजा करा है इसमें इस कि अधिए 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 हाँ डेटर में रिटन तो रहे गए वो तो मैं लिख लूँगा मुझे एक स्टॉक अकाउंट भी बनाना पड़े गए हैं चलिए बना से से एक छोटा सा स्टॉक अकाउंट बना देता हैं चलो सबसे पहले स्टॉक में बाई साइड में सेल्स है ना वाई साइड में सेल्स कितना दिखा रहे हैं हमारे एक लाग चालिस अजार और बाई बैलेंस सीडी बैलेंस सीडी कितने का था बैलेंस सीडी स्टॉक का है 30 और यहां बें टू रिटन आएगा एक तो बीस अजार और इधर भी चला जाएगा बाई रिटन बीस अजार गुड सेंट कितने का हुआ हमारा गुड सेंट एक लाग ठीक है यहां से निकलेगा हमारा ओपनिंग स्टॉक एक चालिस एक बीस गुड सेंट ट्रांजिट का भी है न दस अजार वो दोनों मिलाके यह नि यह एक नब्बे और यह भी क्या गया एक नब्बे में से माइनस करो यह सत्तर आ रहा है नहीं 30 माइनस करेंगे तो कितना रहा है एक बीस माइनस करेंगे तो सतर आ रहा है तो जिसमें से हमारा गुड्स ट्रांजिट दस है तो यहां पर ओपनिंग स्टॉक प्यूरली होगा हमारा कितना साथ हजार रुपे नॉर्मल और हमारा होगा ट्रांजिट वाला दस हजार रुपे और यहाँ पे हमारा आजाएगा रिटन जो कि डेटरसी में बात कर रहा था वो कितना था बीस हजार अब देखें यहाँ पे रिटन दोनों तरफ आया इधर भी आया इधर भी आया तो मैंने अभी वही समझा रहा था कि या तो आप दोनों साइट कैंसिल मारो तब भी आपका यही आंसर आएगा या फिर आप दोनों साइट दिखाओ समझ मैं यही बात आपको तो यहाँ पे हमारा ओपनिंग स्टॉक में कितना आ जाएगा एक तो यह था इसको डिरेक्ट सत्तर कर दूँ मैं ठीक है ब्रैकेट में लिख देता हूँ ट्रांजिट इसी में जुड़ा हुआ कितना है 10,000 clear यहाँ तक देखिए ठीक है अब हमारा यहाँ पे जो यह सेल्स है ना कितने का था 1,40 1,40 यह कितना आ रहा है टोटल 1,70 1,70 और इस सेल्स को हम मानते हैं सर यह क्रेडिट सेल्स है क्रेडिट सेल्स कितने का है 1,40 तो हमारे पे आएगा यहाँ पे ओपनिंग डेटर मैं रीजन भी बताऊंगा अभी कितने आएगे 30,000 ओपनिंग डेटर कितना आ गया हमारा 30,000 ठीक है अब सर यहाँ पे देखो सेल्स दे रखा है इन्वाइस प्राइज कैस रिसीफ रॉम डेटर दे रखा है कैस सेल्स कहीं नहीं बोला तो हमारा यह एक मान के चलो सर एक अजम्शन ही है कि हमने इस सेल्स को सारा का सारा क्या मान लिया क्रेडिट मान लिया ताकि हम ओपनिंग डेटर निकाल पाए अगर क्रेडिट क्यूं मानना पड़ा आप समझो अगर मान लो मैं समझता कि इधर से निकल रहा है क्रेडिट सेल्स अगर मैं यह मानू कि इधर से निकलेगा credit sales, तब तो यहाँ पे कितना निकल रहे हैं, अगर हम इसे मानते हैं total sales, तो sir, total sales, 41 और credit sales, 70 निकल जाएगा, जो कि गलत हो गया हमारा, समझ रहे हो, इसलिए मैंने इसको क्या माना, sir, यह पूरा का पूरा क्या रहेगा हमारा, credit sales, तो भीज़ दिया, कि कहीं पर भी लिखा हुआ है कि कितना पैसा हो को भीज़ा है हमने, नहीं लिखा, तो it means हमारा कोई cash sales है ही नहीं, जो भी था हमारा यही था, तल यह देख लेगे, अगर यहाँ पर एक line लिख देता कि हो को मैंने 1,50,000 भीज़ दिया, तो एक पचास में से एक 25 तो उसका है, और बागी 25,000 किसका मान लेते हम, cash sales का, समझ रहे हैं बात को, सले देखों या दर, देखिए, एक बार question दुबारा पढ़ लेजिए, मैं दुबारा समझा दूँ, question हाला कि देखने में बड़ा simple सा है, लेकिन इसमें काफे सारे points को इन्होंने घुमा दिय है इदर उदर, stock, reserve, loading वगरा तो निकाल लेंगे हम अबी, अब बात करते हैं हमारे रह गया क्या point expense का, कहता है cash कितना हमने दिया, cash sent for expense purchase, actual कितना कर लिया हमने, और cash expense branch ने कितना किया, यानि branch के जेब से कितना खर्चा हुआ, ब्रांच के जेब से कितना खर्चा हुआ, 27 खर्च हुआ, हमें actual कितना भीजा गया था cash, 28, इसका मतलब सार 2000 हमने अपने जेब से extra खर्च कर दिया, समझ रहे बात, तो अब हमने अगर 2000 एक्स्ट्रा खर्च किया, तो हम जो एक्च को remittance करेंगे, तो हमारे पास पैसा कितना आया, एक 25, एक 25 में और मैंने जेब से 2000 रुपए क्या करें, expense करें, तो आप मुझे बताए, मुझे बताना, मुझे head office में बोला, ले भाई 25,000 तू खर्च कर ले, मैं ठीक है सर, 25,000 रुपए ले लिया, खर्च करने को, जब मैं खर्च करने लगा, तो मेरे एक्स्ट्रा खर्च कर चुका हूँ, तो एच्चो को कितना भीजूँगा मैं, एक 23 भीजूँगा, तो यहाँ पे हमारा क्या होने वाला है सर, यहाँ पे 25 तो भेजना था, लेकिन 2000 जो हमारे जेब से खर्च हो गया, तो यहाँ पे कितने जाएंगे पैसे, 21, यह देखिए पहले, अब सवाल आता है सर, यह actual expense 28 का क्या है, तो एक 1000 रुपे क्या रहा होगा, और closing outstanding रहाएगा यह, तो closing outstanding कि इधर दिखाते हैं, liability का इधर side में, या तो आप यहाँ पे add करके दिखा दीजिए, समझरे बात को, या तो आप क्या करो यहाँ पे, add करके दिखा दो, या फिर आप इधर दिखा दो, अब यहाँ पे बात आती है, मुद्दे की खर्चा कितना दिखाना चाहिए, यहाँ पे खर्चा हमें क्या दिखाना चाहिए, अब ध्यान देना, हमारा यहाँ खर्चा, अगर मैं यहाँ 27 दिखा रहा हूँ, और यहाँ एक पच्चिस दिखा रहा हूँ तो वो अर्जेस्ट हो गया हमारे पास जो head office पैसा देखा वो ही खर्चा यहां दिखा हूँगा head office में कितना दिया एक नहीं सिर्फ 25 head office में कितना दिया तो मैं branch expense में कितना दिखा हूँगा सिर्फ 25 क्योंकि जो extra के 2000 लगे वो तो मैंने यहां कम करी दिये उसके sales में अब बात रही outstanding की तो outstanding के case में हमारे पास दो option available है या तो मैं outstanding इसी में 1000 रुपए add करके दिखा दूँ नहीं तो हम यहां पे क्या दिखा दे to closing closing और यह आगे हमारा expense का कितने रुपए जैसे assets का closing निकालते थे ऐसे किसका निकालती है हमने live लेटी है clear अब हमें क्या करना है basic से चीज़े है loading निकालना है हर किसी का loading के उपर भी कहता है हमारा cost plus 100% मतलब आप इसका या तो कोई percentage बना लो आप या तो latex करके कर लो यानि यह जो समान होगा न यह समान होगा हमारा 200% के बराबर cost के उपर कितने percent के बराबर होगा जैसे आप देखो समझो बात को मैंने 100 रुपए का समान यह cost है ठीक है और मैंने send किया इसमें 100 रुपए और जोडा 100% और जोडा तो कितने का गया उसके पास तो आप इसमें से कितने percent आपका इसके अंदर अब आपका यह क्या है IP यह क्या है आपका cost आपको IP से ऐसा percentage करना है जो कि cost आजाए तो इसका 100% तो करी नहीं सकते आप इसका कितने percent करेंगे जो कि आजाएगा 50% कितना करेंगे तो मैं अगर कहूँ ना कि अगर cost के उपर 100 होता है तो sales पे कितना होता है 50 एक तो यह तरीका है नहीं तो यह कर सकते है 200 और यह है हमारा 200% के ब्रावर कितने percent के ब्रावर 200 और हमें loading कितना निकालना है 100% तो multiply by क्या कर देंगे 100 दूसरा एक और latex करके कर लेते हैं चलो sales is equal to cost plus में profit sales कितना है 200 cost कितना है नहीं हमें sales नहीं पता sales तो पता है वैसे cost हमें नहीं पता वो तो मैंने बता दिया कि यह cost इतने का था cost नहीं पता उसके उपर कितना profit 100% तो x के उपर 100% का मतलब क्या हो जाता है x के उपर 100% का मतलब simple x अब solve करोगे तो इसको क्या आएगा x का value x is equal to 100 और x क्या था हमारा cost 100 पता चलीगे आपको cost तो profit कितना होगा आपका 100 तो यानि बड़ी सीधी सी बात है इसको करने के लिए मैंने एक बहुत basic सा percentage बना लिया कि 50% हमारा loading होगा यह आपको बनाना पड़ेगा at a time exam के अंदर नहीं समझ मैं at a time exam के अंदर क्या करना होगा बनाना पड़ेगा आपको क्योंकि 20, 25, 25 का 33 यह सब तो पता है लेकिन इसका भी एक लिखना चाहते हो तो लिख लेना तो अब मैं इस पर loading अगर निकालू अब इस पर loading निकालू तो sir loading क्या निकलेगा by loading किस पर निकलेगा opening stock पर निकलेगा good cent पर निकलेगा good transit पर निकलेगा opening stock कितने का है sir 70 यानि 60 था 60 के उपर कितना आएगा 50% यानि 60 का 50% 30,000 good cent कितना आएगा 50,000 इसके उपर कितना आएगा 5,000 यह देखे इधर भी loading आएगा sir किस किस पर loading आएगा इस पर तो आता नहीं हमारा किस पर आएगा return पर return कहा रहा हूं sorry पहले तो stock पर आजाएगा sir stock पर कितना loading है 50% लेंगे हम 15,000 और क्या है return पर भी ले लेंगे return पर 10,000, 20,000 का 70 और 30 30, 50, 80 30, 50, 80 और 5 यहां तक देखिए पहले इस question में main point क्या था एक तो good return directly to HO समझने वाला और एक जब आपको दो return यहां पर दे रखे थे तो आप फटा फट इसका total करिए क्या रहा है झाला प्टाओ आपको झाला प्टाओ क्या तो आपको झाला तो आपको एक पॉइंट और दिहान रखना है चलो पहले इसका टोटल कर लेका है एक त्रीस थिएट बस एक चीज ध्यान रखना यह रिटन वाले पर लोडिंग नहीं निकालना क्यूंकि यह डेटर ने किया है बस यह थोड़ा सा ध्यान रखना है यह थोड़ा सा confusion था जो कि मैंने clear कर दिया minus करिए एक लाथ एक लाथ और पच्चेस हजार पंद्रह हजार एक हजार कितना profit आ रहा चेक करना 27 यानि loading इस पे भी ले रहे हैं अगर हमने इधर-इधर minus किया अठीक लेना पड़ेगा लेना तो पड़ेगा है loading लेना तो पड़ेगा loading दा सजार लेना पड़ेगा पंद्रह च्चेस होगा ने पंद्रह च्चेस को फिर में फटा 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 एक बार रीकंसाल कर पंद्रह पंद्रह किया तो पंद्रह कि अगर प्याए पंद्रह झाल झाल देखिए एक बार इसको अब देखना यहाँ पर एक चीच अकाउंट के उपर हमारा ब्रांच अकाउंट तो बन गया ब्रांच स्टॉक भी हमने ब्रांच डेटर भी हमने एक बन गया ब्रांच तो बस एक अड्यस्मेंट अकाउंट बनाना है आपको जो कि एक अलग से बनाना चाहते हैं उसके अंदर क्या होगा कि लोडिंग अलग हो जाएगा और जो खर्चे यहां पर लिख रहे हैं वह सारे खर्चे वहाँ पर चले जाएगा वहाँ से net profit net profit हमारा सेम यही आना चाहिए तो इस question कि अगर मैं main point देखू तो एक तो goods return वाला आपको दोनों जगा है आप देखो यहां पर भी दिख गया अगर branch account बनाएंगे तो अगर कोई data directly return करता है चोको तो यहां तो आएगा यह तो confirm है लेकिन अगर branch account है तो इधर आ जाएगा समझ रहे हो और अगर stock account है तो दोनों तरफ आएगा यह ध्यान रखने है आपको कि अगर simple return है simple return सिर्फ हमें return कर रहा है तो यहां तो आएगा यहां लेकिन अगर branch account है तो यहां नहीं आएगा लेकिन stock account है तो इधर आएगा यह ध्यान रखने आपको फिर से देखो दोबारा अगर हमारा direct return to HO है अगर कोई stock हमारा direct return to HO है चेक हमारा direct return to HO हां जी वेरी वेरी गुड मॉर्निंग इलिस्टेशन थ्री में अलाउंस बिल्कुल अभी पहले इलिस्टेशन टैन ही कर लेखें इसके बाद एक और कुश्चन करेंगे वो इसके लिए फटा फट बताईए वो इसके लिए तो पहले इलिस्टेशन 10 का ही उठा लेते हैं जो कि था अलाउंस बादा क्या इलिस्टेशन 10 मैंने बोर्ड पर कराया था नहीं कराया तो चल यह करा देते हैं पूरा ही कर लेते हैं इलिस्टेशन 10 है ना इलिस्टेशन नंबर 10 टैंशन ही खतम यह रहा टैन आज हम इस चप्टर को खतम कर देंगे रंगा जो इसको यहां गलत लिए हमने है लास्ट यहीं पर एक वर कुशन देखिए पैट्टी कैस बैलेंस 10 का सब्सक्राइब करना है इसके अंदर एक पार्ट आता है उस पार्ट को हम समझेंगे जो की था हमारा अब्सक्राइब करना है उसके कर लेंगे हम छली है देखते हैं अबसे पहरे मैं बोलू तो काइंड ऑफ डिस्काउंट ही होता है डिसकाउंट और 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 allowances same thing है बस discount allowances लगबग लगबग same है अब इसमें सवाल ये होता है कि जैसे मान लो मेरा ये एक मैंने stock account बनाया समझना बात को आप अब stock account में मैंने sales एक वेक्ती को किया यहाँ पे मैंने लिखा opening stock मान लेते हैं 50,000 का मैंने लिखा purchase एक लाग का तो sir मेरे पास कितने रुपे का समान पढ़ा हुए बताओ टोटल डेड़ लाग का है opening में 50 और एक का हमने करा तो टोटल कितने का होगी हमारे पास डेड़ लाग अगर हमारे पास टोटल डेड़ लाग रुपे का है और मैं इधर sales लिखना चाहता हूँ by sales by क्या लिखना चाहता हूँ sales मैंने कहा कि मैं इसके उपर ना 20% profit margin रखके बेचुआ तो इसका मतलब मेरे जो sales होना चाहिए डेड़ लाग पे 20% कितना होगा हमारा यानि डेड़ लाग पे मुझे 20% margin रखना होगा डेड़ आपका 30,000 और ये हमारा कितना होना चाहिए एक लाग 80,000 कितना होगा एक 80 ये scenario होना चाहिए लेकिन एक जो customer था ना उसको मैंने बोला था कि एक 80 का होगा लेकिन इसने जिद बहस करके मेरे से इसका price क्या करवाली है कम कितना price करवाली है इसने मैंने फिर बहुत calculation किया तो कई बार दुकानदार पता है इतना मजबूर हो जाते है इस level पर आ जाते है कि अपने जेव से देखे बोलता है चल ले जाया और उसके पीछे कई reasons है पुराना stock निकालना हो तो कई बार हम loss में भी बेचने के लिए तयार हो जाते हैं customer को competition इतना हाई होता है तो हमने बोला भया एक 80 से तो कम का नहीं पढ़ेगा लेकिन जो ये customer था बहुत जिद्गिया बोला दस अजार और कम कर लो allownces these ये जो दस अजार है क्या allownces अब मैं यहां पर 180 so लिख रहा हो ना वो लिख रहा हो कितना कहीं न पया ये हमारा accurate तो दिखा नीड़ा कहीं न पयाए ये हमारा accurate तो नहीं दिखा रहा है कि हमें तो 180 price quote करना किये था selling price कितना था हमारा एकस्ति लेकिन मैंने कितना दिखा है एक सतर तो हम एक काम और करेंगे इधर अलाउंस के नाम से दिखा देंगे दस अजार और इधर अलाउंस के नाम से दिखा देंगे हम दस अजार और समझ में आ रही है बात तो क्या हमारा क्रेडिट साइट जो एकस्ति लिखना था वो ब ब्रांच अड्जस्मेंट अकाउंट में और यह फुल जाएगा इसमें कोई लोडिंग वेडिंग का चक्कर नहीं रहेगा यह नॉर्मल लॉस के तरीके से ट्रीट करेंगे कहां चले जाएगा दूसरा हमारा ब्रांच अड्जस्मेंट जो की करते थे न इसका लोडिंग एसडाइड और डेटर अकाउंट के अंदर भी तोаровन्च से डिसकाउंट है तो डेटर में भी दिखाऊं, तो डेटर में अगर मैं यहाँ पे एक ऐसी दिखाऊंगा तो मैं इधर अलाउंसिस 10,000 दिखाऊंगा मैं अगर डिड़ुडडर मैं 1 असी इधर दिखा रहा हूँ तो अलाउंसिस मैं 10,000 दिखाऊंगा अगर मैं इधरी Еще 1964 करदू तो ये मैं नहीं रिखाऊंगा सिंपल से बात है तो अगर कहता है ना already adjust in selling price मतलब जो debtor में यहां रहा होगा पहले से minus करके होगा adjust का मतलब क्या है मैं बोलूँगा कि इस एक लाग सतर हजार में पहले से ही allowances को adjust कर दिया गया है इसका मतलब already adjust का मतलब होता है कि पहले से क्या कर दिया गया है minus समझ रहे हो बात इसका मतलब सर जब कभी भी allowances आएगा तो दो जगह entry चला जाएगा अगर already adjusted है तो सर दो जगह कहां जाएगा तो एक तो stock account के अंदर चला जाएगा हमारा दूसरा इसका सारा लोडिंग निकल जाएगा हमारा कहां पर branch adjustment account के अंदर debtor वगरे में कहीं भी इसका कोई role नहीं play करने वाला तो फटा फट से इस सवाल को हम करी लेते हैं पूरा तो हमें समझ में भी आ जाएगा थोड़ा बहुत idea लगी गया यह कौन सा सिस्टम है यह भी देख लेते हैं कौन सा सिस्टम है यह branch adjustment बोला तो stock debtor system है मारा है ना तो क्या बोला इसने stock debtor system है stock debtor system एक बन गया stock account एक बन गया stock account एक बन गया stock account क्वेशल झाह सफझ какой जा जाएगा जाट एक बन गया क्वेशल इसके बाद एक बनेगा ब्रांच अड़िस्मेंट अगाउंट एक बनाएंगे ब्रांच अड़िस्मेंट अगाउंट और एक इस साइड बना लेंगे पी एंडल और डेटर वटेबर नेम को ठीक है नब बना लेंगे हम चलिए देखिए कहता है आगरा हेड ऑफिस सप्लाइ गुड्स इस ब्रांच अलवर एट इन्वाइस प्राइस कॉस्ट प्लस 50 परसेंट अगर कॉस्ट प्लस 50 परसेंट है त एल कर से प्लस झौन में डिम्ड़ अगर कॉस्ट में और अगर के यह कहता हैं सप्लाइट इन्वाइस प्राइस यहां लिख combi तू बैलेंस कि कि इसके बाद ब्रांच का डेटर का ओपनिंग बैलेंस है तो सर एक ब्रांच डेटर भी बना लिया जाए बिल्कुल एक ब्रांच डेटर भी बना लेते हैं कि कि एक ब्रांच डेटर भी बना लेंगा है कि इसको हटा लेते हैं चलिए इसे ले जाते हैं उठाके और यह बन गया ब्रांच डेटर ठीक है ब्रांच डेटर लिख दिया यहां ब्रांच डेटर पी एंडल लास्ट में बना लेंगे हम तो ब्रांच डेटर में क्या कहता है कितने कैसर बाईस हजार तो यहां जाएगा टू बैलेंस टू बैलेंस बिड़ी कितने सर पाईस जयार इसके बाद पेट इकस एकस एकसिंस का ओपनिंग बैलेंस है तो पेटिक कैस एक्सिंस का हम यहां पर उपनिंग बैलेंस तो नहीं दिखाते कौण से वाले में opening closing balance आता है सारे assets का debtor system में इतने question करने के बाद तो idea लगी गया होगा तो इसमें से क्या निकालेंगे consume तो हम last में minus plus करके consume निकाल देंगे start लगा लिया इसके goods receive from echo at invoice price goods receive आएगा तो two goods sent कितने का sir two goods sent आ गया हमारा goods sent दो लाख चार हजार दो लाख चार हजार इसके बाद goods receive के बाद goods return to echo return return इधर आ जाएगा by return by return return कितने का होगा sir छे हजार का return छे हजार का credit sales 87,000 rupees sales return 3,000 rupees cash sales यह है तो हम net लेंगे हम net लेंगे credit sales 87 है तो sales आ जाएगा credit कितने दिखा रहा है 87-3,000 कर दो यहीं पर 87 में से कितना माइनस कर दो गया 3000 माइनस कर दो तो कितना जाएगा 84,000 इसके बाद cash में कितने का विखा है cash में भी का है हमारा एक लाख 6,000 एक लाख 6,000 ठीक है न डारेक्ट लिख लिए हम sales return यहां जरूर जाएगा by sales return कितना जाएगा यहां sales return 3000 और यहां पर जो आएगा credit sales credit sales, credit sales कितना आएगा यहां पर यहां पर credit sales आएगा 87 अब देखिए आप ध्यान से देखो कि allowances वाला अगर मैं इधर यही लिखूं 84 तो क्या मैं इधर sales return लिखूंगा नहीं तो सी दिसी बात है बस समझने का है allowances to customer on the selling price already adjusted कितने का बीस दो हजार है न दो हजार तो भी allowances adjusted है तो आप इधर लिख देंगे by allowances कितने रुपे दो हजार इसमें नहीं जाएगा क्योंकि already इस price में क्या है हमारा adjusted है अगर इस price में adjusted नहीं होता तो allowances मुझे इधर भी दिखाना पड़ता एक सवाल आएगा कहीं न कहीं जिसके अंदर adjusted नहीं लिखा होगा तरिफ allowances लिखा होगा वह exact मुझे नंबर नहीं पता चल रहा कौन सा है बाकि आप करेंगे तो मिल जाएगा कैस रिसीफ रॉम डेटर डेटर से कैस रिसीफ हुआ 93 थाउजन तो by side में आ जाएगा by cash कितने का 93 थाउजन ठीक है सर एक्सपेंस cash paid by head office रेंट सारी चीज़े को paid किया है तो सर इसके अंदर तो कोई रोली नहीं होता न तो सारा पी एंडल में आ जाता है कोई बात नहीं मैं यहां तक यह रख रहता हूं थोड़ा adjustment मारके और बाकि पी एंडल में डाल देता हूं क्या क्या है हमारा क्या रेंट है कितने का रेंट है तो चौबिस सो सेलरी 24,000 और पैटी एक्सपेंस दो हजार पैटी एक्सपेंस दो हजार कहता है यह वो खर्चें जो की head office ने दिये हैं तो मैं इसके लिए थोड़ा space बना लेता हूं थीक है थोड़ा space बना लेते हैं थीक है थोड़ा space बना लेते हैं चलिए अब क्या कहता है रेंट कितने का था हमारा कि चौबिस सो सर रेंट कितने का है चौबिस सो यहां लिख दिया चौबिस सो रेंट के बाद क्या था हमारा सेलरी यहां आ जाएगा सेलरी कितने का है चौबिस हजार लिख लिए यह पी एंडल का पार्ट है इसके बाद हमारा क्या है सर पैटी कैस पैटी कैस को हम अलग से का हमारा सिक्टी नाइन इस वाज़े के बाद पैटी कैस बैलेंस फिर से दे रखा है ख्लोजिंग ठीक है हम पैटी कैस पर सब पे स्टार लगा लेते हैं इसको एक साथ कर लेंगे यहां तक रेशार पॉइंट सर यहां से क्या निकलेगा यहां से डेटर निकल जाएगा क् क्या इसका कोई इस्तमाल होगा जी नहीं होगा इस्तमाल तो फटा-फट से टूटलिंग वगरा करके निकाल लेते हैं कितने बाइस हजार एक लाख नौ हजार एक लाख 9000,00-93,00-93,00-3,000 CD आ गया 13000,00-13,00 CD आ गया ठीक है अब यहां की लोडिंग वगरा निकालेंगे और यहां से कुछ नकुछ निकल सकता है यहां पर देखा जाए तो 84,000 प्लस एक लाग 6,000 यहां गया एक लाग 90,000 प्लस 6,002,069 यहां गया 267 267 यहां देखते हैं क्या बनता है प्लस माइनस 66 और माइनस 204 जाए अच्छा हाँ discount तिया discount हमने 2400 का न यहां भी 2400 और यहां भी रहे गया न किसको discount दिया हमने discount allowed तो यहां भी आएगा न डिसकाउंट तो हाँ stock में नहीं आएगा ठीक है तो इसका आंसर ना इस साइड ही आ रहा है तो सॉटेज आ रहा है तो बाय साइड में लिख देता हूं तो सॉटेज तीन हजार ठीक है टोटल में चेंज कर देता हूं तो टोटल चेंज कर देता हूं कि 66000-inqu checks स्क्राइब इसको चेक करते हैं घगा प्राइब लोडिंग की बात करें इधर लोडिंग निकालेंगे तो सबसे पहले दो हजार रिटन के बाद देखा जाए तो अलाउंस पूरा आजाएगा हमारा है ना कितना हैंगे अलाउंस पूरे दो हजार सॉटेज का ये और बाकी हिस्ता क्योंकि इसे ट्रीट क्या करना है अबनॉर्मल लॉस तो सॉटेज एक हजार और फिर क्लोजिंग स्टाक के उपर 69 बाकी मैं सॉटेज को यहां लिख देता हूँ दो हजार एक है अब आजाते हैं हम इस पर क्लोजिंग पर 69 डिवाइड़ बई 3 23,000 तो 23,000 आएगा सॉटेज के बाद आजाएगा हमारा किस पर क्लोजिंग स्टाक शॉट में लिख देते हैं क्लोजिंग स्टाक पर 23,000 थोड़ा रिजस्ट कर लिया बाई साइड में आएगा लोडिंग किस किस पर आएगा ओपनिंग पर 33,000 नहीं 66,000 डिवाइड़ बाई 3 22,000 ओपनिंग पर कितना आने वाला है और गुट सेंट पर दो लाग 68,000 और तो कुछ है नहीं और सेल्स रिटन यहां भी आना था ना सेल्स रिटन था क्या हमारा हाँ अच्छा हाँ यहां यहां पर तो नेट में ले रखा है ठीक है तो नहीं आएगा अगर नेट में नहीं होता तो ले लेता है ठीक है ना समझ गए बात क्या नेट का मतलब अब एक शत्यस तो बड़ा सिंपल सा सवाल बन गया था यह और टू क्या जाएगा हमारा जीपी माइनस दो हजार माइनस दो हजार माइनस एक हजार माइनस तईस हजार कितना रहे जीपी एक लाक हाँ है अच्छा है जादा मैंने लिख दिया कि अ यगान तो लोंगया 22,000 प्लास 68,000 नबहेहजार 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 है नबहेहजार नबहेहजार मेंसे माइनस करेंगे 22,000, 2000, 1000, और 23,000, कितना रहा, 62,000, और ये बाई आ जाएगा, बाई GP 62, अब आ जाते हैं, पैटी कैस की बात करते हैं, सर पैटी कैस का क्या बात करेंगे, देखिए, पैटी कैस हमारे पास starting में था, opening में हमारे पास पड़ा हुआ था, कितना था सर पैटी कैस starting में 500, और मुझ तोटल कितने हो गए पच्चिस सो और मैं लास्ट में कह रहा हूं कि मेरे पास सौ बच गया है इसका मतलब सरा आपने 2400 रुपे क्या करें 2400 आपने खर्च कर दिये या तो यह आप अकाउंट बना के निकाल सकते हैं या नॉर्मली कर सकते हैं तो 2400 जो आपने खर्च किया है वह यहां आएगा पैट्टी एक्स्पेंस समझ में आई बात आपको 2400 रुपे यहां आएगा पैट्टी एक्स्पेंस क्लियर है किसका हाँ डेट्टर उसमें बीच में आ गया था ना यह कर देंगे वैसे डेट्टर का तो कोई यूज़ी नहीं है फिर भी बनवाया तो बना लेते हैं नेट प्रॉफिट निकाल ले 62,000 62,000 कि माइनस 24,000 माइनस दो हजार माइनस चोफिस सो एक अत्यस दो सो चेक करिए कितने हैं और क्या छोड़ दिया 24,000 रुपे क्या छोड़ा है टोटली में छोड़ दिया क्या मैंने 2400 24,000 2,000 2400 और एक और 2400 है कुछ कि क्या था क्या था क्या था डिसकाउंट लिख लिए मैंने डिसकाउंट रहे हैं ना कि दिसकाउंट भी तो आएगा यहां तो यह आ गया हमारा माइनस 2400 नेट प्रॉपेट समझ में आया कोई एक दो पॉइंट शूट गया कोई दिखकर है ठीक है चलिए आगे आ जाते हैं आगे सब तो होई गया बस डेटर को ठीक करना है एक लाख नो हजार माइनस करानवे हजार माइनस 2400 माइनस तीन हजार तो दस छे सो वाई बैलेंस तो यह था हमारा एक सवाल नंबर 10 जो कि काफी टाइम से बच्चे डिमांड भी कर रहे थे उनको समझ में आ गया सर अलाउंस डेटर अकाउंट में क्यों नहीं आया अलाउंस डेटर में भी आता है अगर अल्रेडी अर्जस नहीं होता क्योंकि बोला हुआ अगर आप यहां दो हजार आप कर दो आप कर दो 89 फिर आप दिखा दो 2000 कोई फरक नहीं पड़ता समझे बाता सर डप्रिशेशन वाला चेप्टर सर रिवेल्यूएशन अकाउंट सर हाँ बिल्कुल वो भी होगा अभी पहले डिपार्टमेंटल कल आज इसको खतम करके कल लीज खतम करेंगे या डिपार्टमेंटल खतम करेंगे दोनों में से एक मैं मुस्ट पॉबली कल लीज करवा द और इसके अलावा फिर ज्यादा कुछ है नहीं फिर आप सेल्फ कर पाएंगे उसको यह ट्विंटी वन यह तो हो गया था लाज क्लास में ना ट्विंटी टू यह भी हो गया था यह हो गया था यह वाला नहीं हुआ है ना चुल कि यहीं तक है लास्ट यह चेक करो हुआ हाँ तो वह बाकी के ना पुराने भी दे दिया उन्होंने बनावनों के प्रोग्राम के अंदर आके पीछे कर देते हैं वह इलिस्टेशन ओनेस्ट प्रोग्राम में लगबख से में 90 परसेंट 10 परसेंट का परक हुआ तो हुआ यह साइड में कट रहा है कोशन साइड पीडियाफ में तो पूरा है पुआ प्रोग्रोग में वह बनाव कर दो प्रोग्रॉबत कर दो करो कर दो कर दो कर दो अजर को इस सवाल को करने से पहले न हम एक काम कर लेते हैं समझ लेते हैं क्या होता है देखो एक्जामि एक होता है List Price लिस्ट प्राइज क्या होता है माल लेते हैं यह एच्छो है यह क्या है हमारा हेड आफिस और माल लेते हैं यह हमारा ब्रांच है ठीक है है हेड आफिस ने 100 रुपए का समान इसके उपर प्रॉफिट जोड़ा माल लेते हैं 50 पर्सेंट यह पचास रुपए तो यह समान कितने का पड़ गया और यह 1.500 रुपए का समान हेड आफिस क्या करेगा यह 1.500 रुपए का समान हेड आफिस भेज देगा किसको ब्रांच को तो जो यह हमारा ब्रांच के पास गया है यह पैसा इसको बोलेंगे लिस्ट प्राइज लिस्ट प्राइज इसको बोलेंगे इन्वाइज प्राइज इसको बोलेंगे IP price समझ रहे हैं न तो इसी का अलग अलग नाम है अब मैं बताओ, मुझे बताना branch के लिए ये समान कितने का है branch के लिए ये समान कितने का है तो जवाब एısर branch के लिए ये समान कितने का है date so यानी अगर मैं कहूं cost to branch तो इसका मतलब ब्रांच के लिए यह समान कितने का है डेड़ वह करता है पास आते आते कितने का बन गया हमारा तो उसके लिए cost to branch भी हो गया तो जब कभी भी बोला जाए cost to branch तो समझ जाना ये invoice price ही है ऐसा मस समझना कि वो cost है उसके अंदर profit add-on करना है ठीक है अब अगर मैं इसकी cost की बात करूँ cost to HO head office के लिए cost तो sir इसके लिए cost कितने का होगा पता है 100 रुपे का 100 रुपे का है ठीक है समझ में आई बात आपको यहां तक यहां तक कोई दिक्त यहां तक समझ में आ रहा है ठीक है यानि sir cost to branch का मतलब IP price होता है और list price भी IP price को ही कहते हैं कई बार head office instruction दे देता है कि यार जो मैंने IP price पे तुझे समान भेजा है न वो उस पे मत बेचना market में competition आ गया है क्योंकि branch को तो मैंने बोला कि यह 500 का बेच ब्रांच तो वहां पर लगा देगा भी यह dates को का कम का नहीं है head office से यही instruction आया है लेकिन competition में कोई इसके साथ में 130 रुपे का बेच रहा है यह branch कितने का बेचेगा बेचना था dave so dave so में से हमें less कर देना चाहिए कितने percent sir to 20 percent that is कितना आएगा हमारा 30 यानि इसको कितना बेचना चाहिए 120 का बेचना चाहिए यानि 100 रुपया ले product को कितना बेचना चाहिए 120 रुपे का तो अगर मैं बोलू कि इसके पास स्टॉक बचा हुआ है इसके पास स्टॉक बचा हुआ है सर स्टॉक कितने का बचा हुआ है मान लेते हैं स्टॉक बचा हुआ है एक लाग का या एक लाग के जगह पे मान लेते हैं एक बीस का इसके पास stock है 120,000 का, किसके पास stock है sir, 120,000 ब्रांच के पास, और ये किस पे है sir, IP पे है, इसका मतलब इसमें profit जुड़ा हुआ है, profit कितना है हमारा, जुड़ा हुआ है, और profit कितना जुड़ा हुआ है, इसके अंदर देखा जाए, तो हम 100 का समान कितने में बेच रहे हैं, या यानि 20% अल्रेडी एडिट है इसमें हमें अलग से एड़ करना या ओल्रेडी एडिट है तो अगर मुझे इसका लोडिंग निकालना होगा ना तो लोडिंग निकालने के लिए क्या करेंगे एक लाख 20,000 divided by 120 डिवाइड 120 करने का मतलब यह equivalent percent हो गया डिवाइड 120 करने का मतलब क्या हो गया equivalent percent आपको loading का हिस्सा चाहिए that is 20 तो कितना आ जाएगा सर आपका 20,000 loading होगा तो होगा 20,000 अब चेक भी कर लो एक लाख का समान होगा और उस पे 20,000 रुपे का loading होगा तभी तो होगा हमारा कितना closing stock? एक लाख 20,000 हाला कि यहां से यहां तक कितने percent इसने बोला था मैं बेच रहा हूँ cost plus 50% से cost plus कितने पे बेचा था? क्योंकि 100 का समान कितने का भेजा था? तो cost plus 50% हो गया लेकिन discount के कारण से वो price reduce हो गया जो हमारा 50% का loading था वो loading घटके कितने percent रह गया हमारा? 20% तो अब हमें सारा जो काम करना है वो किसके accordingly करना है? 20% के इसाब से हमारा 50% का कोई role नहीं रहे गया सवाल में समझ रहे हैं बात को आप यहां तक clear समझ में आ रहा है ठीक है? तो इसी base पे हमारा एक सवाल भी है जिसे हम करेंगे ठीक है ना? सर अगर ऐसा कुछ बोला हो तो हमेशा इसका percentage determine करने के लिए मैंने कहा कि मैं बेच रहा हूं cost plus 80% और हमारा price drop हो गया price drop कर दिया 20% का तो सर आप कैसे पता करेंगे क्या percentage है? तो 100 पे count करना हमेशा सर 100 plus में 80 का तो भीजाई था यानि 180 less drop कर दिया कितने percent 20% 20% मतलब 36 तो बचा कितना हमारा 180 में से अगर हम 36 माइनस कर दिये तो 144 इसका मतलब 100 तो हमारा cost ही है बाकी का जो part मर गया 44 यह क्या है हमारा loading है और हम क्या करेंगे आब divided by 144 और into में loading जितने percentage जैसे 44 है तो 44 रखेंगे समझ मैं ही बात आपको खेक है ना तो इसी basis पर यह सवाल भी है जिसके अंदर इसी तरीके का कोई instruction गीवन है जो कि हम करेंगे और इस type के question अगर tough paper आया तो definitely इस type का question देगा examiner मैं format बना लूँ फटा-फट से मैं format बना लूँ क्या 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 बनाना है branch adjustment है तो stock तो छोटा सा बनना है करें लेखे लेते हैं अब पर्टी कुलर करें अब करें अब यहां पर क्या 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 गीवन है अंडेट परसंट प्राइस गीवन है branch adjustment account branch profit and loss account branch expense account भी बनाना है देखो branch stock account भी बनाना है branch debtor account भी बनाना है सारी चीज़े बनाना है तो यह तो हो गया stock हमना branch का जो एक और है ना पीछे बना लेगे एक साथ यहां ना पॉसिबल नहीं है बाकी का हम यहां बना लेते हैं छोटे छोटे चोटे क्या बन गया यह branch data account ठीक है सब्सक्राइब और क्या बनाएंगे और बना लेते हैं branch expense account कितने account होगे चेक कर लेते हैं एक कहता है यह कितने account होगे देखे यहां पर कहता है branch stock बन चुका है branch debtor बन चुका है branch expense बन चुका है branch adjustment and profit and loss यह तो combine ही बनाएंगे तो यह हमने एक काम करते हैं पीछे बना लेते हैं पीछे कहां यहीं बना लेते हैं थोड़ा अराम से बन जाएगा एक न लोकल पर्चेस भी होता है वह इतना important है नहीं उसको आप skip कर सकते हो भी फिलाज के लिए बाकि आप करना चाहो तो करोगे समझ में आ जाएगा यह आ गया हमारा ब्रांच अर्जस्मेंट ब्रांच अर्जस्मेंट अकाउंट ब्रांच अर्जस्मेंट अकाउंट अब सवाल को पढ़ते जाएंगे और एक एक करके फिल करते जाएंगे कहता है यह कि इसको मारकप भी बोला जाता है ध्यान रखिएगा अब जो 200 निकल के आया है डैट इस क्या बना हमारा लिस्ट प्राइज यह क्या बना हमारा अब कहता है इससे भी 20% कम पे बीचेंगे तो इसका 20% कितना होगा डैट इस 40 इसका मतलब हमारा समान जो है एक सो साथ है यानि 60% का हिस्सा क्या है लोडिंग और बाकी का पैसा क्या है कॉस्ट तो जहां पे भी लोडिंग निकालना होगा तो क्या करेंगे 60 divided by 160 60 divided by 160 करेंगे और हर किसी का लोडिंग आता जाएगा तो अब चलिए फटा फट से हम कर लेते हैं सवाल को हमने एक लोडिंग का tentative mind में idea तो ले लिया है आगे कहता है इसके अंदर आपको invoice credit sales कहता ही कि जो made है invoice वो credit sales cases दोनों following account बनाना है तो branch का stock account अब देखें मज़े की बात क्या कह रहा है मज़े की बात क्या कह रहा है branch at cost to branch क्या कह रहा है cost to branch अगर cost to branch है तो ये cost price है या invoice price है ये invoice क्योंकि ब्राइश के लिए कॉस्ट का मतलब क्या होगा inward price ही होने वाला है चलिए आ जाते हम तू better बैलेंस बीडी तू बैलेंस बीडी सर बैलेंस बीडी कितने का है बैलेंस बीडी है हमारा 4000 का ठीक है सर बैलेंस बीडी हमारा आप बताते जाहिए गा इसके बाद आ गायाता है फिर कि इंवॉ़ाइज प्रैस फिर इन्वेज प्रैस प्रैस फिरिक केता है ब्रीज व्रिशी फ्रम ह हो है इन्वाइज प्रैस कितने का है हमारा इस थीन 3,60,000 ठीक है मैं इसके उपर स्टार भी लगा लेका हूँ थोड़ा और काम करेंगे इस पर कैश सेल्स यहीं पर आ जाएगा सेल्स और इसी के नीचे आ जाएगा कैश और क्रेडिट दोनों तो सर कैश सेल्स कैश में है हमारा कितने का कैश में है कैश में है 3,90,000 और क्रेडिट में क्रेडिट में है 3,90,000 तो टोटल 3,90 और सर क्रेडिट सेल्स यहां भी आ जाएगा क्रेडिट सेल्स कितने का 3,90,000 तीक है क्रेडिट सेल्स भी आ जाएगा कैश रिसीफ फ्रॉम डेटर कहां पर आएगा बताओ डेटर अकाउंट में बाई कैश कितने का 2,90,000 चलिए गुड्स इन ट्रांजिट अब सर गुड्स इन ट्रांजिट कितना है हमारा 40,000 अब हमारे पास रस्ते में था तो मैं यहाँ ही पर लिख लेता हूँ 2 गुड्स इन ट्रांजिट गुड्स इन ट्रांजिट कितने का यानि सर हेड आफिस ने से कहता है रिसीव हमने 3,60 किये हैं और रस्ते में अभी 40 है इसका मतलब वहाँ से समान जो आया होगा वह कितने का आया होगा वह आया होगा हमारा 4,00,000 का तो मैंने सिंपल यहाँ पर लिख लिया अब यह देखने वाली बात है कि साल के अंत तक यह रिसीव हुआ या नहीं हुआ अगर साल के अंत तक यह रिसीव नहीं होता है तो हमें क्लोजिंग स्टॉक को दो पार्ट में बाइसिकेट करना होगा एक तो नॉर्मल क्लोजिंग स्टॉक जो हमारे पास है और एक गुड्स इन ट्रांजिट के नाम से लोडिंग दोनों पर ही निकलेगा टोटल Аमांट दे दिया branch expense क्या देता है 2000 या bed debt 2000 है branch expense 40,000 expense 40,000 तो इसने branch expense account क्यों बोला था बनाने को चलिए कोई दिक्कत नहीं है इसके बाद bed debt कितने का है 2000 इधर आ जाएगा by bed debt कितने का? 2000 और एक bed debt हमारा पीछे भी आ जाएगा पी इंडल के अंदर इना? पी इंडल के अंदर टू बेड़ड़ दो हजार 2000 ही था न? ठीक है इसके बाद loss by fire invoice price transfer to goods to फरीदाबाद पहले loss by fire है, कितने का loss by fire है? इधर आ जाएगा by loss 24 इसका loading एक साथ ही निकाल लेंगे loading सभी का, अभी कुछ नहीं करता है transfer goods to फरीदाबाद branch at IP अब सर, हमारा branch कौन सा है? Mayur Store Limited, their head office in Delhi and goods its branch Noida, Noida का branch है हमारा हमने कहां भीजा? फरीदाबाद तो हम भेजेंगे तो इधर आ जाएगा by goods transfer कितने का कर दिया? 6000 का, इस पे भी loading निकलेगा क्योंकि IP पे है goods preferred, normal बता रहा है यह IP पे goods preferred, normal कितने का हजार रुपए है तो by goods प्लीफर्ड प्लीफर्ड कितने का है सर? यानि प्लीफरेज goods प्लीफरेज एक हजार यह normal है तो पूरा ही आएगा वहाँ पे remittance to head office कहता है head office को हमने remittance कर दिया 3,30,000 तो इसका कोई role है नहीं यहाँ पे 3,30,000 क्योंकि cash दे ही रखा तो already आप देखो इसको जोड़ लो और इसको जोड़ लो तो 3,30 ही बनने वाला है क्योंकि हमने क्या भेजा हुआ cash sales और credit से पैसा है दोनों मिला के भीज दिया होगा तो cash sales कितने का था 90 का और जो पैसा आया वो कितने का था हमारा 2,40 तो दोनों को जोड़ों को तो कितना बनेगा 3,30, तो यह line देना बिल्कुल बिकार है इसके लिए यह किसी काम का line नहीं है लेकिन बच्चे को परिसान हो सकते हैं इस line के अंदर insurance claim admitted against lost by fire 12,00 रुपए तो सर यह तो पी एंडल में जाएगा insurance claim buy side में insurance कितने का 12,00 का अब आगे आ जाते हैं कहता है debtor at the end और closing stock at the end तो buy balance CD buy balance CD कितने का है सर 88 और closing का इधर buy balance buy balance CD कितने का है साथ हजार साथ हजार चलिए इसको थोड़ा सा हम नीचे लेके चलते हैं टोटलिंग पर धियान देते हैं आप सारा information ले लिया हमने अब टोटलिंग पर अब buy balance CD जो कहता है closing stock कितना कह रहा है हमें साथ हजार अब सवाल में ये नहीं कह रहा कि भाईया ये इसके अंदर जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ है तो अब आपकी इच्छा है कि आप क्या मानते हैं खीक है न वो आपके उपर total depend करता है आप समझ सकते हो कि जो हमारा closing stock 60,000 है अगर आप मानते हो कि अभी तक समान नहीं आया है इसको दो पार्ट में तोड़ दोगे एक तो तोड़ दोगे किस में सर 40,000 और 20,000 में अगर आप मानते हो कि भी यह साल में तो समान आ ही गया होगा यही समान है तब उस case के अंदर आप पूरा 60 लिखोगे यहां पर goods and transit लिखने की कोई जोरत नहीं है समझ में आई बात आपको ठीक है न वो आपके उपर इसके लिए नोट देना पड़ेगा आपको एक्साम में चलिए टोटल कर लें यहां पर क्या आता है टोटल करने पर इससे टोटल करते हैं 390, 2400, 6000, 1000, 6000, 459, 400 459, 400 459, 400 माइनस चालिस अजार, माइनस चार लाट, यहां देखिए सर्प्लस आ रहा है हाँ कितने का, 19,400, सर्प्लस कितने का गिया हमारा, 19,400 का, अब लोडिंग बगर निकालना चालू करें डेटर भी क्लोज कर देता हूं, चलो, डेटर का ऐसा कोई रोल ले नहीं, अब देखो, ब्रांच एक्समेंस फाल तो मैं बनवाया है, जब कोई था ही नहीं एक्समेंस सॉटेज है, सॉटेज पहले से दी रखा था, कितने का सॉटेज आ रहा है, 600, एक मिनाट रूट, यह 33, दोनों सेट मैंच हो, सर्प्लस कितना रहे है, 60, तो सॉटेज, यहां पर सॉटेज दे रखा था गए, और सर्प्लस भी दे रखा है, क्रेडिट से इस का अगे कुछ लिखा है, क्लोजिंग में, यानि यहां पर है, यानि यह मान के चल रहा है कि हमारा क्लोजिंग भी है, तो लिख देते हैं चलो, गुट्स इन ट्रांजिट चालिज, ऐसे, अरे, बाकि आपके उपर अजम्शन के उपर डिपेंड करता है, कितना है हमारा तूटल, अब तो और आएगा ज्यादा यह, चार निन्यान वे, चार सो, माइनस, कितना रहा है, उन्सट चार सो, तो साट, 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 600 पर सॉटेज, कहीं भूल तो नहीं कि यहां से लेना, यहां पर लेता है, लाइन, क्या पता हमने यहां पूरा ना पढ़ा हो, क्रेडिट सेल्स के बारे में, कहता है, क्रेडिट सेल्स तो हम बेचेंगे, नॉर्मल लिस्ट प्राइज पर, लिस्ट प्राइज का मतलब, उसमें कोई डिसकाउंट नहीं है, और जो कैस सेल्स होगा, वो डिसकाउंट तो तो क्रेडिट सेल्स यह है, ठीक है, तो हम वैसे नॉर्मली कितना देख रहे हैं, एक सो साट, यानि यह चालिस परसेंट और एक्स्ट्रा बिकेगा हमारा, यानि यह जो भी, इसके अंदर देखा जाए, क्रेडिट सेल्स, अब समझेगा बात को, क्रेडिट वाला जो सेल्स है, कहता है कि भाईया, हम कॉस्ट प्लस हंडिट पी बेचेंगे, यानि क्रेडिट वाला हम लिस्ट प्राइज, लिस्ट प्राइज क्या था हमारा, 200 रुपए, अजम्शन लिया हमने, और जो हमारा इन्वाइज प्राइज जो हमने निकाला, वो कि इतना निकला, 100, मतलब कि जो कट पिट करके निकाला, 160 रुपए, अब हमारा क्रेडिट से किसे armpit तीन आग इंटुमाल चालिस कितना गया या नियानि स्रह हम credit sales न 60,000 रुपए extra बेच रहे हैं नहीं समझे बाद 160 के according है credit sales तो 60,000 था न इसलिए जो surplus आ जाएगा excess sales वाला वो आ गया है हाँ पर क्या यानि हमने ये sales जो इधर दिखाया हुआ है वो हमारा normal से कहीं ज़्यादा दिखाया हुआ जो कि कितना गया हमारा 60,000 समझे बाद 60,000 extra क्योंकि हमारा जो profit निकल के आएगा वो profit निकल के आएगा एक तो normal जो चल रहे है वो तो रहे गए उससे कहीं ज़्यादा भी आएगा तो वो कितना गया हमारा 60,000 थीक है अब निकालेंगे तो इधर सॉटेज आ रहा हुआ अब आ रहा हुआ सॉटेज ठीक है और यह line हमने पहले नहीं पढ़ा था जो की पढ़ना चाहिए था वहाँ पे लिखा हुआ है देखो सॉटेज सॉटेज कितना आ गया 600 आप इसको total कर लेंगे ना ठीक है चलिए branch expense को expense में डाल देते हैं 40,000 रुपए branch expense 40,000 अब सब के हर किसी का loading निकालते हैं सबसे पहले तो loading surplus तो पूरा ही आएगा surplus पूरा आएगा by surplus कितना 60,000 by loading अब loading की बात करें तो loading किस पे होगा opening stock पे opening stock था कितने का 40 का अब कितना करेंगे 60 divided by 160 तो यह कितना आ जाएगा सर 15,000 और किस पे निकालेंगे good cent पे good cent पे कितने का था total good cent 4,000,000 into में 60 divided by 160 करेंगे कितना एगा 1,000,000 रुपए और किस पे था loading इस साइड debit साइड में बस surplus पूरा आ गया पूरा ले लिया buy साइड में किस पे है loss loss abnormal है loss abnormal है ना तो two सबसे पहले loading निकालो abnormal loss सर कितना 24 सो था तो 24 सो पे अगर हम निकालते हैं तो divided by 160 160 into में 60 तो 900 आ रहा है और बाकी का cost यहां जाएगा हाँ टेट लाग आ रहा है कर देते हैं टेट लाग इधर 15 सो आएगा यहां टोटल गलत हो गया कि डेट लाग आ गया फिर ठीक है अब आ जाते हैं मैंने इस पे भी loading निकाल लिया कहां गया loss पे goods transfer इस पे भी loading निकलेगा goods transfer पे loading निकालेगे two goods transfer कितना था 6000 6000 divided by 160 into 60 250 और किस पे निकालना है इसके बाद आ जाते है goods प्लीफर्ड यह भी abnormal है नॉर्मल बोला था न उसने तो यहां लिखेंगे goods प्लीफर्ड कितने रुपे था sir goods प्लीफर्ड था हमारा 1000 रुपे यहां कितना ले लिया हमने इसके बाद देखा जाए इसके बाद goods प्लीफर्ड के बाद किया है balance तो balance cd कितने हमारे total 81 निकाल लेता है एक लाख है न एक लाख divided by 160 into 60 तो यहां कि तू लोडिंग किस पे closing stock पे कितना 37000 इसके बाद क्या था हमारा shortage shortage कितने का पड़ा हमारा 600 600 divided by 160 into 60 तो 225 रुपए 225 और बागी का यहां जाएगा cost cost minus 600 यहां कि 365 रुपए तेखिए और कुछ तो नहीं रह गया सर credit sales में 360 भी दिखा सकते हैं क्या हाँ बिल्कुल credit sales में आप 360 भी दिखा सकते हैं कोई फरक नहीं पड़ेगा नहीं 360 नहीं दिखाना वो तीन लाग कहीं बोला है उसके क्लियर है यहां तर total करें जीपी निकाले 6,000 15,000 साथ हजार है 15,000 एक लाग पच्छास हजार total आगे 225 माइनस 900 माइनस बाइस सो पच्छास माइनस एक हजार माइनस 37,500 कितना आ रहे हैं 183 जीपी बताईए क्या रहे हैं एक सो पच्छास बाइ 183 चलिए अब करते हैं यहां प्लस 1200 184 325 184 325 यहां के आएगा माइनस कर देते हैं माइनस 40,000 माइनस 1500 माइनस 375 कितना रहे हैं 144,450 144,450 यह आ गया तो यह हमारा last question था एक तरीके से और आपको clear भी हो गया होगा ब्रांच का अब तो कोई question doubt में रहता है तो doubt पूछ सकते हो कल most probably अगर मैंने lease start किया तो कली खतम कर दूँगा मैं lease start करके यह departmental कराना हुआ तो departmental कर लेंगे कल हम बताइए किसी बच्चे जितने बच्चे live हैं किसी को कोई doubt जितने बच्चे live हैं किसी को कोई doubt बताइए अंजली ओम समीर विशाल किसी को कोई doubt no clear तो कल की class जैसे कि मैंने बुला 11 बजे मैं regular ही class लुगा जैसे जैसे topic होगा उसके हिसाफ से आगे बढ़ता जाऊँगा और कल अगर lease start किया तो कल ही हम lease को खतम कर देंगे पूरा chapter जो कि exam में पूछा जाता है theoretical part है अब हमारे main chapter कौन-कौन से रह गया है एक departmental रह गया एक NPO रह गया है और depreciation में revaluation वाला topic एक मैं बता दूँगा छोटे-छोटे से topic है आपका 15 तारिक तक मेरा target है और definitely 15 तारिक तक मैं इस लिबस खतम कर दूँगा तो आपको practice करना है बाकी के किस तरीके से करते हो अभी test check नहीं हुआ आज test को check करेंगे offline वालों को भी नहीं हुआ तो आज check कर लेंगे फिर दुबारत जब check करके मैं दूँगा तभी मैं अगला test का announcement करूँगा चले ठीक है मिलते हैं हम next class के अंदर कॉआ खाका पॉआ वैस चेक करीए गा एक बार चेक ठीक है देखो आज हमने क्या क्या कर लिया एक पर फटा फट से देख लेते हैं हमने नंबर वन नंबर वन किया था हमने फाइनल अकाउंट है ना फिर हमने स्टार्ट किया था इन्वेंट्री फिर हमने स्टार्ट किया डेप्रीशेशन फिर हमने स्टार्ट किया ब्रांच और हमारा एक मेजर चेप्टर है एन पी ओ और उसके बाद हमारा कुछ जिसे हम थेयोरी का पार्ट बोले वो है थेयोरी का पार्ट बोले वो है थेयोरी का पार्ट बोले कुछ वो है हम वह कंप्लीट पूरा दिखाओ भी परने कुछ थेयोरी के पार्ट से हैं अब हमने न कुछ-कुछ पॉइंट्स छोड़ा हुआ था डेप्रीशेशन में एक रीवेल्यूएशन अकाउंट छोड़ा हुआ था और फाइनल में एक जीएस्टी के साथ जीएस्टी ओल्दो कॉंसेप्ट कर लिया लेकिन जीएस्टी के साथ कुछ्चन्स को ट्राई नहीं किया तो आज हम रीवेल्यूएशन को खतम कर लेंगे फिर किसी दिन ऐसे ही टाइम निकालके जीएस्टी रीव रीवेल्यूएशन कर लेंगे तो आज सबसे पहले हम देखेंगे रीवेल्यूएशन क्या होता है देखाई रेजिस्ट्र अब देखता हूं बैठों करने है जीएस्टी का ठीक है तो हमें पता होना चीए कि हम किस स्टेज पे हैं और लौ वाले बच्चों का थोड़ा से दिक्कत आ रहा था कि सर लौ का स्लेबस वैसे तो रेगुलर क्लास चल रहे हैं उसमें से एक पार्ट मैं कराऊंगा लौ का जो की है हमारा लौ पी वाला लिमिटेड लाइबलिटी पार्टनर्शिफ फर्म उसमें से भी कुशन पूछा जाएगा तो लौ का वो मैं करा दूँगा संडे मंडे जो भी सड्यूल मिलेगा वो हम कर लेंगे चलिए सर अब सबसे पहले समझते हैं सर ये ये कॉंसेप्ट है क्या और क्यों आया कैसे आया पूरी जानकारी इसके बारे में पहले लेंगे फिर हम इस पर बढ़ने वाले है सर हायर एंड परचेज किस चेप्टर में है हायर परचेज पहले हुआ करता था अब स्लेवर्स क जो भी कहलो होता क्या है नौर्मली पहले एस 9 वा करता था धियान से शमझیا Pier पहले एस 6 वा करता था तो एस 6 के अंदर पहले सिर्फ बोला जाता था आपको डेपरीशेशन लगाना है और अगर आपने method को change कर दिया तो change को आपको starting से लेना है retrospective effect के साथ लेना है अगर आपने method change कर दिया तो retrospective effect से लेना है दूसरा number two आप कभी भी assets का revaluation नहीं कर सकते यानि अगर आपने assets को 5 लाग का खरीदा है ना तो यह आपकी मजबूरी है कि हमेशा इस assets का cost 5 लाग बताना पड़ेगा और इसी के according depreciation चार्ज करना पड़ेगा जिसको हम historical cost भी कहते थे आपके exam में पूछा जाएगा what do you mean by the historical cost तो historical cost या फिर cost recognition भी है cost recognition या cost principle के नाम से है तो historical cost historical cost का क्या था limitation के भीया आज building 10 लाग का खरीद है अबने तो कल भी आप बताओगे 10 balance sheet में हमेशा कितने का दिखेगा 10 10 10 जबकि law कहता है भाया तुम्हारा building 10 का है और balance sheet तो आपके business का फूरा picture show करता है तो आपका building का value तो 10 नहीं है अभी 20 लाग है तो आप इसमें 20 लाग रुफे दिखा ही है जो जर्नली है क्योंकि आज जो investor इसमें invest करेगा पैसा वो तो देखेगा building अगर आप 10 लिखोगे तो वो सोचेगा कि भाया building यहां पे तो 10 का ही है लेकिन आप 20 का दिखाओगे building तो कही investor थोड़ा बहुत और good fail करेगा तो उसमें फिर amendment आया गया इस AS को delete करके AS 10 लेके आया गया और इसके अंदर assets को revaluation करने का भी provision रखा गया बोला गया कि अब आप assets के उपर depreciation जो है वो जैसे लगाते थे वही लगाएंगे लेकिन change method में जो पुराने impact लेते थे वो भी खतम कर दिया और assets को revaluation करेंगे अब revaluation में दो बाते हो सकती है या तो आप assets को ज़्यादा बढ़ा के दिखाओगे market value पे या फिर आप कम दिखाओगे तो अगर कम हो जायता है हमारा तो ऐसे situation में हम क्या करते है profit and loss ते इसको compensate कर देते हैं लेकिन जब ज़्यादा हो जाता है तो माने लीजिए आपका जो P&L है ना और P&L से जो हमारा profit निकलता है ना ये profit हमारा किसका होता है सर बिजनस का profit होता है ये profit किसका होता है हमारा business का profit होता है ठीक है अब जो business का profit है लेकिन जो assets को आप बेच के खरीद के यह जो पैसा होता है वो capital reserve होता है और एक ऐसा होता है कि assets के valuation करके जो होता है वो re-valuation का profit होता है तो यह तीनों एक जगह नहीं रहते जितना assets बेच बेच के पैसा profit कमाओगे कहाँ चला जाता है capital reserve में जितने आप समान को बेच बेच के profit कमाओगे जो daily ordinary transaction है वो चला जाता है P&L में अगर किसी assets को valuation करके profit कमाओगे तो वो कहाँ चला जाएगा हमारा re-valuation account के अंदर सर यह तीनों को ना balance sheet के liability side ही दिखाया जाता है लेकिन अलग-अलग दिखाया जाता है P&L अलग दिखाया जाता है re-valuation reserve अलग दिखाया जाता है capital reserve अलग दिखाया जाता हम तीनों को merge नहीं कर सकते तो इसलिए जब assets का re-valuation होने लगा तो इसके अंदर बोला गया के भाईया जब assets का re-valuation करोगे तो एक तो re-valuation पे impact आएगा तो उस re-valuation account को आपको बना के दिखाना होगा यहां पे machinery में क्या impact आएगा वो भी दिखाना होगा तो अब एक example देखिए example देखिए for example मेरा एक assets एक लाख रुपे का है और SLM depreciation लगा रहे हैं 10% के हिसाफ से इसका मतलब depreciation 10,000 लगा बचा कितने का 90,000 अब मेरा मन करता है फिर से एक साल का depreciation लगा देते हैं 10,000 का बचा कितने का 80,000 का अब मेरा मन करता है कि इस assets की valuation change कर दी जाए इस assets को कर दिया जाए कितना 90,000 कर दिया जाए इस assets को कितना कर दिया जाए 90 तो now depreciation जो charge होगा वो तो इसके उपर होना चालू हो जाएगा ठीक है ना यानि जो पहले आपका 10,000 depreciation लग रहा था ठीक है वो 10,000 तो ही है अब valuation की वजह से आपका 10,000 रुपए के assets में increment हो गया अब इस 10,000 के उपर आपको 1000 रुपए का extra depreciation चार्ज करना पड़ेगा क्योंकि पहले 10,10,10 SLM के इसाफ से चल रहते है कोई बात नहीं अब जैसे इसका revaluation हुआ revaluation की वजह से आपके assets का value कितना अप हो गया 10,000 और उस 10,000 पे 10% कितना हो गया हमारा 1000 तो अब जो हमारा P&L के अंदर depreciation जाएगा ना वो तो 10 ही रहेगा लेकिन जो extra 1000 रुपए का depreciation है that is not so P&L ये चला जाएगा कहां पे revaluation account में तरह इस बात को समझेए यानि जो valuation अप होने की वजह से जो depreciation extra लग रहा है तो जितना depreciation हमारा normal है वो तो कहां जाएगा हमारा P&L में जो extra depreciation लग रहा है वो P&L में नहीं जाएगा उस depreciation को उठा के कहां ले जाएगे हम revaluation के अंदर लेके जाएगे पहला major changes यानि जो हम यहाँ पे लिखते थे ना machinery account में machinery account में लिखते थे by depreciation तो ये depreciation तो जाता है भाईया P&L में उसके बाद जो extra लगेगा यहाँ पे revaluation के नाम से लिखेंगे अभी हम पूरा process एक question आपके सामने है दो है एक मैं कर दूँगा एक आप ट्राई कर लेंगे आपका concept हो जाएगा एक बच्चे का ये भी query आया था कि सर हमारे internal उनके internal college में भी यही question पूछा गया था तो एक तो यह impact आ जाता है दूसरा जब हमारा assets revaluation होगा तो या तो फाइदा होगा या तो नुकसान होगा तो अगर नुकसान हुआ तो अगर फाइदा हुआ तो आ जाएगा two revaluation मान लेते हैं कि आपका assets का पहले क्या था सर पहले cd था 80,000 रुपए तो यह bdb कितना बना 80 बना था हमारा तो extra जो valuation में आपने 10,000 increase किया तो revaluation के नाम से अलग से दिखाओगे कि आपका asset का value क्या हो चुका है बढ़ चुका है तो दो ही major impact है एक जब revaluation से extra होगा तो अलग से show करना होगा और उसके ऊपर depreciation जो लगेगा उसको भी हमें क्या करना होगा सर अलग से उस depreciation में merge करके अलग से show करना होगा मर्ज पूरा नहीं करना अलग से दिखाना होगा तो हमारे इस सवाल को एक बार देखते हैं और working note समझ में आ जाए तो account भी बहुत easily समझ में आ जाएगा इस question को देखते हैं working note समझ में आ जाएगा तो account भी easily समझ में आ जाएगा चलिए मैं एक पहले machinery account बना लेता हूँ एक machinery account जैसे कि बनाते थे यह तो बन नहीं है यह बन गया हमारा machinery account सर कौन कौन सा account demanding में है इसमें कौन कौन सा account कह रहा है examiner बनाने को देख लेते हैं कुश्चन में कहता है कि आपका रिची लिमिटेड सरी रची लिमिटेड बॉट आम machinery पचास अजार का एक machinery खरीदा एक अप्रेल 2016 में खरीदा वन मोर मसीनरी खरीद लिया इसने फॉस्ट अक्टूबर 2016 सेम येर में ही और उसकी कीमत रखी गई 40 अजार दा रेट अफ डेप्रेशेशन 10% पर एनम और रेट अफ डेप्रेशेशन 10% पर एनम था SLM बेसिस से एक अप्रेल 2018 में यानि दो साल के बाद दा मेनेजमेंट डिसाइड मेनेजमेंट बोलता है कि भाईया हम ऐसा करने वाले हैं उसने बोला कि दो साल बाद के हम मसीनरी को रिवेल्यूट करेंगे जो दो साल डेप्रिसेशन माइनस करने के बाद जो वेल्यू बचा होगा उसके उपर कितना अप कर देंगे हम 20% अप कर देंगे वेल्यू सेकिंड مसीनरी को हम Less Than कर देंगे यानि सेकिंड मसीनरी की वेल्यू में हम कमी करेंगे तो पहले machinery को बढ़ाना है दूसरे साल में और second machine को घटाना है October 2019 ठीक थोड़े दिनों के बाद यानि April के बाद हमारा March एक पूरा साल गया उसके last year में जाके the first machinery become absolute absolute का मतलब खराब हो गया इसे sold ही करना पड़ेगा और हमने उसको sold कर दिया और incurring आपका 7000 रुपीस loss में in excess of depreciation arising on the revaluation should be charge revaluation reserve account कहता है जो भी excess depreciation लगेगा क्योंकि revaluation किया है तो ज़्यादा लगेगा तो जब ज़्यादा लगेगा जो आपने बढ़ाया है value को तो आपको अगलग से charge करना होगा आगे कहता है एस पर एस टेन एस टेन के according एस टेन के according आगे कहता है एक मिन्ट एक मिन्ट रूको परिंट्स आप क्वराया जोगे देन एस टेना है औरके ल मिन्सेचते लेंक वी तो है किर नहर देदाए्ट है कि मिन्स टेन के ऐस टेस You झाल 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 यह तो कुश्चन में क्या कह रहे हैं? कुश्चन में कहता हैं, 10. Show the machinery account और machinery account के साथ depreciation account भी बनाना है आज से पहले हमने सवाल में depreciation account नहीं बनाया इसके बाद revaluation reserve account भी बनाना है ये भी नहीं बनाया तो हमारे लिए दो नहीं चीज़े हैं एक depreciation account न्यू है और एक revaluation reserve न्यू है इसके बाद कहता है कि आपको 31 मार्ज से 20 तक का काम करना है ठीक है पहले हम working note देख लेते हैं ये दोनों account यहाँ बनाना possible नहीं है हम एक next page पे ले लेंगे ठीक है हम next page पे ले लेंगे अब देखते हैं यहाँ पे यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले machinery one machinery one 14 2016 14 2016 को machinery खरीदा कितने रुपे का खरीदा सर 50,000 कितने का खरीदा 50,000 इसमें से minus क्या कर देंगे हम पहले depreciation depreciation का rate यहाँ पे सवाल में दे रख था 10% SLM तो 10% SLM के हिसाब से लग गया 5000 हम दोनों pattern पे depreciation निकाल लेंगे बचा कितना 45,000 डेट है हमारा 14 2017 अभी depreciation का decision नहीं लिया गया इसके बाद 31,3,2,018 फिर से डेप लगेगा क्योंकि SLM है तो अगेन लग जाएगा इस पे 5000 तो बचा हमारा कितना 40,000 अब management decide करता है कि revaluation कर दिया जाए और revaluation में क्या decision लिया गया है इसके value को क्या कर दिया जाए बढ़ा दिया जाए तो revaluation में बढ़ा दिया जाए तो plus आपका profit profit को हम क्या करेंगे अब कर देंगे तो मैं न एक साथ के साथ और अच्छे से समझ में आ जाए इसी assets पे बढ़ाने के बाद का भी मैं depreciation लेके चलूँगा तो हमारा assets का value है यह समझाने के लिए extra आपको exam में नहीं करना तो 50,000 depreciation 5,000 5,000 के बाद आगे 45,000 45,000 के बाद फिर से 5,000 और यह आ गया हमारा 40,000 40,000 पे हमें value बढ़ाना है 40,000 पे value बढ़ा के दिखाना है 40,000 पे value बढ़ाना है plus 40,000 पे कितने बढ़ाना है 20% तो यहां नज़र आया है के हमारा 8,000 से value बढ़ गया that is आपका हो गया 48,000 कितना हो गया आपका है 48,000 चलिए अब आते हैं हम आगे अब दूसरी मसीन का भी देख लेते हैं मसीनरी 2 का यहीं पे कर लेते हैं M2 का क्योंकि अब ना इसके बाद यहां पर situation चलेगा और यहां पर भी देखेंगे हम मसीनरी 2 मसीनरी 2 मसीनरी 2 कितने का खरीदा सर मसीनरी 2 जो खरीदा था जगह मुझे थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो हम इसको लेके चलते हैं इधा मसीनरी 2 मसीनरी 2 2 का, इधर देख लेते हैं सेम हमारा जो डेट पे खरीदा गया है, डेट क्या है हमारा 1 अक्टूबर 1 अक्टूबर 1 अक्टूबर 1, 10 2,000 2,000 16 कितने का खरीदा गया? 40 का खरीदा गया अब क्योंकि 6 महने का डेप लगेगा तो माइनस डेप कर देंगे तो 2,000 पहला डेप लगा दिया बचा कितना हमारा? 38 38 अब इसके बाद पूरे साल का डेप लगेगा SLM है तो कितना लगने वाला है इस तर? 4,000 तो कितना बचा हमारा? 34 Now decided इसकी value को down करो और management decide कर रहा है इसकी value को क्या कर दो? Less कर दो तो हम यहीं पह करेंगे थोड़ा मैं small size कर देता हूँ यानि सर यह कितने का था? 40 का 2000 डेप लगा और बचा कितने का? 38 मैं लंबे process से जरूर कर रहा हूँ लेकिन समझ में आ जाएगा आपको कि मैं करना क्या चा रहा हूँ 34,000 इसकी value को अगर हम down कर दे तो कितने से down होगा? 34,000 ultimately देखा जाए तो यह जो बच जाएगा कितना बचेगा 34,000 माइनस करने के बाद हमारा 30,600 value ठीक है न? यानि सर हमारे assets के revaluation से एक impact generate हुआ net impact की बात करें न? तो बढ़ा हमारा 18,000 8,000 और घटा हमारा कितने? 34,000 ultimately देखा जाए तो यहाँ पे हमारा 36,000 रुपे 36,000 यह आएगा न? नहीं, 36,000 नहीं आएगा 46,000 ultimately देखा जाए तो 46,000 ultimately देखा जाए तो 46,000 रुपे जो है 46,000 रुपे वो value है जिसके अंदर आपका extra depreciation charge करना पड़ेगा extra यानि जब हम ये assets account बनाएंगे तो इसके अंदर हमें एक revaluation की entry put करनी होगी और वो कितनी करनी होगी हमें 46,000 रुपे तो पहले starting से देख लेते हैं normal depreciation सर ये depreciation करो machinery account है ये क्या है हमारा? machinery account है machinery account है यहाँ पर क्या आएगा? two machinery account two bank two bank date क्या था सर? 14, 16 कितने का खरीदा? 50,000 कितने का खरीदा? 50,000 इसके बाद two bank two bank कितने का है सर? ये कितने का है? 40 यानि सर 10 31 नहीं एक दस एक दस को एक दस सोला में और ये 40 का तो यहाँ पर तो decision हुआ ही नहीं decision कब हुआ? 18 में तो 18 के हिसाब से लेना है जब decision हुआ चलिए फटा-फट पहले साल का depreciation लगा के balance CD निकालते हैं तो पहले साइड लगेगा by depreciation number one और by depreciation number two ये आ गया हमारा 31, 12 ये आप चेक कर लिजेगा 31, 3 यानि 2017 ही हो गई है तो इस पे लग गया 5000 और इस पे लग गया 2000 क्योंकि पहले साल तो 6 महिने तक लगा है तो by balance by balance CD तो ये आ गया हमारा 50 और 40 90,000 और ये आ गया 90,000 90 में से 7 गए तो कितने बचे? 2017 2 balance 2 balance BD 2 balance मैंने इसको आगे तक अभी लेके जाना है जो बिका बगर है वो बाद में देखते हैं अभी हम 2 balance BD कितने रुपे का आएगा हमारा? 83 और सर इस समय भी revolution नहीं लगा तो इस समय भी by depreciation normal चलेगा और by depreciation normal कितना आजाएगा हमारा? एक पे लगेगा 5000 और by depreciation दूसरे पे पूरे साल का लग जाएगा that is 4000 और अब यहां पे देखा जाए तो यहां पे यह भी date आएगा 31 अब निकालते हैं क्या बनता है valuation निकालते हैं क्या बनता है यह आगया हमारा 83 और यहां भी आएगा 83 इसको थोड़ा सा अजिस्ट करते हैं हाँ मिटा लेता है हाँ मिटा लेता है अब आएगा हमारा बाय बैलेंस बाय बैलेंस सीडी अब अगर हम माइनस कर दें 83 में से 9000 तो कितने बच्चे हमारे 83 में से 10 गएंगे तो 74 नाव यह आजाएगा हमारा 14 2018 टू बैलेंस टू बैलेंस बीडी कितना 74 अब 74 के अंदर हम क्या करेंगे 74 के अंदर अब यहां पे रिवेलिवेशन का इंपेक्ट आ जाएगा तो रिवेलिवेशन कब करा एक अपरेल को तो यहां पे रिवेलिवेशन का इंपेक्ट डालेंगे रिवेलिवेशन समझना जो चीज़ अलग हो रहा है तो कितने का इंपेक्ट आएगा हमारा 4600 अब जो डेप लगेगा ना वो डेप पता है कितना लगेगा by depreciation मैं थोड़ा add करके दिखाऊंगा तो depreciation सर नॉर्मली हमारा तो लगना था 9000 है ना नॉर्मली 9 लगता कैसे 5 1 पे और 4 1 पे समझो आप नॉर्मली कितना लगता हमारा 5 1 पे और 4 1 पे लेकिन ये जो extra है इसका भी तो डेप अब जोड़ना पड़ेगा हमारा revolution के तो कितना और जोड़ देंगे इसमें कितना और जोड़ देंगे 460 तो revolution में कितना अब जो डेप लगेगा टोटल कितना लगेगा आपका 9460 पहले ये देखिए revolution से क्या impact आया अभी बेचना खरीदना तो बाद में है depreciation account बड़ा असान है और revolution भी बड़ा असान है अगर ये समझ में आ गया तो आपको सारी चीज़े समझ में आ जाएगी देखिए पहले यहां तक देखिए किसी को दिक्कत चार सो साथ इस वाला जो हमारा assets अप हुआ है अब जो assets बढ़ा है उसके उपर भी तो debt charge करोगे अब देखो यहां पर समझते हैं पहले हमारा assets कितने assets हैं हमारे पास एक तो इसके उपर debt लगेगा इसके उपर debt लगेगा सर कितना लगेगा 5000 रुपे तो पुराना लगी रा यहां पर पहले से कितना लग रहा हा था depreciation 4000 और यहां पर नुकसान हूए तो माइनस हो जाएगा लुद फिर वाले बेप देखो गेगे ना तो आपको नजर कितना आएगा अगर टोटल मैं ले लेता हूं तो टोटल के case में इन दोनों के जोड़ोगे तो क्या आएगा 9467 र आप कैसे भी करके समझ लेजिए कोई दिक्कत नहीं है क्लियर है यानि मैं सिर्फ क्या कहना चाहरा हूं कि जो हमारा पुराना डेप्रीशेशन चल रहा था वो तो रहेगा ही रहेगा जो एक्स्ट्रा पार्ट इंप्रूव हुआ है उसका डेप निकालके इधर डाल देना है लेकिन ये क्लियर होना चाहिए कि 9000 तो पुराने वाला चल रहा है रीवेलिवेशन की वज़े से कितना अप हुआ है ठीक है यानि जो अप कमी येर होगा अगर हम डेप्रीशेशन लगाएंगे तो कितना लगाएंगे इस वाले पे इस वाले पे लगेगा 3600 और इस वाले पे लगेगा 5800 लेकिन अगर बीच में भिग गया तो सिर्फ उसके उपर कितना लगने वाला है 3600 पहले यहां तक है कोई दिक्रत नहीं चलो अब आजाते हैं अब आजाते हैं हम अगले साल की तरफ ठीक है अगले साल डेप्रीशेशन लगाए जाएंग यह जो एक्स्ट्रा वर्क यह न है इसको मैं थोड़ा इदर से हटा देता हूं क्योंकि मुझे अगले साल का इसमें हिसाब किताब बनाना है इसको थोड़ा सा extra work, को मैं इधर ले जा रहा हूँ, ठीक है, अब ये क्या कहता है, इस assets को sir बेच दिया गया, कब बेच दिया गया, first October 2019, 2019 में बेच दिया, first October 2019, ठीक 6 महीने इस्तमाल किया, 6 महीने ही होगे न, October September, हाँ, 6 महीने इस्तमाल करके बेच दिया, तो 6 महीने इस्तमाल किया, तो पहले 6 महीने का sir डेप लगाओ, तो 6 महीने का यहाँ डेप माइनस करेंगे, तो दो तरीके का, या तो इसी के उपर sir 6 महीने का निकाल दो, बढ़े हुए value के उपर भी 6 महीने का डेप लगाओगे, तो और डेप लग जाएगा extra, बढ़ा हुआ value कितना था, 8000, तो 8000 पे 6 महीने का बनेगा 400, क्योंकि यह SLM है, तो इसका value जो निकल के आएगा, वो क्या निकल के आएगा sir? इसका value जो निकल के आएगा, वो निकल के आएगा, 25-400, 37,100, और minus में, अब बेचा इसको कितने का? बोला भाईया मैंने इसको बेच दिया 7000 के नुकसान पे, तो 7,000 के नुकसान पे मतलब 30,100 का बेचा होगा आपने तो 7,000 का आपका आगया नुकसान यही कहान यह आपे देख लेजिए और दूसरे वाला जो पार्ट है इसके उपर depreciation एक पुराना old वाला जो चल रहा है वो लगेगा कितना? 4,000 और नए वाले की वज़े से हमारा loss जो हुआ है उसका माइनस कर देंगे 340, that is आप इन दोनों का total करेंगे तो आपका यही आने वाला है, ठीक है? तो अब last वाले साल में क्या करा जाए? इस साल को तो close कर दिया जाए? इस साल को तो close कर दिया जाए? तो कितना आएगा? 7 और 4,11 तो 81,000 नहीं 7 4 और 4,8 78,600 है ना? 78,600 बाए साइड में क्या आएगा? बाए साइड में, बैलेंस बैलेंस सीडी 78,600 बाए साइड में बैलेंस सीडी 78,600 माइनस में, 94,60 तो आ गया 69, 69, 140, तो यहां पर आ जाएगा 2 balance BD, 2 balance BD, कितना आ जाएगा 69, 140, अब 69, 140 जब आ गया, अब माइनस करेंगे इधर क्या depreciation, सर जो assets विक गया, उसका depreciation कितना है, सर ये है, कितने है, 2900, लेकिन ये बाद ध्यान दखिएगा, कि 400 कौन से वाला है, जो revalu is, ठीक है, चलिए इसके बाद buy side में bank से ही बेच दें इसको, कितने का बेचेंगे हम, 30,100, और buy side में P&L से loss हो गया, कितने का loss, 7,000, और buy side में फिर से हम depreciation चार्ज करेंगे, कितना चार्ज कर लेंगे, 36, 7, देख लिजी अब आप, देख लिजी आप, बैलेंस चेक भी कर लिजीएगा, 6, 9, 1, 4, 0, 6, 9, 1, 4, 0, buy balance, balance CD, सर इन सभी का data अलग अलग है, ये एक दस है, ये एक दस है, और ये भी एक दस है, और ये 31, 3 है, ठीक है न, तो माइनस, 39, माइनस, 30, 100, माइनस, 7,000, माइनस, 36, 40, चेक करिए, 25, 480 आ रहा है, क्या रहा है, 23, 280, क्या 32, 300 का, अच्छा, हाँ, एक मिनट, हमने जो assets, add हुए है, वो लिखना भूल गया, एक मिनट रुख जाईए, मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा रह गया है, यहां पर, आप इधर मत देखिएगा, ठीक है, इस वाले को देखिए, यह revolution add करके है, ठीक है, यहां पर depreciation कितना माइनस होना है, सर, सर, depreciation माइनस होना है, टूटल 39,00, यह तो agree कर रहे है, ठीक है, तो अब 48,000, 48,000, माइनस 39,00, तो बचा कितना 45,100, यह ज्यादा आ गया है, यह तो, 47, साथ, हाँ, माइनस 7,000, 38,100, यहां पर depreciation, यहां पर करा है मैंने, अठारा में बेचा है, उननिस में बेचा है, यह आगया हमारा अठारा, एक मिनट रुके, एक साल मिस हो गया, यहां तो सही चल रहे एकदम, अच्छा, इसमें ना, एक साल का depreciation जो लगेगा, 5,800, हाँ, यह माइनस करना भूल गया, तो 48,000, माइनस 5,800, तो 42,200, अब 42,200 पे कितना माइनस कर दे और, पच्छिस सो, 42,200, माइनस पच्छिस सो, तो 49,700, पच्छिस चार उनात्यस, ओके, 39,000, ठीक है, तो 42,200, माइनस 39,000, और यह आगे हमारा 49,300, अब बेचा कितना, 7,000 के नुकसान पे, तो माइनस 7,000, 32,300, तो यहाँ पे बस थोड़ा चेंजिस हो गया, यह क्या जाएगा, बाकि सब ठीक है, 32,300, और 32,300 की वजह से यह आंसर भी चेंज होगा, कितना, 69, 140, माइनस 39, माइनस 32,300, माइनस 7,000, 26, माइनस 36, 360, 23,280, चेक कर यह, 23,280, यह अकाउंट हमारा प्रपेर हो गया, एक डप्रीशेशन बनाने, एक रिवेलिउशन, वो तो छोटा सा अकाउंट है, अभी फटा-फट से कर लिए, पहले यह कैलकूलेशन, देखो, मैंने थोड़े डिटेल किया है, हो सकता है, बच्चों को कन्फ्यूजन हो जाए, मैं यह दोनों साथ के साथ इसलिए लेके चला, कम्पेरिजन, आपको एक ही बनाना है यह, ठीक है न, यह एक ही बनाना है आपको, यहाँ पर क्या मैं समझाने की कोशिस कर रहा हूँ, कि value up होने की बाद यह depreciation, और यह without value up होने के बाद, तो मैं इसको एक काम करता हूँ न, इस वाले पार्ट को काड़ देता हूँ, यह किसी काम कहीं नहीं, confusion रखेगा, ठीक है, यहाँ पर बस मैंने यह करा, कि हमारा जो पुराने का डैप और नए वाले का डैप आ गया, correct, और यहाँ पर उसको add करने के बाद है, हलाकि देखा जाए तो आपको बस यही calculation लेके चलना चाहिए, यह वाले की जुरत नहीं है, सिर्फ मैंने compare करने के लिए कराया, और यहाँ पर भी सिर्फ यही calculation लेके चलना चाहिए, इस वाले की जुरत नहीं है, ठीक है, अब चले, अब कहाँ पर जाएंगे depreciation के बाद, revolution reserve account, अब revolution reserve account देखा जाएना है, तो कहाँ कहाँ है, सर एक तो revolution reserve यह वाला है, तो बस ट्रांसफरी तो करना है, एक revolution यहाँ पर है, और एक यहाँ पर भी revolution है, सर यहाँ पर revolution एक इसके अंदर जुड़ा हुआ है, revolution का, कितने रुपे, 400, और सर एक इसके अंदर भी revolution का माइनस कर रखने हैं इतने रुपए तीन सो साट हो गया है सर अठावन सो वाली एंट्री नहीं आएगी 58 वाली एंट्री अल्रेडी डन कर चुके हैं ये देखो अगर इन दोनों को आप एडलेस करोगे तो 5800 हम पहले ही दिखा चुके हैं ये 58 पहले ही दिखा चुके हैं कैसे 58 पहले दिखाया ये होगे न 58 और 34 जब इन दोनों को आप सेपरेट करोगे तो आपका यही आएगा 34 तो नहीं हाँ जब इन दोनों को 34 नहीं 36 60 को तो यही आएगा क्लियर चलिए अब इसके अंदर एक और कुछ सेना आप ट्राइ करिएगा नहीं तो वह भी मैं कर दूँगा अब हमें बनाना है सर डेप्रीशेशन अकाउंट पहले हम डेप्रीशेशन अकाउंट बना लेते हैं सिंपल सी बात है डेप्रीशेशन अकाउंट और फिर मैं एक वार पूरा रिकॉल कर दूँगा कि क्या कैसे करा है हमने मसीनरी अकाउंट और सॉरी डेप्रीशेशन अकाउंट डेप्रीशेशन अकाउंट में सबसे पहले आप अकाउंट पे आ जाईए हमें इसी अकाउंट से तो डेप्रीशेशन उठाके वहां करना है तो बाई में डेप्रीशेशन है यह ठीक है तो बाई का डेप्रीशेशन अगर जनल एंट्री मैं आपसे करवा हूं तो जनल एंट्री क्या बनेगा यहां पर डेप्रीशेशन टू मसीनरी ठीक है अब डेप्रीशेशन में जाके क्या लिख देंगे हम बाय मसीनरी और मैं टोटल लिख रहा हूं यहां पर टोटल डैप लिख रहा हूं इन दोनों को जोड के पांच और दो साथ आप अलग अलग भी लिख सकते हैं ठीक है और हमें कुछ नहीं करना यह डेप्रिशेशन नॉर्मल डेप्रिशेशन है ना यह डेप अच्छा थू में आएगा हमारा एक मिनटे हैं डेप्रिशेशन में जाके टू मसीनरी हां फिक है खतना अब दूसरे साल की कहानी स्टार्ट हो घी दूसरे साल में भी हमारा और दूसरे साल कितना आ रहा था नौह हजार और फिर यहां कि आ जाएगा बाय पीएंडल कि ठीक है कितना है एकत्यस तीन कितने दे रखें एकत्यस तीन फिर से दूसरा साल भी क्या हो गया सर खतम हो गया 9000 और 9000 तार अब कि साल काहाणी अलग हो जाएगी तीसरे साल में हमने दू मसींडियी मसीम्री मसींडियी डिप्रिूशेशिन लगा हैノह jetzt लेकिन Revaluation जो हमारा मैं टोटल मसींदी का डैप लगा देता हूं चलो मैं डैप लगा देता हूं तीसरे साल की कहानी में depreciation देख लेते हैं कितना है तीसरे साल की कहानी में depreciation है 9460 रुपए तो मैं यहां पर लिख रहा हूँ 9460 रुपए जिसमें से P&L के हिस्से में जाएगा सिर्फ 9000 और बाकी चला जाएगा रिवेलिवेशन रिजर्व में कितना 460 यह भी 30 मैंने क्या बताया था स्टार्टिंग में कि हर किसी का P&L में नहीं जा सकता तो इसलिए यह वाला पार्ट तो रिवेलिवेशन में जाएगा तो इसलिए मैंने कहां भीजा इसको रिवेलिवेशन में ठीक है चलिए सर यह साल खतम हो गया कि खतम हो जाएगा हमारा यह भी है ठर्णवेसो साथ लास्साल रह गया दोई अर्णवेसो साथ कर मि चलिए था कि इस्साइड में कुछ तो आएगा निंढ़ी टू साइडिए topics ए gamma प्रके लिए कि ये डैप और एक ये डैप यानि 2900 और 3600 तारीक अलग-अलग है तो हम अलग-अलग लिखेंगे तो सबसे पहले कब आएगा सर ये सबसे पहले आएगा एक कितना था हमारा 2900 लेकिन ये 2900 की कहानी है 2500 रुपए नॉर्मल वाले का जो की पी इंडल में चला जाएगा और किसका 400 रुपए हमारा एक्स्ट्रा जो की कहां चला जाएगा रिवेलिवेशन में अब 3110 को हम क्या करेंगे टू मसीन्ट्री तू मसीन्ट्री तू मसीन्ट्री में देखा जए तो क्या जाएगा संर यहां पर देखा जाए तो कहानी विलकुल अलग है नॉर्मल वाले कहानी कितना था 6000 और इसमें से माइनस कर दिया हमने कितना संर 400 रुपए तो ये 400 ही माइनस होगा न 340 340 क्योंकि उसका extra है तो हमारा 340 आएगा ठीक है 340 तो इस तरीके से कितना आया यह कितना आया बताओ 3660 अब देखा जाए तो buy side में profit and loss में तो हमारा depth depth चला जाएगा तो profit and loss में मुद्दे की बात देखें तो एक तो यह जाएगा एक यह जाएगा यानि कितना चला जाएगा 3500 समझ में आया और हम revolution में कितना यह तो minus हो रहा है यह plus हो रहा है तो revolution में कितना भीजेंगे इस साल हम तो दोनों का difference लोगे तो सिर्फ कितना रुपे 60 रुपे तो यह कितना हो गया 6560 और यह भी कितना हो गया 6560 सर यह जाएगा एक दस को और यह चला जाएगा 31 को देखें बताइए समझ में बन गया यह भी simple depreciation अब बोला क्या बनाओ revolution तो यहीं से revolution बन सकता है यहाँ भी revolution है और यहाँ भी revolution है और एक revolution पीछे था ठीक है तो revolution बनेगा एक हलाकि एक बच्चे के internal में पता नहीं उसने सही किया गलत किया क्योंकि हमने कर नहीं रखा था लेकिन regular college के internal में सवाल यह पूछे जा रहे है depreciation में से यही सवाल पूछे जा रहे है चलिए revolution अब चलिए पीछे अकाउंट से उठाएंगे हम ठीक है revolution यहाँ पर है तो entry क्या बनेगा machinery to revolution entry क्या बनेगा machinery account debit to revolution तो आपका अगर entry बनता है machinery to revolution तो revolution में जाके क्या लिख दोगे आप buy machinery तो revolution में आ गए और यहाँ लिखा हमने buy machinery कितने रुपे बन रहे थे हमारे च्छालिश सो पहले यह समझ में आया clear है अब यहां से revolution उठाएंगे यहां पर revolution buy में है तो entry क्या बनेगा हमारा री-vealuciones to depreciation, ठीक है? री-vealuation to depreciation तो refund writion account में जाके क्या लिखेंगे क्या लिखेंगे ? C हो लिखेंगे तो to depreciation कितना लिखेंगे Japan HSU जो पार्ट हमारा है 460 होपने आा- A Cав Alice टू बैलेंस सी डी बताओ माइनस करके एक तालिस सो चालेस बाइ बैलेंस बाइ बैलेंस बी डी एक तालिस सो चालेस अब अगें दूसरे साल में फिर रिवल्यूशन साथ का है तो क्या लिख दूँ टू डप्रिशेशन कितने का साथ का अब अकाउंट आप मैच कर लिजे बराबर ये लॉजिकल ही चल रहे है ऐसा नहीं कि वहां का उठा के वहां रख दिया वहां का उठा के वहां रख दिया और टू आ जाएगा हमारा बैलेंस सी डी चेक करिए ठीक है तो आपको सबसे मेन अगर इस पूरे सवाल को हम ध्यान से देखें और समझें तो मेजरली एक बार क्विकली मैं बता देता हूँ सबसे पहले हमने क्या देखा था यहां से देखा है सबसे पहले जब कभी भी एसिट्स का रिवेलिवेशन होगा घट जाए उस रिवेलिवेशन के एमपेक्ट को हम ले जाएंगे अलग से रिवेलिवेशन रिजर्व अकाउट में लेकिन कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमारा रिवेलिवेशन रिजर्व नेगटिब पहुँच चैंग तो नेगटिब नहीं जाने देते हैं revolution reserve account ठीक है ना तो सेम ऐसे तो यस वाले सवाल में हमारा एक का तो कम हो रहा था एक का जादा हो रहा था तो ultimately net effect क्या हो रहा था हमारा जादा ही आ रहा था तो हम सुरू से normal depreciation चार्ज करेंगे सुरू से बिलकुल normal depreciation जिस साल revolution लगेगा उस साल जैसे हम assets को खरीदते हैं ना तो खरीदने के बजाए उस revolution का नाम से entry मार देंगे अब जो डैप लगेगा revolution portion पे अलग लगा के चलना और पुराना अलग दोनों को जोड़ देना तो 460 revolution portion का हो गया और इसका वाला का 9000 है क्यों यह SLM है ना तो SLM starting से लग रहा है तो भी का तो दो depreciation है एक normal वाला एक revolution वाला अब assets को जब हम बेचने गए तो हमें ध्यान रखना है कि जो revolutions assets की value में increment है उसको add करके फिर minus debt करके फिर आपको profit and loss निकालना है जो कि मैंने यहां पे किया है हमारा asset का value यह बन रहा था normally पहले साल का debt change कर गए तो पहले मैंने debt minus करा उसके हिसाब से निकाला loss को और सवाल में कहता था कि loss है सर सवाल में कहता था loss पर बेचा है तो 49,300 रुपए का समान है और मैंने बोला इसको 7,000 के नुकसान पर बेच दिया तो बीच का difference क्या होगा हमारा sale आ जाएगा कि कितने का बेचा है इस sale को इधर दिखाया है इधर हमारा final answer निकल गया 23280 तू भी continue अगले साल जो हमारा depreciation लगेगा बरकि पूछा नहीं गया अगर लगाना हुआ तो कैसे लगाएंगे हमारे पास एक ही machinery है जिसका value निकलके CD आ जाएगा और उसके उपर सिर्फ और सिर्फ depreciation कित इसने का और यह P&L से चला गया और यह P&L कौन सा है जो कि हम normally सीखते आये हैं तो हर साल का डेप निकाला लेकिन जिस साल revaluation है तो depreciation तो total इतना लगा लेकिन यह वाला हिस्ता पहुंच जाएगा P&L में और यह वाला हिस्ता पहुंच जाएगा कहां पे revaluation में सेम अगले साल depreciation तो हमारा यह यह लगा लेकिन इसमें से P&L में स्रिफ इतना हिस्ता जाएगा बाकि revaluation में इतना जाएगा revaluation account क्या करा हमने पीछे machinery account में से कुछ entry को extract किया जो कि revaluation ता था और depreciation में से extract करा जो कि हमारा यहां आ गया तो यह पूरा का पूरा chapter था साथ वाला एक पार और बता दो साथ वाले का मतलब क्या है कि 400 रुपे तो हमारा बढ़ गया था और 340 हमारा घट गया depreciation तो ultimately depreciation revaluation वाला part साथ ही बचाना 400 बढ़ गया 360 घट गया तो हमारा चार सो कहना 60 तो बचेगा difference हमारा ठीक है clear यहां तर तो यह हमारा depreciation अब पूरा जाके खतम हो गया जर्नल एंट्री पूछे तो अकाउंट अगर आपको याद हो तो जर्नल एंट्री आप करके आ सकते हो एक सवाल और आपकी किताब में गीवन है जिसे मैं पढ़ देता हूं एक सवाल और गीवन है मैंने पहले ही इसको और यह सारी किताब आपके भुक का ही है जे आर तो इस एसिट्स को आप क्या करोगे सर इस एसिट्स को दो हिस्से में बाट देंगे जो हमारे ये 5 लाख है एक 4 लाख रुपए अलग कर देंगे एक लाख अलग कर देंगे क्योंकि बोइलर आगे बेच देता है यह एक अप्रेल 2019 को मैंजमेंट ने डिसमेंट किया कि sicर revalued boiler part को assist करेंगे 5000 less कर देंगे और net book value remaining the asset 20% higher कर देंगे यानि इस वाले में तो 20% को add कर देंगे और इसमें 5000 रुपे क्या करेंगे? less कर देंगे. तो ultimately कहानी वही आ गई? एक बढ़ गया और एक घट गया हाला कि एक machine दिया आपको दो machine should be adjust against the revaluation account. एक machine दी बनाना है, एक depreciation, एक revaluation. तो हमारे पास balance CDVD कुछ भी नहीं बचेगा क्योंकि सब कुछ हमने क्या करा है यहां पे बेच दिया है एक ही machine था और एक कोई बेचा तो यह आपके book का last question है आप देख लिजे चाहे बच्चा program का हो, चाहे बच्चा honors का हो, दोनों में ही यह सवाल आपको देखने को मिल जाएगा depreciation chapter के illustration आपके किताब में given है यहाँ पे question number पे मज जाई है 31, आपको मिल जाएगा, प्रोग्राम में कौन सा है 21 और इसमें आपका, तो हो जाएगा यह clear है Sir, yes, बताइए Sir, question में, जो हमने अभी किया था solution में machinery account में evaluation reserve भी given end में book में, book में machinery account में क्या given है last में evaluation reserve given है और 4,080 amount मैंने देखने हैं, एक पर दिखा ना book एक मिन मैं देख लेता हूँ last में कह रहे हो अच्छा, evaluation reserve maximum used for, यह मैंने क्या करा यह मैंने यहाँ पे plus कर दिया एक amount और एक amount यहाँ कर दिया, तो यहाँ पे कितने plus है हमारे इसको ना इन्होंने अलग से दिखा रखा है कितने दिखा रखे है, 4080 और यही चीज मैंने क्या करा इसी assets में plus करके ले लिया है तो उसकी tension मतलो, वो चीज़े मैंने ना जो आप यहाँ पे evaluation reserve ले रखा है ना, मैंने वो पता है कहाँ पे add कर दिया, इस machinery में add करके और profit and loss में adjust कर दिया, तो वो कैसे आया, एक तो इसका 400 रुपे, छीक है, और इसका minus कर देंगे जो भी minus बन रहा था, तो बुक वालों ने इसको अलग से separately दिखा दिया, पहले आप यह देखिए, यह वाला पार्ट समझ में आ गया, तो बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बुक वालों ने क्या करा, वहाँ पे अलग से दिखा दिया है, वहाँ पे, आप देखेंगे, तो अलग से क्यों दिखाया, क्यों दिखाया, मैं ये भी बता दू आपको, 69140 है, तो पे profit and loss से इसने 2920 रुपे दिखाया है, और मैंने profit and loss में कितना दिखाया है, profit and loss में मैंने दिखाया है, 7000, तो बुक वालों ने बोला, कि भीया, 7000 का नुकसान तो हो गया, लेकिन पहले भी तो revolution की वज़े से आपने कमाया था, तो उसको compensate करके अलग-अलग दिखा दिया, ठीक है? येश ठीक है चलिए कल फिर से एक दिन की छुट्टी हो गई थी कल क्लास है कल वाली क्लास में हम डिपार्टमेंटल को कर लेंगे डिपार्टमेंटल या फिर लीस जो भी होगा वो देख लेंगे हम कम्प्लीट करेंगे येश समीर बताईए हलो हंजी समीर बताईए सर वो 3660 कैसे आया 3660 कौन से वाली की बात कर रहे है ये वाला 3660 ये ऐसे आया क्योंकि आपका जो डेप्रीशेशन था 4000 डेप्रीशेशन जो था रिवेलुएशन देखो ये 3660 बताते हैं 3660 यहां पर हमारा वैली कितना आप हुआ अच्छावल सो पांच हजार चाहजार और ये 3660 ठीक है या फिर आप ऐसा कर सकते हो नए पेज़ पर बताते हैं नए पेज़ पर बताते हैं यहां बता देता हूँ देखो एक हमारा एसेट था चालिस का ठीक है अब इसका रिवैल्यूएशन कर दिया लेस यानि 4000 कम कर दिया तो 4000 कम करने के बाद मेरा एसेट का वैल्यू कम हो गया नॉर्मल हमारा डेप्रिशेशन कितना होता इस 4000 पे 10% यानि सारी 40,000 पे 10% यानि 4000 रुपे और क्यूंकि revaluation से 4000 हमारा नुकसान हो गया तो अगर माइनस कर दू मेरा less होगा depreciation क्यूंकि एसेट के value में कमी आ गई है तो 10% का less होगा that is आपका कितना less होगा 400 that is कितना less होगा नहीं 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 ये value 4000 नहीं था ये value था हमारा एक मिनट रुकिए मैं वहीं से उठा लेते हैं एक मिनद पीछे माल करका है इधर देखे यानि एक old वाला depreciation है हमारा 4000, correct और अब new वाला depreciation क्या होगा सबसे पहले हमारे assets में कितना increment हुआ है increment तो हुआ नहीं assets में नुकसान हुआ है कितना नुकसान हुआ सर नुकसान हो गया हमारा नुकसान कितना हुआ assets में यह देखे assets हमारा 34,000 में से 10% का नुकसान हो गया यानि assets था पहले हमारा minus करके 34,000 management बोला 10% घटा आओ तो मतलब कितने का घटा आओ 3400 घटा दो एक तो यह हो गया नुकसान हमारा तो अब हमारा depreciation हाला कि हम 4000 चार्ज करते लेकिन नुकसान होने की वज़े से assets का value हमारा down हो गया तो यह depreciation तो minus ही नहीं कर पाएंगे तो depreciation जो नहीं लगा पाएंगे that is आपका कितना है 340 तो अब जो net depreciation लगाना है वो 3660 लगाना है ठीक है clear कोई दिक्कत कोई परिशानी बताईए चीक है चलिए मिलते हैं next class में कल class है कल हम departmental कर लेंगे या फिर हम lease कर लेंगे दोनों में से lease में practical question नहीं आता theoretical आता है normally तो या फिर पहले practical निफटा लेंगे departmental जो कि departmental में मुझे तीन दिन का time लगेगा कम से कम आज तारीक हो गई है 9, 3, 12, 15 तक हम कैसे भी करके खतम करेंगे paper कब से start है आपके 27 से तो 15 तारीक तक अगर खतम हो जाते तो better है बागी फिर उसके बाद NPO चलाएंगे